नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट? आज मैथ्स में दोस्तों हम नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, Compound Interest यानी चक्रवृद्धि ब्याज। इससे पहले दोस्तों हम आप लोगों को सिंपल इंटरेस्ट यानी कि साधारण ब्याज पढ़ा चुके हैं, ठीक है। और उम्मीद करते हैं सिंपल इंटरेस्ट आप लोग बहुत अच्छे से पढ़े होंगे और उसका आप सभी स्टूडेंट ने रिवीजन करके आए होंगे, ठीक है। हाँ, सिंपल इंटरेस्ट। तो देखिए चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है। साधारण ब्याज तो हम आप लोगों को बताएं, साधारण वर्ष प्रतिवर्ष समान रहता है। अगर 10% है, हाँ अगर 10% है तो तीन वर्ष के लिए है तो डायरेक्ट उसका दस गुने तीन तीस परसेंट निकाल सकते हैं। तो सिंपल इंटरेस्ट सिंपल था, चक्रवृद्धि ब्याज यानी Compound Interest थोड़ा सा उससे आगे है, ज्यादा कुछ नहीं है। तो इसमें भी हम आप लोगों को सॉल्व करने के लिए आसान तरीका बताएंगे, बहुत आसान तरीका बताएंगे। चक्रवृद्धि ब्याज के प्रश्नों को भी सॉल्व करने के लिए आपको ज्यादा फॉर्मूला रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। हाँ, पूरी कॉन्सेप्ट बताएंगे। और यहाँ पे जो भी आप लोगों की क्लासें चल रही हैं एकदम बेसिक से चल रही है, जीरो लेवल से चल रही है और चैप्टर बाय चैप्टर चल रही है, ठीक है। तो आप सभी स्टूडेंट मन लगा के पढ़िए, खूब अच्छे से पढ़िए, डेली क्लास को आप लोग ज्वाइन करिए। तो अभी हम थोड़ा सा आप लोगों को समझाने का प्रयास करेंगे, थोड़ी सी आप लोग कुछ कॉन्सेप्ट समझिए। देखिए Compound Interest यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज, ठीक है। इसको दोस्तों क्या बोला जाता है? सी आई, ठीक है। सी आई मतलब कंपाउंड का सी और इंटरेस्ट का आई, तो इसको शॉर्ट में क्या बोलेंगे? सी आई मतलब Compound Interest यानी चक्रवृद्धि ब्याज, ठीक है। हाँ, उम्मीद करते हैं आप लोग समझ रहे होंगे। इसमें भी थोड़ी सी हम आप लोगों को बेसिक कॉन्सेप्ट कुछ बताना चाहेंगे, ठीक है। देखिएगा इसमें क्या होता है, ए से प्रदर्शित किया जाता है अमाउंट को। किससे प्रदर्शित किया जाता है? अमाउंट। जैसे हम आप लोगों को सिंपल इंटरेस्ट पढ़ाए तो उसमें थोड़ा सा इसमें भी लिख देते हैं A M O U N T, amount. उसके बाद से आपका होता है पी। पी क्या होता है बताइए? अमाउंट मतलब क्या होता है? अमाउंट को ए से प्रदर्शित किया जाता है। अमाउंट का मतलब होता है मिश्रधन। क्या होता है? मिश्रधन। इसे आप सभी स्टूडेंट नोट कर लेंगे, इसे आप लोग थोड़ा सा नोट करिएगा। हाँ, आप लोग उम्मीद करते हैं कॉपी भी बनाए होंगे आप लोग, ठीक है। हाँ, तो अमाउंट मतलब क्या होता है? मिश्रधन। प्रिंसिपल पी से प्रदर्शित किया जाता है, ध्यान दीजिएगा। प्रिंसिपल, प्रिंसिपल मतलब क्या होता है? मूलधन। हाँ, ये आप सबको पता होगा। मिश्रधन किसे कहते हैं, मूलधन किसे कहते हैं, ये सारी चीजें हम आप लोगों को बताए हैं। देखिएगा, हाँ ये नोट करेंगे। रेट ऑफ इंटरेस्ट, आर क्या होता है? आर ब्याज की दर। रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है? रेट ऑफ इंटरेस्ट, हाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट।
Rate of interest, ध्यान दीजिएगा, इसको किससे प्रदर्शित किया जाता है? आर से। तो इसे क्या बोला जाता है? ब्याज बोल सकते हैं। हाँ, क्या बोलेंगे? ब्याज। रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है? ब्याज। एक होता है टाइम, टाइम को टी से प्रदर्शित किया जाता है। ये क्या होता है? टी से टाइम। टाइम मतलब क्या होता है? टाइम मतलब होता है समय। टाइम मतलब क्या होता है? समय। पहले आप सभी स्टूडेंट इसको थोड़ा सा नोट कर लीजिए। सर आप लेट क्यों कर देते हैं? कोई नहीं, कल से आप लोगों की क्लासेज एकदम समय से रहेगी, ठीक है। चलिए, आज थोड़ा सा लेट हो गए, कोई बात नहीं। ये थोड़ा सा आप लोग पहले नोट करिए, तो ये नोट कर लीजिए। अमाउंट क्या होता है देखिएगा, अमाउंट क्या होता है, प्रिंसिपल क्या होता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है, टाइम क्या होता है। हाँ, ये हम आप लोगों को, हाँ हाँ, ये सारी चीजें हम आप लोगों को पीछे वाली क्लास में बताए हैं। देखिएगा, अमाउंट में क्या होता है, अमाउंट में क्या होता है, प्रिंसिपल और प्लस क्या होता है, ब्याज। बताइए, मिश्र धन में क्या होता है? प्रिंसिपल होता है, मूलधन और ब्याज होता है, ये आप सबको पता है। थोड़ा सा पहले इसे नोट करिए, तो आप लोग फटाफट नोट करिए और नोट करके बताइए नोट हो रहा है कि नहीं। फटाफट नोट करिए आप सभी स्टूडेंट। हाँ देखिए, तो ये जो अमाउंट है इसमें क्या होगा? प्रिंसिपल प्लस सिंपल इंटरेस्ट में ऐसा ही होता था, तो ये compound interest है, तो इसमें क्या होगा? सीआई, यानी कि compound interest, यानी चक्रवृद्धि ब्याज। हाँ, अमाउंट ध्यान दीजिएगा, अमाउंट मिश्र धन में क्या होगा? प्रिंसिपल प्लस सीआई, समझ रहे हैं, यानी कि ब्याज और मूलधन। ये चीज ठीक है, नोट कर लिए, बहुत अच्छे, वेरी गुड। सभी स्टूडेंट नोट करिए, फटाफट नोट करके बताइए नोट हो रहा है कि नहीं। नोट आप सभी स्टूडेंट करेंगे, सभी स्टूडेंट। चलिएगा, तो अब देखिए इसमें क्या होता है, एक छोटा सा फॉर्मूला बताएँगे, ये आप लोग लिखेंगे। अमाउंट बराबर P into one plus R upon hundred का पावर टी। ये क्या होता है, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट समझिएगा, डायरेक्ट चक्रवृद्धि ब्याज नहीं निकालना है, अमाउंट निकालेंगे। अमाउंट बराबर क्या होता है, P into one plus R upon hundred का पावर टी, मतलब अमाउंट बराबर प्रिंसिपल यानी कि मूलधन और वन प्लस are मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट जो आपका रहेगा बट हंड्रेड पावर टी या पावर एन भी बोल सकते हैं, मतलब एन मतलब कितने वर्ष के लिए, टी या समय बोल सकते हैं कितने वर्ष के लिए, ठीक है। ये चीज आप लोग समझ रहे हैं। ये देखिए फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, चलिए बहुत अच्छे, हाँ नोट करिए सभी स्टूडेंट नोट करिए। पहले बेसिक कॉन्सेप्ट आप लोगों को पता होना चाहिए, हाँ बेसिक कॉन्सेप्ट पता रहेगा तो आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा। और सभी स्टूडेंट जब नोट किए रहेंगे, हाँ जब आप लोग नोट किए रहेंगे तो आप लोगों को समझने में भी कोई समस्या नहीं होगी। तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट सीआई निकाल सकते हैं। सीआई ध्यान दीजिएगा, सीआई समझिएगा आप सब स्टूडेंट, यहाँ पे अमाउंट में क्या होता है, प्रिंसिपल और सीआई यानी चक्रवृद्धि ब्याज। तो अगर आपको सीआई निकालना हो, compound interest निकालना हो, तो आप क्या करेंगे, अमाउंट में से जो अमाउंट आएगा, मूलधन और ब्याज को जो जोड़ के आएगा उसमें से मूलधन घटा लेंगे तो क्या आ जाएगा, compound interest आएगा। समझिएगा, अगर आपको चक्रवृद्धि ब्याज बताना हो तो आप क्या करेंगे, अमाउंट में से, अमाउंट में से क्या करेंगे, प्रिंसिपल घटा देंगे। अमाउंट में से क्या करेंगे, प्रिंसिपल घटा देंगे। नोट करिए तो, और पूरा उम्मीद करते हैं आप लोगों को दिख भी रहा होगा। क्या करेंगे, अमाउंट में से प्रिंसिपल को घटा देंगे, ठीक है। हाँ, अमाउंट में से क्या करेंगे, प्रिंसिपल को घटा देंगे तो क्या आ जाएगा, compound interest, ठीक है। हाँ, ए बराबर P into one plus R upon hundred का पावर टी। बहुत अच्छे। हाँ, कुछ स्टूडेंट, हाँ फॉर्मूला पता है, फॉर्मूला देखिए बहुत से स्टूडेंट क्या है कि क्लास उनके लिए आज पहला दिन होगा या नए स्टूडेंट होंगे तो उनके लिए भी आसानी रहेगी, इसलिए हम समझा देते हैं ताकि आप लोग लिख ले। देखिए कोई भी क्लास स्टार्ट होती है तो उस दिन क्लास आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, ठीक है। उस दिन आप लोगों को क्लास बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, क्योंकि ये सब सारी चीजें बार बार नहीं बताई जाती है। चलिए सीआई compound interest अब आपको निकालना होगा तो क्या करेंगे, जो अमाउंट आएगा मतलब जो मिश्र धन आएगा उसमें से मूलधन यानी प्रिंसिपल घटा देंगे तो बचेगा तो क्या हो जाएगा, सीआई यानी compound interest हो जाएगा, ठीक है। बहुत अच्छे, हाँ एकदम सही, सीआई बराबर A minus P, very good. ये तो समझ गए आप सभी स्टूडेंट। यहाँ पे ए क्या है ध्यान दीजिएगा, पी क्या है, आर क्या है, टी क्या है, सब कुछ लिख दिए, उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। अब छोटा सा कॉन्सेप्ट बता रहे हैं, देखिए आप लोग इससे पहले क्या पढ़े हैं बताइएगा, इससे पहले आप सभी स्टूडेंट क्या पढ़े हैं, सिंपल इंटरेस्ट यानी साधारण ब्याज। साधारण ब्याज में क्या होता है, प्रति वर्ष ब्याज समान होता है, लेकिन चक्रवृद्धि ब्याज में ऐसा नहीं होता है। चक्रवृद्धि ब्याज में पहले वर्ष होगा और साधारण ब्याज में पहले वर्ष ब्याज तो समान रहेगा, लेकिन जब सेकंड ईयर आएगा, जो दूसरा वर्ष आएगा, तो चक्रवृद्धि ब्याज में क्या होगा, ब्याज पे भी ब्याज मिलता है, जो ब्याज मिलेगा उस पे भी ब्याज जुड़ेगा, जितने परसेंट का यहाँ पे लगा रहेगा, ठीक है। हाँ देखिए थोड़ा सा हम आप लोगों को समझाना चाहेंगे तो ब्याज पे ब्याज मिले उसका मतलब चक्रवृद्धि ब्याज। सिंपल भाषा में आप लोग समझिए, अगर हम लोगों के पास प्रिंसिपल मान लेंगे मूलधन सौ रुपए है, रेट ऑफ इंटरेस्ट टेन परसेंट है। सिंपल एक क्वेश्चन लेते हैं, ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा समझेंगे। हम लोगों के पास सौ रुपए है, दस परसेंट की ब्याज दर है, चक्रवृद्धि ब्याज दर है। देखिएगा अगर दस परसेंट की चक्रवृद्धि ब्याज है या सिंपल इंटरेस्ट है, मान लीजिए दस परसेंट की ब्याज है, अभी आप लोग देखिए तो यहाँ पे आप सभी स्टूडेंट देखेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे हम यहाँ पे लिख देते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं S I simple interest. ध्यान दीजिएगा, सिंपल इंटरेस्ट यहाँ पे लिख देते हैं सी आई, compound interest मतलब चक्रवृद्धि ब्याज। अगर सौ रुपए है तो पहले वर्ष, ध्यान दीजिएगा, पहले वर्ष जो ब्याज मिलेगा सिंपल इंटरेस्ट में क्या होता है, प्रति वर्ष समान मिलता है, तो सौ का दस परसेंट मतलब दस रुपए, समझिएगा दस रुपए। Compound interest में भी पहले वर्ष क्या होगा, सौ का दस परसेंट दस रुपए, समझिएगा, यहाँ पे आप लोग समझेंगे, इसमें भी दस रुपए मिलेगा, इसमें भी। अब देखिएगा दूसरे वर्ष, सेकेंड ईयर, सेकेंड ईयर मतलब दूसरे वर्ष क्या होगा, सिंपल इंटरेस्ट में देखिएगा दस रुपए मिला, दूसरे वर्ष भी क्या होगा, सौ का दस ही मिलेगा, यानी कि दस रुपए मिलेगा। लेकिन compound interest में क्या होगा, दूसरे वर्ष दस रुपए तो मिलेगा ही, देखिएगा टेन परसेंट इसका मिलेगा ही, प्लस क्या होगा, ये जो पहले साल दस रुपए मिला है इस पे भी दस परसेंट मिलेगा, यानी कि दस का दस परसेंट निकालेंगे तो दस गुने दस बटा का सौ, दो जीरो से दो जीरो कटा, एक के नाम एक, एक रुपए और मिलेगा, यानी ये दूसरे वर्ष क्या होगा, ग्यारह रुपए हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ग्यारह रुपए हो जाएगा। थोड़ा सा आप लोग समझिए पहले, हाँ कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्लियर होना चाहिए। अगर ये चीज आप समझ रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। हाँ देखिए ये चीज थोड़ा सा समझ लीजिए, अभी हम आप लोगों को क्वेश्चन कराएँगे तो 100% क्लियर होगा। देखिए सिंपल इंटरेस्ट में क्या होता है, प्रति वर्ष 10 10 10 मिलता है, लेकिन compound interest में ऐसा नहीं होता है। Compound interest में पहले वर्ष तो समान रहेगा, लेकिन दूसरे वर्ष क्या होगा, जो ब्याज 10 तो ब्याज मिलेगा ही, लेकिन क्या होगा, जो पहले वर्ष ब्याज मिला है उस पे भी 10% मिलेगा। ठीक है, हाँ उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे। चलिए समझ में आ रहा है, एक बार बताइए तो ये सारी चीजें समझ में आ रहा है कि नहीं। फॉर्मूला आप इंपॉर्टेंट है, इसे आप लोग याद रखेंगे, आगे चल के फॉर्मूला की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन अभी के लिए आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। हाँ चलिए देखिएगा, ए बराबर P into one plus R upon hundred का पावर टी, ये क्या है, Compound interest के लिए फॉर्मूला। और Compound interest मतलब सी आई, सी आई मतलब Compound Interest, कंपाउंड का सी, इंटरेस्ट का आई, इसी को बोलते हैं क्या, सी आई, ठीक है। Compound interest मतलब चक्रवृद्धि ब्याज। चलिए समझ में आ रहा है, समझ में आप लोगों को आ रहा है, बहुत अच्छे समझ में आ रहा है। तो चले अभी हम आप लोगों को क्वेश्चन बताते हैं, क्वेश्चन बताएँगे तो और क्लियर होगा। देखिए क्वेश्चन पे चलते हैं, आप सभी स्टूडेंट क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। क्वेश्चन देखिए, इस पेज को छोड़िए, यहाँ पे आइए, क्वेश्चन देखिएगा आप सभी स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर पहला, क्वेश्चन नंबर पहला देखेंगे, इंपॉर्टेंट है, इसलिए इंपॉर्टेंट है कि यह बेसिक क्वेश्चन है, एकदम बेसिक क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन से हम स्टार्ट करेंगे तभी आप समझेंगे। तो पहला क्वेश्चन आप लोग खूब अच्छे से समझने का प्रयास करिएगा, भले आप कभी पढ़े हैं या नहीं पढ़े हैं, तो ये आप लोग देखेंगे। देखिए यहां कह रहे दो वर्ष के लिए 10% दर पर एक हज़ार रुपए पर चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा? चक्रवृद्धि ब्याज पूछ रहा है, compound interest पूछ रहा है। तो यहाँ पे दिया क्या है हम लोगों के पास? प्रिंसिपल दिया हुआ है कितना? एक हज़ार रुपए। रेट ऑफ़ इंटरेस्ट दिया हुआ है टेन परसेंट। देखिएगा रेट ऑफ़ इंटरेस्ट है टेन परसेंट। ध्यान दीजिएगा, टाइम दिया हुआ है कितना? दो वर्ष। तो compound interest में के लिए अभी हम चक्रवृद्धि ब्याज के लिए एक फॉर्मूला बताए, किसका? अमाउंट निकालने के लिए। तो अमाउंट बराबर क्या होता है? P into one plus R upon hundred का पावर टी। ये बताए फॉर्मूला, आप सबको ये फॉर्मूला पता होगा। हाँ अभी बताएँ। अब देखिए अमाउंट निकालेंगे, अमाउंट में से क्या करेंगे? प्रिंसिपल को जब माइनस कर लेंगे तो क्या आ जाएगा? चक्रवृद्धि ब्याज, compound interest. बहुत अच्छे कुछ स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं, एकदम सही है। अभी देखिएगा प्रिंसिपल कितना है? एक हज़ार रुपए है और one plus rate of interest क्या है? टेन अपान हंड्रेड। Are की जगह पे दस और पावर क्या है? ध्यान दीजिएगा टी, टी की जगह पे क्या है? दो वर्ष, तो ये दो हो जाएगा। तो इसको आप करेंगे एक हज़ार ब्रैकेट में, ध्यान दीजिएगा, देखिए आप कटा सकते हैं चाहे तो ज़ीरो से ज़ीरो, चाहे आप सौ एकम सौ, एक सौ दस बटा का सौ कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं। अब उसका स्क्वायर, तो ये ज़ीरो से ज़ीरो कट जाएगा, ग्यारह बटा का दस, तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, ग्यारह बटा दस गुने ग्यारह बटा दस, या चाहे तो ग्यारह का स्क्वायर बटा दस का स्क्वायर कर सकते हैं, यानी कि एक हजार गुने ग्यारह का स्क्वायर वन ट्वेंटी वन, दस का स्क्वायर सौ होगा। देखिए दो ज़ीरो से दो ज़ीरो क्या होगा? कैंसिल होगा। एक सौ इक्कीस गुने दस करेंगे तो एक सौ इक्कीस और ये ज़ीरो, यानी कि बारह सौ दस। देखिए अमाउंट क्या आया हम लोगों के पास? ए, ये क्या आया है? अमाउंट आया है, अमाउंट आया है बारह सौ दस, लेकिन हम लोगों से पूछ रहे हैं सी आई compound interest चक्रवृद्धि ब्याज। तो सी आई ध्यान दीजिएगा, जो सी आई होता है compound interest होता है, वो होता है अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, ये होता है। हम लोगों से सी आई पूछ रहा है, तो देखिए अमाउंट कितना है बताइएगा, अमाउंट आया है कितना? एक हजार दो सौ दस, यानी कि बारह सौ दस, बारह सौ दस आया है। और यहां पे देखिएगा प्रिंसिपल घटा देंगे, इसमें से क्या घटाएंगे? एक हजार माइनस कर देंगे, तो क्या होगा? बारह सौ दस। ध्यान दीजिएगा बारह सौ दस में से, यहां पे आप सभी स्टूडेंट देखेंगे, बारह सौ दस में से एक हजार घटा देंगे तो क्या आएगा? दो सौ दस रुपए, और यही क्या होगा? आंसर होगा। ये बेसिक तरीका है, हाँ ये बेसिक तरीका है। जितने स्टूडेंट का दो सौ दस आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं, उम्मीद करते हैं आप लोग समझ रहे होंगे। हाँ बताइए ये समझ में आया कि नहीं, एक बार बताइए। अभी हम आपको शॉर्ट ट्रिक भी बताएंगे, आसान तरीका भी बताएंगे, ठीक है। हाँ शॉर्ट ट्रिक भी हम आप लोगों को बताएंगे, कोई नहीं। पहले ये बताइए समझ में आया कि नहीं। ये जो तरीका है ये है मेथड वन, क्या है? हाँ मेथड वन, ये है मेथड वन, देखिएगा।
हाँ यानी कहने का मतलब है एक हज़ार रुपए पे पहले बार दस परसेंट मिला, जुड़ गया, फिर उस पे दस परसेंट मिला। हाँ तो टोटल आया 1210 ठीक है? तो 1210 ये अमाउंट है, हम लोगों से पूछा क्या है? चक्रवृद्धि ब्याज पूछा है मतलब Compound Interest. तो सी आई बराबर होता है अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। हाँ यस सर, आ गया आ गया समझ में, बहुत अच्छे, समझ में आ गया। चलिए एक और तरीका हम आप लोगों को बता रहे हैं, दूसरा तरीका आप सभी स्टूडेंट देखेंगे, दूसरा तरीका सीखिएगा, मेथड टू। मेथड टू देखिएगा, मेथड टू देखिए, तरीका आप लोगों को सीखना है। हाँ कई सारे तरीके होते हैं सॉल्व करने के लिए एक प्रश्न को, जो आपको अच्छा लगे कर सकते हैं, लेकिन मेरा, हाँ मेरा उद्देश्य है कि हम आप लोगों को सारे तरीका बताएँ ताकि आप लोग अच्छे से सीख सके। देखिए मेथड टू देखिए, 10 परसेंट की दर है, यानी कि 10 परसेंट की दर से क्या हो रहा है, वृद्धि हो रहा है। 10 परसेंट की दर से वृद्धि का मतलब क्या होता है आप लोग बताएँगे। अगर 100 रुपए है, 10 परसेंट बढ़ेगा तो क्या होगा, 110 होगा। ये ये चीज हम आप लोगों को कहां सिखाए हैं, परसेंटेज में, प्रॉफिट एंड लॉस में, डिस्काउंट में, सिंपल इंटरेस्ट में, इस सब में बताए ना। तो आप इसको छोटा चाहे तो कर सकते हैं, दस दहा में सौ, यहां पे देखिएगा, या आप इसको देखिएगा, समझिएगा, दस दहा में सौ मतलब दस रुपए और दस से कटाएँगे तो ग्यारह, यानी ध्यान दीजिएगा दस रुपए क्या हो जाएगा, दस रुपए क्या हो जाएगा, ग्यारह रुपए हो जाएगा। छोटा थोड़ा सा करना है। देखिए दस रुपए एक वर्ष में क्या हो जाएगा, ग्यारह रुपए होगा। बात कह रहा है दो वर्ष के लिए, दो वर्ष के लिए बात कर रहा है, कुछ नहीं करना है, स्क्वायर कर लेना है, पावर दो कर लेना है, जितना वर्ष बोले पावर कर लीजिए। देखिएगा अब देखिए, यानी कहने का मतलब है 10 का स्क्वायर करेंगे तो 100, 11 का स्क्वायर करेंगे तो 121, यानी 100 121 हो जाएगा। क्या होगा, 100 121 होगा। और 100 ये देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, ये 100 किसके बराबर है, एक हजार रुपए, जो प्रिंसिपल है। यानी कहने का मतलब है मूलधन 100 है, मिश्र धन यानी जो अमाउंट है वो 121 होगा। समझिएगा आप लोग, यहीं पे समझना है, ये बहुत ही आसान तरीका है। इसको अगर आप सीख जाएँगे तो आगे कैसा क्वेश्चन आएगा बहुत अच्छे से सॉल्व करेंगे। यानी कहने का मतलब है सौ रुपए 121 हो जाएगा, और 100 यानी कि जो मूलधन है वो कितना है, एक हजार है, यानी कि गुने क्या है इसका दस, सौ गुने दस करेंगे तो एक हजार आएगा, ये सौ एक हजार है। हाँ तो गुने दस किए तो इधर भी क्या करेंगे आप सभी स्टूडेंट, गुने दस करेंगे तो 121 गुने दस करेंगे तो 121 जीरो, यानी कि एक हजार रुपए क्या हो जाएगा, 1210 हो जाएगा। एक हजार क्या हो जाएगा, 1210 हो जाएगा। यानी सौ रुपए का प्रिंसिपल जब 121 हो रहा है तो एक हजार का प्रिंसिपल क्या होगा, 1210 होगा। ये चीज समझना है।
ठीक है, अब देखिए, एक हज़ार का प्रिंसिपल 210 हो गया, ध्यान दीजिए, एक हज़ार का प्रिंसिपल 210 अमाउंट, तो इस पे जो सी आई रहा, तो सी आई क्या होता है देखिएगा, सी आई क्या होता है ये देखिएगा, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, अमाउंट दो एक हजार दो सौ दस है, प्रिंसिपल एक हजार है, घटा लेंगे, हाँ घटा लेंगे तो देखिएगा आप सब स्टूडेंट, तो यहाँ पे जो compound interest सीआई होगा वो होगा एक हजार दो सौ दस माइनस एक हजार, ठीक है, तो ये आएगा दो सौ दस रुपए, यही आंसर हो जाएगा। हाँ आंसर क्या होगा, आंसर हो जाएगा 210, ठीक है। आप चाहे तो यहाँ पे देख सकते हैं, देखिएगा आप सब स्टूडेंट, देखिए गुने दस किए हैं, ध्यान दीजिएगा, गुने दस किए हैं तो आप देखेंगे यहाँ 100 से क्या हुआ, 121 हुआ। अगर एक बराबर 10 है, ध्यान दीजिएगा, तो 100 बराबर क्या, 100 बराबर क्या, 1000, तो 21 बढ़ रहा है तो 21 बराबर क्या हो जाएगा, 210। आप डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं compound interest, अगर आप चाहें तो इतना नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको पता है कि 10 गुना है, और देखिएगा 100 बराबर, अगर 100 बराबर क्या है, 100 बराबर 1000 है, तो एक बराबर क्या होगा, एक बराबर 10, तभी तो गुने 10 हो रहा है। अगर एक बराबर 10 है तो 21 बढ़ रहा है तो 21 बराबर 210, आप डायरेक्ट चाहे तो बोल सकते हैं, ठीक है। ये मेथड टू है। हाँ एक बार बताइए मेथड टू समझ में आया कि नहीं? अभी बता रहे हैं आप लोगों को, और दो दो तरीका बताएँगे। चलिए, हाँ एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए कई सारे तरीके होते हैं, सारे तरीका हम आप लोगों को बताएँगे। पहले ये बताइए समझ में आया कि नहीं? देखिए बात कर रहा है दो वर्ष के लिए, जितने वर्ष की बोले उसका पावर उतना करेंगे, ठीक है। तीन वर्ष का बोलेगा तो पावर थ्री कर देंगे, ठीक है। ये चीज समझना है। दस ग्यारह हो गया, दस परसेंट की वृद्धि से एक वर्ष में हुआ, तो दो वर्ष में क्या होगा, सौ, ध्यान दीजिएगा, सौ क्या हो जाएगा, एक सौ इक्कीस हो जाएगा। हाँ मतलब सौ रुपए एक सौ इक्कीस हो रहा है दो वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज, compound interest, ध्यान दीजिएगा आप सब स्टूडेंट, यानी कि सौ किसके बराबर है, ये सौ क्या है, प्रिंसिपल है, और ये क्या है, अमाउंट है, यानी सौ रुपए एक सौ इक्कीस हुआ, तो यहाँ पे हम लोगों की जगह सौ की जगह एक हजार रुपए दिया है, यानी एक हजार रुपए क्या हो जाएगा, बारह सौ दस, ठीक है, समझ में आ गया, बहुत अच्छे। चलिए एक और तरीका बता रहे हैं, ठीक है, मेथड वन, मेथड टू, चलिए मेथड थ्री देखिएगा आप सब स्टूडेंट। हाँ मेथड थ्री हम किसी अलग पेन से कर दे रहे हैं, ठीक है, ब्लैक कर दे रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे देखेंगे आप सभी स्टूडेंट एक और मेथड सीखेंगे, मेथड थ्री। मेथड थ्री यहाँ पे बता दे रहे हैं, थोड़ा सा में हो जाएगा, देखिएगा। हाँ मेथड थ्री, हाँ तीसरा मेथड देखिएगा, पहला मेथड, दूसरा मेथड, तीसरा। तीसरा क्या है, रुपए कितना है, रुपए कितना है, एक हजार।
रेट ऑफ़ इंटरेस्ट क्या है? रेट ऑफ़ इंटरेस्ट क्या है? दस परसेंट। मतलब पहले वर्ष क्या होगा? दस परसेंट बढ़ेगा तो कितना होगा? दस परसेंट का वृद्धि का मतलब एक सौ दस परसेंट। तो एक हज़ार गुने एक सौ दस बटा का सौ। तो ये क्या हो जाएगा? बताइएगा। यानी दस परसेंट बढ़ जाएगा। ये दस परसेंट बढ़ गया, या आप इतना करके फिर इस पे दस परसेंट बढ़ाइए, या दस परसेंट। देखिएगा कितने वर्ष की बात कह रहा है, दस परसेंट है, दो वर्ष की बात कर रहा है। तो एक सौ दस गुने फिर से क्या करेंगे, एक सौ दस बटा का सौ। यानी पहले वर्ष क्या होगा, इसका 110 परसेंट होगा, फिर जो आया उसका फिर दूसरे वर्ष 110 परसेंट। ये वाला तरीका। अब देखिएगा, बहुत अच्छा लगेगा, समझ में आएगा। एक ज़ीरो दो ज़ीरो, एक ज़ीरो दो ज़ीरो, एक ज़ीरो दो ज़ीरो, एक ज़ीरो दो ज़ीरो, कट गया। तो हम लोगों के पास आया क्या, दस गुने ग्यारह गुने ग्यारह, यानी ग्यारह ग्यारह में एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस गुने दस, यानी एक सौ इक्कीस गुने दस करेंगे तो बारह सौ दस। प्रिंसिपल क्या था, एक हज़ार था। देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, अभी चौथा तरीका भी बताएँगे, समझिएगा। प्रिंसिपल क्या था, एक हज़ार था, हो क्या गया 1210। हम लोगों को बताना है compound interest, सीआई बताना क्या है, सीआई। तो सीआई बराबर क्या होता है बताइए, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, यानी कि 1210 माइनस 1000, प्रिंसिपल घटाएँगे तो आएगा क्या, 210 रुपए। हाँ उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे आप लोग। हाँ देखिएगा दो सेकंड थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे। ये 210 आप लोगों को दिख रहा है कि नहीं? हाँ ये 210 होगा। क्या होगा, 210, यहाँ पे लिख देते हैं। यही 210 क्या हो जाएगा, 210, यही 210 आंसर हो जाएगा, ठीक है। हाँ 210 रुपए आंसर होगा। हाँ 1210 माइनस एक हजार दो सौ दस, ठीक है। उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे आप सभी स्टूडेंट। ये 1210 कैसे आया, 1210 कैसे आया? पहले वर्ष 10 परसेंट मतलब 110 परसेंट, दूसरे वर्ष 10 परसेंट मतलब उसका 110 परसेंट। ये वाला भी तरीका क्या है, आसान है। बताइए तो मेथड थ्री समझ में आया कि नहीं, तीसरा मेथड समझ में आया कि नहीं, एक बार बताइए। पहला मेथड तो समझ गए होंगे, बेसिक कॉन्सेप्ट है। दूसरा भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, तीसरा भी समझ में आ गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट मेथड, अच्छा अगला, चलिए मेथड फोर अब हम आप लोगों को सिखाते हैं। देखिएगा मेथड फोर, ध्यान दीजिएगा आप सब स्टूडेंट। हाँ देखिए मेथड फोर, पहला मेथड, दूसरा मेथड, तीसरा, चौथा देखिएगा, चौथा भी आप लगा सकते हैं। मेथड क्या, मेथड फोर, एम फोर, ठीक है। हाँ।
चौथा मेथड, चौथा मेथड क्या है? एक्स वाई वाला। चौथा मेथड क्या है? एक्स वाई वाला। एक्स वाई वाला बताए हैं, ये 10 परसेंट की दर है, ये चक्रवृद्धि ब्याज है तो बढ़ रहा है। 10 परसेंट पहले वर्ष बढ़ेगा, दूसरे वर्ष भी क्या होगा? 10 परसेंट बढ़ेगा, ठीक है। यानी कहने का मतलब है जो मेथड है वो है x plus y plus X Y बटा हंड्रेड परसेंट, ये होता है। ये आप सबको पता होगा, ये आप सबको पता होगा ये वाला तरीका, क्योंकि ये परसेंटेज में प्रॉफिट लॉस में हम ये बताए हैं, ठीक है, डिस्काउंट में भी बताए हैं। तो पहले वर्ष 10 परसेंट बढ़ेगा, दूसरे वर्ष भी 10 परसेंट, दो वर्ष के लिए बोले तो आप लगाएँगे ये वाला प्लस दस प्लस दस प्लस दस गुने, ध्यान दीजिएगा, दस बटा का सौ परसेंट, तो दो जीरो है नीचे, दो जीरो है ऊपर, कैंसिल हो जाएगा, तो ये क्या होगा, दस दस बीस और एक का नाम एक, इक्कीस, यानी क्या हो जाएगा, डायरेक्ट बोलेंगे 21 परसेंट। ये डायरेक्ट आंसर आएगा 21 परसेंट। ट्वेंटी वन परसेंट क्या होगा, वृद्धि होगा। तो आप इसका 121 परसेंट निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, अमाउंट आएगा। लेकिन हम लोगों को बताना क्या है, सिर्फ सीआई। तो ये मूलधन जो है एक हजार रुपए है, तो आप एक हजार का क्या करेंगे, एक हजार का इक्कीस परसेंट निकाल लेंगे, ठीक है, इक्कीस परसेंट, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, इक्कीस गुने दस करेंगे तो आएगा 210। यही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। चलिए बताइए चौथा मेथड समझ में आया कि नहीं? हाँ देखिए, एक प्रश्न को सॉल्व करने के लिए बहुत सारे तरीके हैं, सीखिए, समझिए। और यहाँ पे हम आप लोगों को बेसिक से पढ़ा रहे हैं, चैप्टर वाइज चैप्टर क्लासेस चल रही है। मैथ्स में कितना हो वीक होंगे, टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। आप लोग पढ़िए, सीखिए, जब तक सीखेंगे नहीं तब तक हम छोड़ेंगे नहीं, सीखना पड़ेगा। डेली बस आप लोग क्लास को ज्वाइन करिए, सब सीख जाएँगे, ठीक है। लेकिन अभी आप लोगों से हम कहना चाहेंगे क्या, ये जो मेथड टू बताए हैं ये इंपॉर्टेंट है, इसे आप लोग थोड़ा सा समझिएगा, ठीक है। हाँ इसे समझिएगा। हाँ चलिए, मजा आएगा, समझ में आएगा। पहला तो ये पता चल गया, अमाउंट बराबर principal into one plus R upon hundred का पावर टी, ये तो बेसिक तरीका रहा। यहां से हम सी आई बराबर क्या होते हैं, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल 210 निकाले। दूसरा वाला भी क्या हो गया, दूसरा वाला भी आपको पता लगा कि दस रुपए ग्यारह रुपए हो रहा है, दस परसेंट की दर से वृद्धि हो रहा है, यानी सौ एक सौ दस यानी दस ग्यारह, ठीक है। दस ग्यारह हुआ तो दस का स्क्वायर किए और ग्यारह का, यानी कि सौ एक सौ इक्कीस हो रहा है, सौ एक सौ इक्कीस हो रहा है तो सौ एक हजार के बराबर है तो एक सौ इक्कीस बारह सौ दस के बराबर होगा, ठीक है। यानी कि एक हजार रुपए बारह सौ दस होगा तो दो सौ दस की वृद्धि होगा, यानी जो ब्याज हुआ, जो compound interest हुआ दो सौ दस हुआ, ठीक है। ये दूसरा तरीका आप लोग समझ गए। तीसरा तरीका एक हजार है दस परसेंट की दर से तो एक सौ दस बटा सौ गुने एक सौ दस बटा सौ, तीसरा तरीका ये रहा। चौथा तरीका x plus y plus X Y upon hundred percent, ठीक है। चलिए हाँ, तो इक्कीस परसेंट की वृद्धि आ रहा है तो इक्कीस परसेंट डायरेक्ट एक हजार का इक्कीस परसेंट निकाल लिए, दो सौ दस रुपए ब्याज आ गया, ठीक है।
हाँ सब मेथड समझ में आ रहा है तो एक बार इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इसे नोट आप लोग ज़रूर करिए, ठीक है? नोट ज़रूर किया करिए प्रश्नों को। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। उम्मीद करते हैं आप सब स्टूडेंट समझ गए होंगे। चलिए आगे देखिएगा आप सब student question number second. Question number second आप लोग देखेंगे। क्वेश्चन नंबर सेकंड बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखना है, इसे भी समझना है आप लोगों को। क्या है देखिएगा, रंजन चार परसेंट की वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर सात हज़ार पाँच सौ रुपए उधार लेता है, दो वर्षों के लिए चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा? तो यहाँ पे हम लोगों के पास दिया क्या है, कितना रुपए है प्रिंसिपल, प्रिंसिपल कितना है सात हजार पाँच सौ, पचहत्तर सौ। रेट ऑफ़ इंटरेस्ट आर क्या है, आर क्या है, सॉरी फोर परसेंट है, कितना फोर परसेंट। और टाइम क्या है दो वर्षों के लिए, ध्यान दीजिएगा टाइम क्या है दो वर्ष। हम लोगों से पूछ रहे हैं चक्रवृद्धि ब्याज यानी कि compound interest सीआई पूछ रहा है कितना होगा, ठीक है। तो अमाउंट बराबर क्या होता है बताइएगा, अमाउंट बराबर क्या होता है, पी इंटू, ध्यान दीजिएगा अमाउंट बराबर क्या होता है, P into one plus R upon hundred का पावर टी। ये क्या होता है, compound interest का फॉर्मूला होता है, ठीक है। हाँ अब देखिए इसमें से क्या करेंगे, अमाउंट में से प्रिंसिपल निकालेंगे, सीआई आएगा, क्योंकि सीआई बराबर क्या होता है, ये क्या होता है अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, यही होता है ना। हाँ तो अमाउंट माइनस प्रिंसिपल ही पूछ रहा है, समझिएगा। तो यहाँ पे क्या है बताइएगा, ए बराबर क्या है, प्रिंसिपल क्या है सात हजार पाँच सौ है, सात हजार पाँच सौ है। रेट ऑफ़ इंटरेस्ट चार परसेंट है, मतलब वन प्लस चार मतलब चार और बटा का सौ, और का पावर क्या है, हाँ पावर टू, ठीक है। इसका आंसर आप लोग देंगे, इतना तो बता दिए ना, इसका आंसर आप लोग दे सकते हैं, बताइए। देखिएगा इसका आंसर आप सभी स्टूडेंट देंगे तो ये होगा पचहत्तर सौ, हाँ कैलकुलेशन करना आप लोगों को थोड़ा सा, ज्यादा नहीं है, एक सौ, ध्यान दीजिएगा, सौ एकम सौ, चार एकम चार, चार जोड़ेंगे, सौ एकम सौ प्लस चार, एक सौ चार बटा का सौ, क्या होगा, हाँ इधर ब्रैकेट में कर लेते हैं एक सौ चार बटा का सौ, और ये क्या हो जाएगा पावर टू। तो आप इसे चार से कटा सकते हैं, चार दूना के आठ और चार छह के चौबीस और चार से कटेगा पच्चीस, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा बताइएगा आप सभी स्टूडेंट, समझिएगा अच्छे से समझेंगे, हाँ समझ में आ जाएगा आप सभी स्टूडेंट को। तो आप इसको ऐसे कर सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, सात हजार पांच सौ, हाँ सात हजार पांच सौ गुने, और ये छब्बीस का स्क्वायर है तो आप इसे ऐसे कर सकते हैं, छब्बीस बटा का छब्बीस बटा का छब्बीस बटा का पच्चीस गुने छब्बीस बटा का पच्चीस, ठीक है? पच्चीस से कटा लीजिए पहले उसे और उसके बाद आंसर दीजिए। कितना आंसर आ रहा है आप लोगों का, हम देखना चाहेंगे कितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं। फटाफट आंसर आप लोग दीजिए। चलिए देखिए, समझ में आ रहा है, बहुत अच्छे, वेरी गुड, कुछ स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं। कटा सकते हैं, देखिएगा पच्चीस या पचहत्तर, इतना आसान तो है, कटा सकते हैं। पच्चीस तिया पचहत्तर, तीन सौ, ठीक है। अब ये पच्चीस से कटेगा, पच्चीस चौको सौ होता है, चार तिया बारह, बारह बार में कट जाएगा, तो ये कितना आएगा, हाँ ये इधर लिख देते हैं बारह गुने छब्बीस का स्क्वायर, छब्बीस गुने छब्बीस छह सौ छिहत्तर, क्या छह सात छह। तो आप बारह से गुना कर सकते हैं, यहाँ पे गुना करके डायरेक्ट बता सकते हैं। देखिएगा गुना आप सब स्टूडेंट कर सकते हैं, हाँ कोई नहीं, देखिएगा दो सेकेंड, दो सेकेंड, कोई नहीं, आप गुना करके बता सकते हैं, ठीक है। हाँ गुना कर सकते हैं, कितना है छह सौ छिहत्तर, बारह गुने छह सौ छिहत्तर, तो गुना करके यहाँ पे लिख रहे हैं बारह छह के बहत्तर का दो हासिल सात, बारह सत्ते चौरासी, चौरासी सात इक्यानवे का एक हासिल कितना होगा नौ, बारह छह के बहत्तर और बहत्तर और नौ इक्यासी, ये हुआ। ये क्या आ गया, ये आया है अमाउंट, ये ए बराबर आया है, अमाउंट आया है आठ हजार, हाँ अमाउंट आया है आठ हजार एक सौ बारह और प्रिंसिपल क्या है पचहत्तर सौ, प्रिंसिपल क्या है, प्रिंसिपल है सात हजार पांच सौ, ठीक है। तो यहाँ पे सी आई क्या होगा बताइएगा आप सब स्टूडेंट, सी आई, सी आई यानी compound interest क्या होता है, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, घटा देंगे तो पचहत्तर पांच अस्सी छह सौ बारह, क्या होगा छह सौ बारह, ये आंसर होगा। हाँ प्रिंसिपल दिया हुआ है, देखिएगा 612 कितने स्टूडेंट का आंसर आ रहा है, समझ में आ गया। तो आंसर इसका आएगा 612 रुपए। आंसर क्या आएगा 612 रुपए। इसमें चक्रवृद्धि ब्याज यानी जो compound interest होगा, देखिएगा compound interest सीआई मतलब अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, वो होगा आपका कितना 612 रुपए। बताइए समझ में आया कि नहीं? हाँ बताइए समझ में आया कि नहीं। चलिए ये तो आप लोग समझ गए। मेथड टू की तरफ चले। मेथड टू अभी हम आप लोगों को बताए थे, मेथड टू, मेथड टू देखिएगा ये क्या रहा, ये रहा मेथड वन, ठीक है। अब देखिए आप सब स्टूडेंट मेथड टू, यहां पे लिखते हैं मेथड टू, चार परसेंट की, चार परसेंट की दर से बढ़ रहा है, मतलब समझिएगा आप सब स्टूडेंट, समझिएगा अच्छे से समझेंगे। सौ रुपए क्या हो गया एक सौ चार, यही तो होता है चार परसेंट का मतलब, सौ रुपए एक सौ चार हुआ। तो इसको थोड़ा सा छोटा करेंगे आप सब स्टूडेंट, चार से कटाएंगे पच्चीस और चार से ये कटेगा चार दूना के आठ, चार छह के चौबीस, यानी पच्चीस छब्बीस हो गया। कितना हो गया पच्चीस रुपए छब्बीस रुपए हो जाएगा, चार परसेंट बढ़ेगा तो।
हाँ ध्यान दीजिएगा, इतना समझ में आ रहा है कि नहीं, आप लोग बताएँ, ध्यान दीजिएगा, यहाँ चार परसेंट है, चार परसेंट है तो 25 क्या हो जाएगा, 26 हो जाएगा। बात क्या कह रहा है, दो वर्ष के लिए, दो वर्ष के लिए, तो पावर दो कर दीजिए आप सब स्टूडेंट यहीं पे, तो 25 और 25 का स्क्वायर, 25 गुने 25 क्या होगा, 625। ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, यानी कि 625 क्या हो जाएगा, 26 का स्क्वायर, 26 का स्क्वायर क्या होता है, 26 गुने 26 676, हाँ यानी 625 676 हो जाएगा। क्या होगा, 625 676 हो जाएगा। और ये 625 किसके बराबर है, 7500 के। 625 किसके बराबर है, 7500 के। अभी सिंपल तरीका बता रहे हैं, यहाँ पे थोड़ा सा आप लोग समझेंगे, ये तरीका आसान है। हाँ आगे चलेंगे जब सॉल्व करेंगे तो आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा और समझ में अच्छा से आएगा। देखिए 625 क्या हो गया, 625 क्या हो गया, 7500। तो 625 कितने बार में 7500 कटेगा, बारह छह के बहत्तर। और ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, हाँ ध्यान दीजिएगा 12 बार में, और 25 गुने बारह तीन सौ, यानी कि 12 बार में गुने 12 हो रहा है, ठीक है। तो इधर भी आप क्या कर सकते हैं, गुने 12। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ये 26 गुने छब्बीस छह सौ छिहत्तर गुने बारह ही था, समझ रहे हैं ना, छह सौ छिहत्तर, ध्यान दीजिएगा। तो ये भी छह सौ छिहत्तर गुने बारह, छह सौ छिहत्तर गुने बारह क्या होगा, आठ हजार एक सौ बारह। यानी कहने का मतलब है, आप लोग समझिएगा, 625 रुपए 676 हो गया दो वर्ष में। यानी सिंपल भाषा में कहे तो ये जो अमाउंट है 7500, ये 8112 हो गया। तो इसमें जो सी आई होगा, Compound Interest होगा, तो सी आई यानी Compound Interest बराबर क्या होता है, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, ये आप सबको पता है। अब देखिए सी आई Compound Interest बराबर अमाउंट है 8112 माइनस प्रिंसिपल होगा 7500, ठीक है 7500। तो ये डायरेक्ट आप बोलेंगे कि 612 रुपए का Compound Interest हुआ, और यही क्या होगा, आंसर होगा, क्या होगा, 612, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आप सभी स्टूडेंट थोड़ा सा समझेंगे, अभी देखिएगा यहाँ पे देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, देखिए यहाँ पे देखिए 625 मतलब 12 गुना है, तो एक रेशियो बराबर क्या होगा, एक रेशियो बराबर 12 है, अगर गुने 12 है ना, ये गुने 12 है ना, एक रेशियो बराबर 12 है, तो यहाँ से यहाँ तक ये बढ़ा कितना है, 625 676 हुआ है। आप डायरेक्ट चाहें तो क्या निकाल सकते हैं, Compound Interest सीआई निकाल सकते हैं। कैसे, देखिएगा 625 676 हुआ यानी बढ़ा कितना है रेशियो में, इक्यावन बढ़ा है।
और देखिएगा आप सब स्टूडेंट, एक रेशियो बराबर क्या है? बारह है, क्योंकि बारह गुना हो रहा है, एक रेशियो बराबर बारह है। देखिएगा अगर 625 बराबर पचहत्तर सौ है, ध्यान दीजिएगा, तो एक तो एक रेशियो बराबर क्या होगा? ध्यान दीजिएगा आप सब स्टूडेंट, ऐसे देखिएगा, हाँ एक रेशियो बराबर क्या होगा? देखिएगा छह पचहत्तर सौ को 625 से भाग किए हैं, ठीक है, तो कितनी बार में गया है? 12 बार में गया है। आप चाहे तो गुना करके देख सकते हैं, बारह पच्चीस साठ का जीरो, बारह दूना का चौबीस, चौबीस छत्तीस का जीरो, बारह छह बहत्तर, तीन पचहत्तर। समझ में आ रहा है? हाँ, तो ये बारह बारह है, तो यानी कि एक रेशियो बराबर अगर बारह है, ध्यान दीजिएगा आप सब स्टूडेंट समझना है, तो इक्यावन रेशियो बराबर क्या होगा? तो बारह गुने इक्यावन, तो बारह एकम बारह का दो, सॉरी बारह एकम बारह का दो हासिल एक, बारह पच्चीस साठ एक इकसठ, डायरेक्ट बोलेंगे छह सौ बारह रुपए। जिससे क्या होगा, आपको यहां पे पूरा गुना करके माइनस करने से आप बच जाएंगे। क्या करेंगे? हाँ क्या करेंगे आप गुना करके देखिएगा, देखिए यहां पे थोड़ा सा समझेंगे, एक रेशियो बराबर बारह है, ध्यान दीजिएगा, हाँ तो इक्यावन रेशियो बराबर क्या होगा? 612, क्योंकि इक्यावन की वृद्धि हो रही है, तो डायरेक्ट क्या निकाल सकते हैं इससे आप, इससे आप डायरेक्ट compound interest यानी कि सीआई निकाल सकते हैं, क्योंकि आपको पता है 625 बराबर पचहत्तर सौ है। अगर 625 बराबर 75 है तो एक बराबर क्या होगा? 12। इसीलिए ना 12 गुने 625 पचहत्तर सौ हो रहा है, ठीक है, उम्मीद कर रहे हैं समझ रहे होंगे। 625 बराबर, ध्यान दीजिएगा, 625 बराबर क्या है? पचहत्तर सौ, तो एक बराबर क्या होगा? पचहत्तर सौ बटा छह सौ पच्चीस, मतलब बारह, तो बारह गुना है इसका, तो इधर बारह गुना है तो इधर भी बारह गुना कर लेंगे तो आठ हजार एक सौ, हाँ आठ हजार एक सौ बारह आएगा। तो आप ऐसे कर सकते हैं, पचहत्तर सौ से कितना ज्यादा है? छह सौ बारह, तो छह सौ बारह का जो होगा compound interest चक्रवृद्धि ब्याज। हाँ चलिए उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। इसको आप क्या कर सकते हैं, बेसिक तरीका से भी कर सकते हैं। देखिएगा मेथड थ्री इस पे अप्लाई आप कर सकते हैं, मेथड थ्री, मेथड थ्री आप इस पे अप्लाई कर सकते हैं। देखिएगा मेथड थ्री क्या कहता है, कहां पे सॉल्व करें, जगह की कमी हो रही है, इसको मिटा दे, बताइए इसको मिटा दे या रहने दे। चलिए मेथड थ्री इसमें ही अप्लाई कर देते हैं, दूसरे पेन से आप लोग समझेंगे। कितना रुपए है? पचहत्तर सौ, सात हजार पांच सौ। रेट ऑफ इंटरेस्ट चार है तो चार परसेंट बढ़ेगा तो एक सौ चार बटा का सौ गुने एक सौ चार बटा का सौ ये होगा। तो आप इसको कटाएंगे तो ये छब्बीस होगा, ये पच्चीस होगा, ये आपका क्या होगा? छब्बीस होगा, ये आपका क्या होगा? पच्चीस होगा। तो यहां पे होगा आपका पचहत्तर सौ गुने 26 बटा का 25 गुने 26 बटा का 25 समझ रहे हैं? ये मेथड थ्री आप डायरेक्ट कर सकते हैं। तो 25 तिया का पचहत्तर, यानी 300 और 25 एकम 25 ध्यान दीजिएगा, और 25 दूना के 50 बारह बार में जाएगा। अब देखिएगा आप सभी स्टूडेंट यहाँ पे समझेंगे 26 गुने छब्बीस छह सौ छिहत्तर होगा, यानी 12 गुने छह सौ छिहत्तर। तो 676 और गुने 12 यही तो हो रहा है। तो ये गुना करेंगे तो क्या होगा, 8112 यानी कहने का मतलब है जो आपका पचहत्तर सौ रुपए, ध्यान दीजिएगा, जो पचहत्तर सौ रुपए अमाउंट था, सॉरी प्रिंसिपल था, वो क्या हो गया, 8112 हो गया। यानी यहाँ से यहाँ तक बढ़ा कितना है, तो यहाँ से यहाँ तक बढ़ा है 612 रुपए। यही क्या होगा, आंसर हो जाएगा। हाँ, compound interest बराबर क्या होगा, compound interest बराबर क्या होगा बताइएगा आप सभी स्टूडेंट। compound interest बराबर होगा अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, ठीक है। हाँ, मेथड थ्री भी समझ गए होंगे। चलिए एक बार बताइए तो आप लोगों को समझ में आया कि नहीं? हाँ समझ में आ गया, एक बार कमेंट करके आप लोग बताएँ समझ में आया कि नहीं। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। चलिए समझ में आया, ठीक है, समझ में आप लोगों को आ गया है। मेथड थ्री भी इसी में लिख दिए हैं, आप लोग समझ लेंगे अगर पढ़े हैं तो, नहीं समझ में आएगा तो बताइएगा। मेथड थ्री पचहत्तर सौ गुने एक सौ चार बटा सौ गुने एक सौ चार बटा सौ, बस इसी को कटाए हैं। हाँ छब्बीस का स्क्वायर, स्क्वायर याद करने के लिए आपको बोले हैं एक से लेके तीस तक का स्क्वायर, एक से लेके तीस तक का क्यूब याद होना चाहिए, एक से लेके तीस तक का पहाड़ा भी याद होना चाहिए। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए, ठीक है।
सरकारी नौकरी चाहे कोई भी हो, उसमें 100% सफलता के लिए आज ही Download करें SSC maker app. SSC maker app download करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करें।
नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। आगे चलते हैं, हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। हम आप लोगों को क्लास वन में बेसिक कॉन्सेप्ट सब कुछ बता दिए हैं, फॉर्मूला बता चुके हैं और कुछ क्वेश्चन भी कराए थे। उसके बाद से अब हम चलेंगे क्लास टू में। क्लास टू का दोस्तों ये तीसरा क्वेश्चन है। हम आप लोगों को बताना चाहेंगे क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू, यानी कि हाँ क्वेश्चन ये थ्री है, क्वेश्चन नंबर वन और टू हम क्लास वन में करा चुके हैं और आप सभी स्टूडेंट उसका रिवीजन और प्रैक्टिस जरूर करके आए होंगे। चलिए क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से पढ़ेंगे, फटाफट स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन है तीन वर्षों में 20% प्रति वर्ष की दर से पांच सौ रुपए पर वार्षिक रूप से संयोजित चक्रवृद्धि ब्याज से मिलने वाली राशि क्या होगी, ये पूछ रहा है। देखिए हाँ इसके लिए देखिए, और एक एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम तीन तीन चार चार तरीके आप लोगों को बताए हैं।
ठीक है, तो यहाँ पे आप सभी स्टूडेंट देखेंगे क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन में पांच सौ रुपए यानी कि जो प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल है पांच सौ रुपए दिया हुआ है। ठीक है, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या दिया हुआ है, बीस प्रतिशत देखिए दिया हुआ है, और टाइम दिया हुआ है क्या, टाइम दिया हुआ है तीन वर्ष। ठीक है, तो चक्रवृद्धि ब्याज में, चक्रवृद्धि ब्याज के लिए फॉर्मूला हम आप लोगों को बताए थे, अमाउंट बराबर प्रिंसिपल इंटू यानी P into one plus R upon hundred का पावर टी। टाइम भी इसमें देखिए आप सभी स्टूडेंट दिया है, टाइम भी दिया हुआ है तीन वर्ष, यहाँ पे देखिएगा। ठीक है, देखिए तो अमाउंट के में क्या होता है दोस्तों, प्रिंसिपल और सीआई यानी चक्रवृद्धि ब्याज होता है, आप लोग समझ रहे होंगे। ठीक है, हाँ देखिए यहाँ पे ए बराबर पी, प्रिंसिपल कितना है पांच सौ है, और वन प्लस आर की जगह पे क्या रखेंगे बीस परसेंट और बटा का सौ का पावर टी की जगह पे क्या रखेंगे तीन वर्ष। हाँ, पावर टी की जगह रखेंगे तीन वर्ष। समझ में आ रहा है आप लोगों को? अब देखिए, अब आप लोगों को ज्यादा कुछ नहीं करना है, तो ये होगा पांच सौ और सौ एकम सौ और बीस प्लस करेंगे तो एक सौ बीस बटा सौ, क्या होगा एक सौ बीस बटा सौ, एक सौ बीस बटा का सौ और का पावर तीन। तो आप इसको छोटा कर सकते हैं, बीस छह के एक सौ बीस, बीस पच्चीस सौ। आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, देखिएगा आप सब स्टूडेंट, पांच सौ गुने छह का क्यू क्या होगा, छह छह छत्तीस छह के दो सौ सोलह, और पांच का क्यू क्या होगा एक सौ पच्चीस। तो एक सौ पच्चीस चौको पांच सौ होता है, चार गुने दो सौ सोलह करेंगे, दो चौको आठ, सोलह चौको चौसठ, यानी कि आठ सौ, आठ सौ क्या होगा, आठ सौ चौसठ होगा। कितना होगा आठ सौ चौसठ, ध्यान दीजिएगा कितना होगा बताइएगा आप सब स्टूडेंट, आठ सौ, आठ सौ चौसठ रुपए। अभी हम आप लोगों को बताए हैं कि अमाउंट में क्या होता है। अमाउंट में होता है, देखिएगा आप सब स्टूडेंट, प्रिंसिपल प्लस सीआई। तो सीआई सिर्फ अगर आपको निकालना हो, compound interest बताना हो, तो क्या करेंगे आप सभी स्टूडेंट, अमाउंट में से प्रिंसिपल घटा लेंगे। तो अमाउंट कितना है दोस्तों बताइएगा आप सभी स्टूडेंट, अमाउंट जो आया ए बराबर, ये ए बराबर आया है आठ सौ चौसठ, आठ सौ चौसठ में से प्रिंसिपल पांच सौ घटाएंगे, आंसर आ रहा है आप लोगों का बहुत अच्छे, आठ सौ, आठ सौ चौसठ, ध्यान दीजिएगा आठ सौ चौसठ माइनस पांच सौ तो होगा क्या दोस्तों तीन सौ चौसठ। ये होगा सीआई और यही होगा आप लोगों का आंसर। हाँ कितना होगा बताइएगा आप सभी स्टूडेंट, तीन सौ चौसठ। कितने स्टूडेंट का आंसर आ रहा है तीन सौ चौसठ? चलिए जितने स्टूडेंट का तीन सौ चौसठ रहा है आप सभी स्टूडेंट एक सम सही है। ये रहा मेथड वन, ये क्या रहा मेथड वन, ये मेथड वन है, ठीक है मेथड वन। अब देखिए आप सभी student method two, method two में हम आप लोगों को क्या बताए हैं। मेथड टू में देखिए बीस प्रतिशत की दर से वृद्धि हो रहा है, देखिएगा आप सभी स्टूडेंट कितने बीस प्रतिशत की दर से वृद्धि हो रहा है। बीस परसेंट वृद्धि का मतलब सौ रुपए एक सौ बीस होगा। ये कितना होगा? 120। तो 20 पच्चे सौ और 20 छक्के 120, यानी कि पांच क्या हो जाएगा? छह होगा। पांच रुपए क्या हो जाएगा? छह रुपए हो जाएगा। अगर पांच रुपए प्रिंसिपल है तो अमाउंट कितना हो जाएगा? छह होगा। बात क्या कर रहा है दोस्तों? तीन वर्ष की बात कर रहा है, तो पावर क्या कर लेंगे? थ्री कर लेंगे, या तीन बार पांच छह पांच छह लिख देंगे, ठीक है। या आप क्या कर लीजिए, पावर थ्री कर लीजिए। तो पावर थ्री का मतलब पांच का पावर थ्री, पांच पच्चे पच्चीस, पच्चे एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस क्या हो जाएगा? छह छह छत्तीस, छह के दो सौ सोलह, क्या हो जाएगा? एक सौ पच्चीस रुपए तीन वर्ष में क्या हो जाएगा? दो सौ सोलह होगा। और यहां एक सौ पच्चीस रुपए ये क्या है? प्रिंसिपल है, दो सौ सोलह अमाउंट है। तो एक सौ पच्चीस की जगह पे देखेंगे पांच सौ रुपए यहां पे प्रिंसिपल है। क्या है? हाँ, क्या है? एक सौ पच्चीस की जगह पांच सौ रुपए यहां प्रिंसिपल है, तो ये पांच सौ रुपए प्रिंसिपल है। तो आप देखेंगे एक सौ पच्चीस पांच सौ है, तो एक सौ पच्चीस पांच सौ है मतलब कितना गुना है? हाँ, कितना गुना है? तो देखेंगे गुने चार, चार गुना है, एक सौ पच्चीस चौको पांच सौ। समझिएगा आप सब स्टूडेंट, ये क्या है? गुना चार है, ठीक है। हाँ, एक सौ पच्चीस चौको पांच सौ, ये एक सौ पच्चीस अगर पांच सौ है गुना चार है तो ये भी क्या होगा? गुने चार होगा। कहने का मतलब है दो सौ सोलह क्या हो जाएगा? आठ सौ चौसठ होगा। समझ रहे हैं? पांच सौ रुपए क्या हो जाएगा? आठ सौ चौसठ रुपए हो जाएगा। तो जो compound interest होगा वो सीआई जो होगा वो क्या होगा बताइएगा आप सब स्टूडेंट। आठ सौ चौसठ में से पांच सौ को क्या करेंगे? माइनस करेंगे, इसमें से माइनस करेंगे तो तीन सौ चौसठ रुपए आएगा और यही क्या होगा? आंसर होगा। अच्छा, आप लोगों की क्लास के लिए, क्लास आप लोगों की जो नहीं चल रही है, ठीक है, जीएस वाली, ठीक है, वो भी आप लोगों की एक से दो दिनों में कंटिन्यू करा देंगे, सुबह में क्लास कराएंगे, ठीक है। चलिए पहले इस क्वेश्चन को आप लोग देख लीजिए, उसके बाद से हम क्लास के बारे में बात करेंगे। एक बार पहले इस क्वेश्चन को बताइए तो आप लोगों को समझ में आया कि नहीं, मेथड टू समझ में आया कि नहीं, एक बार बताइए। अभी हम क्लास पे चर्चा करेंगे, ठीक है। हाँ चलिए, जीएस की क्लास आप लोगों की चलेगी, एक से दो दिनों में चलेगी, परेशान मत होइए आप सब स्टूडेंट, सभी लोग, ठीक है। ये थोड़ा सा पहले क्वेश्चन देख लीजिए, उसके बाद हम बातें कर रहे हैं। बताइए एक बार समझ में आया कि नहीं, मेथड टू समझ में आप लोगों को आया कि नहीं? चलिए समझ में आ गया, बहुत अच्छे, वेरी गुड। समझने का प्रयास करिए। इस पे आप क्या कर सकते हैं, इस पे आप क्या कर सकते हैं, देखिएगा मेथड थ्री भी लगा सकते हैं, मेथड फोर इस पे नहीं लगाएंगे, ठीक है। मेथड फोर क्या होगा, लंबा हो जाएगा। मेथड थ्री भी लगा सकते हैं। क्या हो रहा है, पांच सौ रुपए बीस परसेंट, मतलब पांच सौ गुने क्या करेंगे, देखिएगा कहां पे बता दे, यहां पे बता देते हैं। देखिएगा आप सब स्टूडेंट मेथड थ्री देख लीजिए, मेथड थ्री भी आप लोग एक बार सीख लीजिए ताकि समझ में आप लोगों को आए। देखिए मेथड थ्री, मेथड थ्री बता दे रहे हैं, पांच सौ रुपए, ध्यान दीजिएगा, पांच सौ रुपए बीस परसेंट इस पे चक्रवृद्धि ब्याज मिल रहा है तीन वर्ष तक, ठीक है। तो पांच सौ रुपया होगा, पहले वर्ष एक सौ बीस परसेंट इसका बढ़ेगा, अब ये जो हो गया फिर इसका एक सौ बीस परसेंट होगा, फिर दूसरे वर्ष ये हो गया, तीसरे वर्ष क्या होगा, फिर एक सौ बीस परसेंट होगा, मतलब एक सौ बीस बटा का सौ ये होगा। तो आप देखिए बीस छक्के एक सौ बीस, बीस पच्चीस सौ, बीस छक्के एक सौ बीस, बीस पच्चीस सौ, बीस छक्के एक सौ बीस, बीस पच्चीस सौ, समझ रहे हैं? अब देखिएगा ये पांच सौ, पांच सौ गुने छह छह छत्तीस छक्के दो सौ सोलह, क्या हो रहा है दो सौ सोलह और बटा का पांच पच्चीस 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 एक सौ पच्चीस, तो एक सौ पच्चीस चौको पांच सौ और दो सौ सोलह गुने चार करेंगे तो क्या होगा आठ सौ चौसठ, यानी पांच सौ रुपए क्या हो गया आठ सौ चौसठ हुआ, पांच सौ आठ सौ चौसठ हुआ तो जो सी आई होगा, जो compound interest होगा वो कितना हो जाएगा, आठ सौ चौसठ में से पांच सौ घटा देंगे तीन सौ चौसठ हो जाएगा, यही आंसर हो जाएगा। चलिए ठीक है, बताइए एक बार आप लोग समझ में आ रहा है कि नहीं? हाँ, क्या हो जाएगा तीन सौ चौसठ रुपए, समझ में आया कि नहीं? हाँ, समझ में आया कि नहीं एक बार बताइए तो आप सभी स्टूडेंट, समझ में आया कि नहीं? मेथड थ्री से भी कर सकते, ठीक है। हाँ बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, एकदम सही। मेथड टू भी आसान है, मेथड टू भी आसान है, मेथड थ्री भी आसान है। ये तो बेसिक मेथड है, इसमें आपको क्या होना चाहिए, ये फॉर्मूला याद होना चाहिए, ठीक है। हाँ फॉर्मूले पे आप कर सकते हैं, इससे कर सकते हैं, इससे कर सकते हैं, समझ में आ गया, बहुत अच्छे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले। अगला क्वेश्चन आप सभी स्टूडेंट देखेंगे, question number four. Question number four देखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखेंगे आप सभी स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर फोर ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ऐसे पूछे जाते हैं एग्जाम में क्वेश्चन। तीन वर्ष के लिए पच्चीस परसेंट दर पर चौसठ सौ रुपए पर चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा? क्या चक्रवृद्धि ब्याज, वही सी आई पूछ रहा है। देखिएगा एक तो यहाँ पे आप सभी स्टूडेंट देखेंगे, अभी हम आप लोगों को बताएं कि यहाँ पे प्रिंसिपल देखिए, प्रिंसिपल क्या दिया हुआ है, चौसठ सौ रुपए दिया हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट are क्या दिया हुआ है, पच्चीस परसेंट, और टाइम क्या दिया हुआ है, ध्यान दीजिएगा तीन वर्ष दिया हुआ है, और सी आई पूछ रहा है। सी आई मतलब क्या होता है, compound interest, ठीक है। हाँ तो compound interest के लिए क्या कर सकते हैं, अमाउंट में से प्रिंसिपल घटा के निकाल देंगे, ठीक है, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। और अमाउंट बराबर क्या होता है, अमाउंट बराबर होता है पी इंटू, हाँ अमाउंट बराबर P into one plus R upon hundred का पावर टी, टी का मतलब टाइम, ठीक है। ये, ये तो बेसिक तरीका है, इस पे आप सभी स्टूडेंट कर लेंगे, इस पे उम्मीद करते हैं इस, इस हाँ इस फॉर्मूले पे आप सभी स्टूडेंट कर लेंगे, क्योंकि ये फॉर्मूला पहले से ही बताते चल रहे हैं। अभी हम आप लोगों को बताएंगे क्या, मेथड टू, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, मेथड टू आप सभी स्टूडेंट को हम बता रहे हैं, ठीक है। मेथड टू देखिएगा, मेथड टू ध्यान दीजिएगा, मेथड टू, हाँ यहां पे देखिए मेथड टू थोड़ा सा आप सभी स्टूडेंट समझेंगे क्या है। तीन वर्ष के लिए पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट का मतलब क्या होता है, सौ से एक सौ पच्चीस होना, हाँ मतलब पच्चीस चौको सौ और पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, चार रुपए क्या होगा, पांच रुपए होगा। पच्चीस परसेंट की वृद्धि होती है ना, चक्रवृद्धि ब्याज मतलब उसमें जुड़ेगा, तो चार रुपए पांच हो जा रहा है, ठीक है। हाँ चार रुपए क्या हो जा रहा है, पांच हो जा रहा है। कितने वर्ष की बात कर रहा है, तीन वर्ष की बात कर रहा है, तो आप इसको क्या कर सकते हैं, तीन बार ऐसे भी लिख सकते हैं। अगर आप चाहें तो पावर लिख लीजिए, या चार रुपए दूसरे वर्ष भी क्या होगा, पांच होगा, चार रुपए तीसरे वर्ष भी क्या होगा, पांच होगा, समझ रहे हैं। आप ऐसे भी कर सकते हैं, तीन बार लिख सकते हैं, क्योंकि तीन वर्ष वृद्धि हो रहा है।
हाँ तो आप तीन बार लिख सकते हैं, ठीक है? या आप चाहे इतना ना लिख के चार का क्यू, पाँच का क्यू भी लिख सकते हैं। बात एक ही होता है, थोड़ा सा समझना है। चार का क्यू चौसठ होगा या चार चौको सोलह चौको चौसठ, पाँच पच्चीस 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 एक सौ पच्चीस हो जाएगा, ऐसे भी कर सकते हैं। तो सिंपल क्या है, कुछ नहीं करना है, इतना लिखने से बढ़िया है कि चार का क्यू पाँच का क्यू, मतलब चार चौको सोलह चौको चौसठ रुपए क्या हो जाएगा तीन वर्ष में, पाँच पच्चीस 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 एक सौ पच्चीस क्या हो जाएगा, एक सौ पच्चीस हो जाएगा। समझिएगा आप सब स्टूडेंट, अभी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आएगा। चौसठ रुपए एक सौ पच्चीस हो गया, ये जो प्रिंसिपल चौसठ है तीन वर्ष में एक सौ पच्चीस हुआ, तो ये चौसठ जो प्रिंसिपल है यहाँ पे कितना है, चौसठ सौ है। चौसठ अगर चौसठ सौ के बराबर है तो कितना गुना है, ध्यान दीजिएगा, ज्यादा कुछ नहीं है। ऐसे अगर नहीं समझ में आ रहा है तो चौसठ क्या है, चौसठ सौ के बराबर है, तो एक रेशियो बराबर क्या होगा, ये रेशियो में आया है, आप समझिएगा, चौसठ रेशियो है, हाँ बराबर अगर चौसठ सौ है तो एक रेशियो बराबर क्या होगा, चौसठ सौ बटा का चौसठ, तो चौसठ एकम चौसठ सौ बार में, यानी गुने आप सौ भी कर सकते हैं, या अब नहीं पता है तो आप ऐसे सोच सकते हैं। तो ये क्या है, सौ गुना हो रहा है, तो इधर भी क्या होगा बताइएगा, जो अमाउंट होगा समझिएगा ये भी सौ गुना होगा, तो यानी कि 125 के पीछे आप क्या करेंगे, हाँ दो जीरो लगा देंगे, यानी चौसठ सौ रुपए क्या हो जाएगा, बारह हजार पांच सौ हो जाएगा। क्या होगा, चौसठ सौ रुपए क्या हो जाएगा, बारह हजार पांच सौ हो जाएगा, ठीक है। अभी देखिएगा यहाँ पे रेशियो में हम निकाले हैं चौसठ, हाँ चौसठ रेशियो बराबर अगर चौसठ सौ है तो 125 रेशियो बराबर क्या होगा, 125 गुने सौ। हाँ इतना समझ में उम्मीद करते हैं आप लोगों को आ रहा होगा। अब देखिए, अब आप लोगों को ज्यादा कुछ नहीं करना है। अब देखिए यहां से क्या पूछ रहा है, चक्रवृद्धि ब्याज, तो आप इसमें से क्या कर सकते हैं, 12,500 में से चौसठ सौ घटा सकते हैं, तो क्या आएगा बताइएगा आप सभी स्टूडेंट, सी आई, सी आई बराबर क्या होता है, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, ठीक है, हाँ यानी कि अमाउंट 12,000 है, 12,000 में से चौसठ सौ घटाएंगे, क्या करेंगे, 12,000 माइनस चौसठ सौ, तो ये क्या हो जाएगा, इकसठ सौ। हाँ ये सॉरी 12,000 नहीं है, कितना है, दो सेकेंड, 12,500 है, बारह हजार पांच सौ, बारह हजार पांच सौ, तो ये हो जाएगा इकसठ सौ रुपए। क्या होगा, इकसठ सौ आंसर हो जाएगा। क्या होगा, इकसठ सौ आंसर होगा। समझ में आ रहा है, बहुत अच्छे, उम्मीद करते हैं आप सब स्टूडेंट समझ रहे होंगे। देखिएगा अब आप चाहते अगर इतना नहीं घटाना पड़े तो आप यहां पे रेशियो में देखते, चौसठ जो रेशियो है 125 में हुआ, तो रेशियो में कितना बढ़ा, रेशियो में कितना बढ़ा, चौसठ छत्तीस जोड़ेंगे आप सभी स्टूडेंट, चौसठ चौसठ और छत्तीस सौ और पच्चीस, छत्तीस और पच्चीस क्या होगा, इकसठ, यानी रेशियो में कितना बढ़ा है, इकसठ बढ़ा है, और चौसठ बराबर चौसठ सौ है यानी सौ गुना है, तो आप डायरेक्ट देख सकते हैं इकसठ बढ़ा है, यानी कि आप इकसठ गुने सौ भी कर देंगे तो डायरेक्ट सीआई आ जाएगा इकसठ सौ।
डायरेक्ट क्या आ जाएगा? सीआई आ जाएगा इकसठ सौ। डायरेक्ट अगर आपको सीआई compound interest चक्रवृद्धि ब्याज निकालना हो तो आप डायरेक्ट कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ गए होंगे। और एक और तरीका है, ये तो तरीका समझ गए, ये इजी है, आसान है। एक दूसरा तरीका मेथड थ्री, ये भी आप लोगों के लिए आसान है। देखिएगा मेथड वन ये रहा, मेथड वन आप सभी स्टूडेंट समझ गए, method two, method three, method three क्या है? चौसठ सौ रुपए है, चौसठ सौ रुपए है, ध्यान दीजिएगा, पच्चीस परसेंट की दर से वृद्धि हो रहा है, पच्चीस परसेंट बढ़ेगा तो क्या होगा? चक्रवृद्धि ब्याज है ना, तो 125 बटा का सौ गुने कितनी वर्ष के लिए? तीन वर्ष के लिए, तो तीन बार करेंगे, 125 बटा का सौ गुने 125 बटा का सौ, तो 25 25 125 25 चौको सौ, 25 25 125 25 चौको सौ, 25 25 125 25 चौको सौ, यानी कहने का मतलब है ये चौसठ सौ गुने लिख लेंगे पांच पच्चे पच्चीस पच्चे एक सौ पच्चीस बटा के चार चौको सोलह चौको चौसठ। ये चीज समझ रहे हैं। अब ये डायरेक्ट देखिएगा, चौसठ से चौसठ एक बार में कटा सौ, एक सौ पच्चीस गुने सौ करेंगे तो क्या होगा, एक सौ पच्चीस और दो जीरो, यानी चौसठ सौ रुपए क्या हो जाएगा, बारह हजार पांच सौ हो जाएगा। तो सी आई compound interest, ध्यान दीजिएगा आप सब student, C I compound interest बराबर क्या होता है, अमाउंट, ये अमाउंट आया है और इसमें से प्रिंसिपल आप क्या करेंगे, माइनस करेंगे। तो इसमें से जब प्रिंसिपल आप माइनस करेंगे तो आप सब स्टूडेंट देखेंगे और समझेंगे, 12,500 में से चौसठ सौ माइनस करेंगे, देखिएगा आप डायरेक्ट यहां लिख सकते हैं 12,500 माइनस चौसठ सौ, तो क्या हो जाएगा, इकसठ सौ, क्या होगा, इकसठ सौ, और यही आपका क्या होगा, आंसर होगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं मेथड वन से आप लोग कर लिए होंगे, मेथड टू भी समझ गए और ये मेथड थ्री भी आसान है। ठीक है, हाँ, तो करना क्या है आप लोगों को, दो सेकेंड, हाँ करना क्या है आप लोगों को, ये तो तरीका आप लोग लगा सकेंगे, इससे भी ये भी आसान है, मेथड टू भी आसान है, मेथड टू भी आसान है और जो मेथड थ्री है ये भी आसान है। सभी स्टूडेंट समझ गए हैं, बहुत अच्छे। चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले, बताएं आप लोग। हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले, ठीक है, कमेंट वगैरह दिख रहा है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा आप सब student, question number five, question number five भी काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखेंगे आप सब स्टूडेंट। क्वेश्चन है देखिएगा क्या बोल रहा है, देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, पचास हजार रुपए की राशि पहले वर्ष में दस परसेंट और दूसरे वर्ष में बीस परसेंट की चक्रवृद्धि ब्याज पर कितनी हो जाएगी। देखिएगा पहले वर्ष क्या मिला दस परसेंट और दूसरे वर्ष क्या मिला बीस परसेंट, ठीक है, तो चक्रवृद्धि ब्याज कितनी हो जाएगी। देखिएगा दस परसेंट, अभी डायरेक्ट हम आप लोगों को मेथड टू के तरफ चलेंगे। देखिएगा दस परसेंट का वृद्धि का मतलब क्या होगा, अभी देखिए फॉर्मूला इसमें नहीं लगाना है, देखिएगा तरीका जो आसान है समझिएगा। सौ रुपए क्या हो जाएगा, एक सौ दस होगा, यानी कि दस दहा में सौ और दस से कटाएँगे तो ग्यारह, यानी दस रुपए क्या हो गया, ग्यारह हो गया। समझ में आ रहा है? पहले वर्ष दस परसेंट, दूसरे वर्ष बीस परसेंट, बीस परसेंट का मतलब सौ रुपए क्या हो जाएगा, एक सौ बीस हो जाएगा, यानी बीस पच्चीस सौ और बीस छक्के एक सौ बीस, यानी दूसरे वर्ष क्या होगा, पांच रुपए छह रुपए हो जाएगा। समझिएगा, अभी आसान लगने लगेगा आप लोगों को। देखिए पहले वर्ष क्या होगा, दस रुपए ग्यारह हो गया, दूसरे वर्ष अगर देखा जाए तो पांच रुपए छह रुपए हो रहा है। समझ रहे हैं इस प्रकार से, यानी कहने का मतलब है इधर वाला आपका प्रिंसिपल है, ये अमाउंट है, तो दस पच्चे पचास रुपए, ग्यारह छह के छाछठ हो गया, पचास क्या हो गया, छाछठ हो गया। समझ रहे हैं आप सभी स्टूडेंट? पचास रुपए क्या हो जाएगा, छाछठ रुपए हो जाएगा, यानी पचास रुपए जो आपका प्रिंसिपल मूलधन है, हाँ वो चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो वर्ष में पहले वर्ष दस परसेंट दूसरे वर्ष बीस परसेंट की ब्याज दर से क्या हो जाएगा, छाछठ रुपए, अमाउंट छाछठ हो जाएगा। तो कुछ नहीं करना है, आप सभी स्टूडेंट देखेंगे ये जो पचास है प्रिंसिपल, ये किसके बराबर है, पचास हजार के, पचास हजार के। तो आप देख सकते हैं ये कितना गुना है, गुने एक हजार, क्योंकि यहां पे ये पचास हजार है, ये तो पचास आपका रेशियो में, अगर पचास रेशियो बराबर पचास रेशियो बराबर पचास हजार तो एक रेशियो बराबर एक हजार, ऐसे भी कर सकते हैं। बढ़ा कितना है दोस्तों, यहां पे आप डायरेक्ट अगर उधर नहीं आपको करना है, गुने एक हजार नहीं करना है, तो आप ऐसे देख सकते हैं। समझिएगा आप सभी स्टूडेंट, देखिएगा तो पचास रेशियो बराबर अगर पचास हजार है, ठीक है, तो कितना एक रेशियो बराबर एक हजार आया कि नहीं, देखिएगा यहां पे आप सभी स्टूडेंट देखेंगे पचास रेशियो बराबर पचास हजार, तो एक रेशियो बराबर पचास हजार बटा का पचास, तो पचास एकम पचास क्या होगा, एक हजार, एक रेशियो बराबर एक हजार ही है ना। तो यहां से रेशियो देखेंगे कितना बढ़ा है, सोलह रेशियो बढ़ा है, तो डायरेक्ट आप बता सकते हैं कि कितना रुपए आएगा। सीआई डायरेक्ट बता सकते हैं आप। सीआई के लिए क्या कर सकते हैं, सीआई के लिए आप क्या कर सकते हैं, सोलह गुने एक हजार, ठीक है, हाँ सोलह रेशियो में बढ़ रहा है तो सोलह गुने एक हजार आप बोल सकते हैं सोलह हजार, ऐसे भी बोल सकते हैं। अगर ऐसे नहीं कहना चाहते हैं तो ये एक हजार गुना है तो ये भी एक हजार गुना होगा, तो छाछठ हजार हो जाएगा। कितना हो जाएगा ये बताइएगा, छाछठ हजार हो जाएगा। यानी पचास हजार क्या हो गया, छाछठ हजार हो गया। तो सी आई क्या हो गया बताइएगा आप सभी स्टूडेंट, सी आई क्या होगा, छाछठ हजार में से क्या करेंगे, पचास हजार, कितना, पचास हजार माइनस करेंगे, ठीक है, हाँ कितना माइनस करेंगे, पचास हजार माइनस करना है, ठीक है, हाँ पचास हजार, तो आंसर आएगा सोलह हजार, ये आंसर आ जाएगा। कितना आएगा आंसर, सोलह हजार।
हाँ बहुत अच्छे वेरी गुड जितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं सोलह हज़ार। आप चाहें तो रेशियो से भी कंपेयर करके निकाल सकते हैं, या आप चाहें तो अमाउंट में से प्रिंसिपल को माइनस करके भी निकाल सकते हैं। ठीक है? ये रहा मेथड टू या मेथड वन, ठीक है? इसे हम बोल देते हैं क्या? मेथड वन, ठीक है? तो यहाँ इस सब का मतलब कुछ नहीं है, ये तो बस हम आपको समझाने के लिए लिखे ज्यादा बड़ा नहीं है, समझने का बस फेर है। अगर आप समझेंगे तो आपके लिए बहुत आसान है, ठीक है? हाँ बस ये समझना है 20 परसेंट का वृद्धि का मतलब 100 120 होगा, तो इसको छोटा किए 20 पच्चीस सौ, बीस छह एक सौ बीस, यानी पांच छह हो गया, बस रेशियो में छोटा किए, ठीक है? हाँ अब देखिएगा, इसको हम मेथड वन मान लेते हैं, मेथड टू, मेथड टू हम आप लोगों को बता देते हैं, मेथड टू, मेथड टू देखिएगा आप सभी स्टूडेंट इसके लिए मेथड टू ध्यान दीजिए, कितना रुपए है, आसान जो है ध्यान दीजिएगा, पचास हजार है, दस परसेंट पहले वर्ष मिलेगा, दस परसेंट की वृद्धि का मतलब इसका एक सौ दस परसेंट हो जाएगा, मतलब एक सौ दस बटा सौ। दूसरे वर्ष क्या होगा, हाँ देखिएगा दूसरे वर्ष क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, दूसरे वर्ष में क्या हो रहा है, बीस परसेंट की वृद्धि हो रहा है, तो मतलब इसका एक सौ बीस परसेंट। हाँ अब देखिए कुछ नहीं करना है, अब कुछ नहीं करना है, देखिएगा आप सब स्टूडेंट समझिएगा, डायरेक्ट आप क्या करेंगे, कटा लेंगे, कटाना भी आसान है, आप सभी स्टूडेंट कटा सकते हैं। हाँ यहां पे देखिए बीस छक्के एक सौ बीस और बीस पच्चीस सौ, ये क्या हो जाएगा ग्यारह बटा का दस, ठीक है। अब देखिए कुछ नहीं करना है, आप सब स्टूडेंट देखिएगा, यहां पे देखिए ये जीरो से ये वाला आपका जीरो कैंसिल हो जाएगा, पांच से आप इसको भी कटा सकते हैं, पांच एकम, पांच एकम क्या होगा पांच, और ये होगा एक हजार, और ग्यारह छक्के छाछठ गुने एक हजार, ये डायरेक्ट कितना हो जाएगा छियासठ हजार, यानी पचास हजार रुपए। रुपए कितना था, रुपए कितना था पचास हजार था, हो कितना गया छाछठ हजार, वृद्धि कितने की हुई है सोलह हजार की, तो यही होगा compound interest, जो compound interest हुआ वो सोलह हजार हो गया, आंसर आ गया। ये भी बहुत आसान है इस क्वेश्चन के लिए, ये जो मेथड टू अभी हम आप लोगों को बता रहे हैं ये आसान है, ठीक है। ये वाला भी आसान है, यानी पचास हजार का एक सौ दस परसेंट फिर उसका एक सौ बीस परसेंट, ऐसे भी कर सकते हैं। ये वाला भी आसान है कि दस रुपए ग्यारह हो गया, पांच रुपए क्या हो गया छह हो गया, यानी कि दस पच्चे पचास, पचास रेशियो में बढ़ा तो ग्यारह छह छाछठ हो गया, ठीक है। और ये जो सॉरी दो सेकेंड हम आप लोगों को बताना चाहेंगे, अभी इसके बाद वाला था आपका ना क्वेश्चन, हाँ ये देखिएगा, उसके बाद से आपका ये क्या हो गया, आप सब स्टूडेंट देखेंगे पचास छाछठ हुआ, मतलब सोलह के रेशियो में बढ़ा, एक रेशियो बराबर अगर एक हजार है तो सोलह रेशियो बराबर क्या होगा सोलह हजार, ठीक है। बताइए समझ में आया कि नहीं, एक बार कमेंट करके आप लोग बताइए तो। हाँ चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले, बताएं आप सब स्टूडेंट कमेंट करके। चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ सब स्टूडेंट, नेक्स्ट देखें, आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग देखेंगे, और आप चाहें तो इसमें एक्स वाई वाला भी मेथड लगा सकते हैं, ठीक है, लेकिन अभी सब ज्यादा मेथड नहीं सीखना है, बस आप लोगों को तरीका देखना है कि ये वाला भी आसान है, ये वाला भी आसान है, बहुत सारे तरीके हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आप सभी student, question number six. Question number six देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है काफी इंपॉर्टेंट है। Question number six, question number six है, एक निश्चित धनराशि वार्षिक रूप से संयोजित चक्रवृद्धि ब्याज पर तीन वर्षों में पचास नहीं सॉरी पांच हजार चालीस रुपए हो जाती है। यदि ब्याज की दर पहले वर्ष 20 परसेंट, दूसरे वर्ष 40 परसेंट एवं तीसरे वर्ष 50 परसेंट हो तो मूलधन क्या है? मूलधन यहां बताना है, क्या बताना है? मूलधन यानी कि प्रिंसिपल बताना है। पूछ रहे हैं तो मूलधन क्या है? मान लीजिए मूलधन एक्स है, अगर अभी पिछला जो क्वेश्चन बताया उसमें मेथड टू से अगर जाएंगे, हाँ हाँ अगर मेथड टू से आप जाएंगे, देखिएगा आप सभी स्टूडेंट तो समझ में आएगा। मूलधन अगर एक्स रुपए है, एक्स रुपए है, पहले वर्ष क्या बढ़ा? 20 परसेंट बढ़ा, मतलब इसका 120 परसेंट हो गया। दूसरे वर्ष में 40 परसेंट बढ़ा, मतलब इसका 140 परसेंट हो गया। ध्यान दीजिएगा, तीसरे वर्ष में 50 परसेंट बढ़ा, मतलब 150 परसेंट हो गया। इतना बढ़ के ये कितना हुआ है, जो इसका अमाउंट हुआ है वो पांच हजार चालीस रुपए हुआ है, पांच हजार चालीस रुपए हुआ है। समझ में आ रहा है? हाँ, अब देखिए, अब आप लोगों को ज्यादा नहीं करना, एक्स की वैल्यू ला सकते हैं कि जो प्रिंसिपल था वो कितना था, मूलधन था कितना था, तो एक्स बराबर, ध्यान दीजिएगा, एक्स बराबर क्या होगा, उधर क्या है पचास चालीस। अब ये देखिए गुने वाला जब बराबर उधर जाता है तो क्या होता है, भाग में, तो भाग में बटे वाले को करने के लिए क्या करते हैं, पलट देते हैं। यानी 120 बटा सौ है तो ये क्या हो जाएगा, 100 बटा का 120 गुने 140 बटा का 100 है तो ये 100 बटा का क्या हो जाएगा 140 गुने ये 150 बटा का 100 है तो ये हो जाएगा 100 बटा का 150। बस इसी को कटाएंगे x की वैल्यू आ जाएगी, इसी को कटाएंगे x की वैल्यू आ जाएगी। बहुत अच्छे, कुछ स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं और सही आंसर दे रहे हैं, ठीक है, बहुत अच्छे। अब आप देखिएगा 50 दूना के 100, 50 तिहाई डेढ़ सौ, बीस पच्चीस सौ और बीस सत्ते एक सौ चालीस, बीस पच्चीस सौ, बीस छक्के एक सौ बीस, ठीक है। अब आप सभी स्टूडेंट देखेंगे यहां पे इसको कटाएंगे तो कट जाएगा छह अट्ठे, ध्यान दीजिएगा छह अट्ठे अड़तालीस और छह चौको चौबीस, ठीक है। हाँ ध्यान दीजिए आप सभी स्टूडेंट, यहाँ पे छह अट्ठे अड़तालीस, दो चौबीस हो रहा है, छह चौको चौबीस, आठ सौ चालीस बार में। अब यहाँ पे आप चाहेंगे तो सात से कटा लीजिए या सात त्रिक इक्कीस, इक्कीस चौको चौरासी, ऐसे भी कर सकते हैं। तो देखिएगा ऐसे कटा लीजिए, सात से कटाएंगे तो बारह सत्ते चौरासी हो जाएगा और ये हो जाएगा तीन चौको बारह, कितनी बार में, चालीस बार में, ठीक है। तो हम लोगों के पास x बराबर आया क्या, चालीस गुने पांच गुने पांच गुने दो, तो ये होगा क्या x बराबर, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, हाँ यहां पे देखिएगा दो पच्चे दस, दस पच्चे पचास और पचास, पचास चौको दो सौ, दो सौ के पीछे एक जीरो लगा लेंगे, ठीक है, हाँ यानी कि दो हजार रुपए।
जो हम लोगों का, ध्यान दीजिएगा आप सब स्टूडेंट, जो प्रिंसिपल है वो आ गया कितना, 2000, और यही 2000 क्या होगा, आंसर होगा। बताइए तो आप लोगों का क्या आंसर आया? हाँ 2000 आया, बहुत अच्छे, एकदम सही। हाँ जितने स्टूडेंट बता रहे हैं 2000, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ 2000 जितने स्टूडेंट बता रहे हैं आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। तो ये वाला भी मेथड आसान है, और आप चाहें तो एक और लगा सकते हैं आप सभी स्टूडेंट, इसके लिए एक और मेथड लगा सकते हैं आप सभी स्टूडेंट। क्या? हाँ देखिए यहाँ पे थोड़ा सा आप सभी स्टूडेंट समझेंगे, यहाँ पे इसको हम लिख देते हैं मेथड वन, ठीक है। हाँ इसे मेथड वन ले लेते हैं। मेथड टू की तरफ अगर हम आए, मेथड टू की तरफ, हाँ यहाँ पे कर देते, मेथड टू की तरफ अगर हम आए, आप लोगों को बताए 20 परसेंट वृद्धि का मतलब क्या होता है, 100 से 120, यानी 20 पच्चीस सौ, बीस छक्के एक सौ बीस, समझ रहे? हाँ 100 से क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, 100 से 120 होगा, यानी 20 पच्चीस सौ, बीस छक्के एक सौ बीस, पांच से छह होगा, क्या होगा, पांच से छह होगा। पहले वर्ष में पांच से क्या हो गया, छह हो गया। देखिए 40 परसेंट वृद्धि का मतलब, 40 परसेंट वृद्धि का मतलब 100 से 140 होना, ठीक है, यानी 20 पच्चीस सौ, बीस सत्ते एक सौ चालीस, पांच से सात होना, क्या, पांच से सात होना, समझिएगा आप सभी स्टूडेंट, पांच से सात होना, यहां पर समझ में आ रहा है ना, 40 परसेंट मतलब 100 से 140, 20 पच्चीस सौ, बीस सत्ते एक सौ चालीस, ठीक है। 50 परसेंट वृद्धि का मतलब क्या होता है, यानी 100 से 150 होना, यही तो होता है। तो यानी 50 दूना के 100, 50 दिया डेढ़ सौ, दो से क्या होना, तीन होगा, दो से क्या होना, तीन होना, समझ रहे हैं। तीन वर्ष में ये कैसे हो रहा है, ऐसे हुआ है। तो अब इसको क्या करिए, ये प्रिंसिपल है, ये अमाउंट है, पांच पच्चे पच्चीस, ध्यान दीजिएगा, पच्चीस दूना का पचास, पचास रुपए, ध्यान दीजिएगा, तीन सत्ते इक्कीस और इक्कीस छक्के क्या होगा, इक्कीस छक्के छह कम छह और छह दूना के बारह, एक सौ छब्बीस। हाँ यानी पचास रुपए क्या हो जाएगा, एक सौ छब्बीस हो जाएगा। पचास रुपए क्या हो जाएगा, एक सौ छब्बीस हो जाएगा। और यहां पे आप लोगों को थोड़ा सा समझना है, तीन वर्ष में क्या हुआ है, पचास चालीस हुआ है। ये अमाउंट है कि प्रिंसिपल है, थोड़ा सा समझना है आप लोगों को, ये अमाउंट है कि प्रिंसिपल है, ये अमाउंट है, ये अमाउंट है, समझिएगा आप सब स्टूडेंट, ये अमाउंट है। तो आप इसको ऐसे समझ सकते हैं, 126 क्या हुआ है, पचास चालीस, यानी कि पांच हजार चालीस। तो आप इसको कर सकते हैं, हाँ बारह चौक अड़तालीस, चार सौ अस्सी, छह सौ को चौबीस, हाँ ठीक है, चार गुना कर सकते हैं। तो ये चार गुना है, तो इधर भी क्या होगा, चार गुना होगा। देखिएगा कैसे चार गुना, चार छह के, ध्यान दीजिएगा आप सब स्टूडेंट समझेंगे। हाँ चार गुना है मतलब ध्यान दीजिएगा, ये चालीस जीरो है तो चालीस गुना हो रहा है, ठीक है, हाँ चालीस गुना हो रहा है। तो चार से देखेंगे, चार छह के चौबीस का चार, चार दुना के आठ दो दस का जीरो, चार एकम चार एक पांच, यानी कि चालीस गुना है। तो इधर भी आप क्या करेंगे, चालीस गुना करेंगे, क्योंकि ये जो पचास चालीस है, ध्यान दीजिएगा, ये अमाउंट है, क्या है, ये अमाउंट है और ये प्रिंसिपल है। तो आप इसको ऐसे कर सकते हैं, अगर चालीस गुना इधर करेंगे तो पांच चौको बीस और दो जीरो, दो हजार रुपए, यानी दो हजार ये क्या होगा, यही आपका आंसर होगा।
इसमें पूछ क्या रहा है हम लोगों से? मूलधन पूछ रहा है, तो मूलधन होगा दो हजार रुपए। मूलधन क्या होगा? दो हजार रुपए। बता सकते हैं आप लोग? बताइए, ये वाला तरीका समझ में आया कि नहीं? मेथड टू बताइए समझ में आया कि नहीं? ये वाला भी आसान है, ये वाला भी आसान है, हाँ ये वाला भी आसान है, ये वाला भी आसान है। एक बार कमेंट करके बताइए तो समझ में आया कि नहीं। बहुत अच्छे, चलिए सभी स्टूडेंट समझ गए, बहुत अच्छे, वेरी गुड, एकदम सही। चलिए हाँ एक बार आप लोग बताइए समझ में आया कि नहीं, मेथड वन और मेथड टू। चलिए बहुत अच्छे, यहां पे आप लोगों को समझना है, उसमें क्या होता था, प्रिंसिपल दिया होता था, इसमें क्या है, अमाउंट दिया है, तो अमाउंट ये है तो प्रिंसिपल ये है। समझ में आ गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखेंगे, question number seven. Question number seven देखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर सेवन हम आप लोगों को बता दें, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान से आप लोग देखेंगे समझेंगे। क्वेश्चन ये है, एक महिला को पांच परसेंट की वार्षिक दर से दो वर्ष के बाद चार सौ इकतालीस रुपए प्राप्त होते हैं, तो मूलधन ज्ञात कीजिए। मूलधन क्या है? यहां पे भी पूछा है क्या, मूलधन पूछा है, बता सकते हैं आप सभी स्टूडेंट? हाँ देखिए यहां पे देखिए, पांच परसेंट वार्षिक दर से दो वर्ष में क्या हो गया, चार सौ इकतालीस रुपए प्राप्त हुआ है, तो पूछ रहा है क्या, मूलधन यानी प्रिंसिपल। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। तो इस क्वेश्चन में कुछ नहीं है, इस क्वेश्चन में कुछ नहीं है, डायरेक्ट बता सकते हैं। अभी जो तरीका बताए हैं आप लोगों को मेथड वन, मेथड वन से लगाइए आप लोग। चलिए मेथड वन से लगा के आंसर दीजिए तो फटाफट। हाँ बहुत अच्छे, चलिए देखिए मेथड वन ही तो, उसमें भी पिछले वाले में भी मूलधन ही पूछा था, मान लेंगे मूलधन एक्स है, एक्स रुपए पांच परसेंट की वार्षिक दर मतलब एक सौ पांच बटा का सौ गुने एक सौ पांच बटा का सौ बराबर कितना हो गया, चार सौ इकतालीस। यही तो हो रहा है। तो x की वैल्यू आप बता सकते हैं कि नहीं, x बराबर क्या होगा, चार सौ इकतालीस गुने, ये गुना वाला उधर जाएगा बराबर की उधर जाएगा, भाग में होगा एक सौ पांच बटा का सौ है तो सौ बटा का क्या हो जाएगा एक सौ पांच गुने, ये भी क्या है एक सौ पांच बटा का सौ, तो ये भी सौ बटा का एक सौ पांच। यही तो कर रहे हैं, यही तो करना है। देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, तो यहां पे देखेंगे पांच से कटाएंगे आप सभी स्टूडेंट, तो बीस बार में, ये पांच से इक्कीस बार में, तो ये भी बीस बार में, ये इक्कीस बार में। समझ में आया? हाँ ये चार सौ इकतालीस है, चार सौ चौवालीस नहीं, चार सौ इकतालीस है, ठीक है। हाँ तो आप इसको देख सकते हैं, डायरेक्ट कटा सकते हैं, इक्कीस गुने इक्कीस चार सौ इकतालीस हो जाएगा, एक बार में कटेगा बीस बीस हम चार सौ, डायरेक्ट बोल सकते हैं चार सौ। समझ में आ रहा है? नहीं समझ में आ रहा है तो और एक स्टेप देख लीजिए। ये है चार सौ इकतालीस गुने चार सौ बटा का इक्कीस बीस गुने बीस चार सौ, इक्कीस गुने इक्कीस चार सौ इकतालीस, चार सौ इकतालीस से चार सौ इकतालीस कट गया, तो x बराबर आया क्या, चार सौ।
और यही क्या होगा? आंसर होगा। ठीक है, अब देखिएगा, ये आपके लिए रहा मेथड वन, ठीक है, मेथड वन। ये मेथड टू अगर हम लगाए इस पे, मेथड टू लगाए, ध्यान दीजिएगा, मेथड टू, मेथड टू क्या कहता है, बीस पांच परसेंट की दर से, मतलब सौ रुपए क्या होगा, एक सौ पांच होगा। सौ रुपए क्या होगा, एक सौ पांच होगा। तो छोटा इसको करे तो पांच दूना के दस, बीस रुपए क्या होगा, इक्कीस होगा। बीस इक्कीस हो रहा है, देखिएगा बीस इक्कीस हो रहा है, बात क्या कर रहे हैं, दो वर्ष की बात कर रहे हैं, तो पावर दो कर लीजिए, या एक बार और पहले वर्ष बीस इक्कीस हुआ, दूसरे वर्ष भी क्या होगा, बीस इक्कीस हो जाएगा। हाँ ऐसे भी कर सकते हैं, दूसरे वर्ष भी क्या होगा, बीस इक्कीस हो जाएगा। अगर सेम है तो पावर बढ़ा लेते हैं, अलग अलग है तो ऐसे आप कर सकते हैं। तो बीस बीस हम चार सौ, इक्कीस इक्कीस चार सौ इकतालीस, ऐसे भी कर सकते हैं। या आप क्या कर सकते हैं, देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, आप सभी देखिए बीस इक्कीस कर भी सकते हैं। बीस इक्कीस में अगर आपको कोई दिक्कत ना हो तो ये देखिए बीस बीस हम चार सौ रुपए, इक्कीस इक्कीस हम चार सौ इकतालीस, ठीक है। या पावर भी करते तो बीस के स्क्वायर चार सौ, इक्कीस का पावर दो करते तो चार सौ इकतालीस। अब ये देखिएगा ये चार सौ इकतालीस हुआ है, ये चार सौ इकतालीस क्या है, अमाउंट है, मिश्र धन है। हम लोगों से पूछ क्या रहा है, मूलधन पूछ रहा है। तो ये जो चार सौ इकतालीस है, ध्यान दीजिएगा, ये किसके बराबर है, चार सौ इकतालीस के, यानी गुने एक ही है। तो ये चार सौ क्या होगा, गुने एक, चार सौ ही होगा। तो जो अमाउंट होगा यहीं पे आपका आ गया है, कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, कुछ खत, हाँ कुछ इसमें करने की, ये गुने एक गुने एक करने की जरूरत ही नहीं है। आप बोलेंगे तुरंत यहां दिया है चार सौ इकतालीस, चार सौ इकतालीस अगर है तो प्रिंसिपल क्या होगा, चार सौ होगा, और यही चार सौ क्या हो जाएगा, आंसर होगा। हाँ ये गुने एक गुने एक नहीं करना है, कब किया जाता है, जब इससे के हाँ मल्टीपल में आगे जाता है। तो चलिए उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ गए होंगे। मेथड टू भी क्या है, आसान है। हाँ मेथड टू भी क्या है, आसान है, बहुत आसान है, ये भी आसान है, ठीक है। तो मेथड टू को अभी आप लोग समझेंगे, मन लगा के पढ़ेंगे, ठीक है।
सरकारी नौकरी चाहे कोई भी हो, उसमें 100% सफलता के लिए आज ही Download करें SSC maker app. SSC maker app download करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करें।
नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। ये चक्रवृद्धि ब्याज का क्लास नंबर थ्री है और इसमें हम आप लोगों को बता दें क्लास वन और क्लास टू हम आप लोगों को करा चुके हैं। क्लास वन में बेसिक कॉन्सेप्ट बताए हैं और फॉर्मूले भी बताए हैं। क्लास टू में सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्टार्ट कर दिए हैं, जो भी आपके एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन होते हैं, जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, उन प्रश्नों को करा रहे हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से करा रहे हैं। और हम आप लोगों को बताना चाहेंगे यहाँ पे आप लोगों की जो भी क्लासेस चल रही है एकदम बेसिक से चल रही है, जीरो लेवल से चल रही है और चैप्टर बाय चैप्टर चल रही है, ठीक है। पहला क्वेश्चन देखिएगा, पहला क्वेश्चन यानी हम आप लोगों को बताना चाहेंगे ये क्वेश्चन नंबर क्या है, एट है। Question number eight, question number one से लेके सेवन तक क्लास वन और टू में हम करा चुके हैं। उम्मीद करते हैं कि पीछे वाला जो भी क्वेश्चन हम कराए हैं एक से लेके सात तक, उन सभी प्रश्नों को आप बहुत अच्छे तरीके से देखे होंगे और उसका रिवीजन भी आप लोग किए होंगे, प्रैक्टिस भी किए होंगे। क्वेश्चन आप सभी स्टूडेंट देखेंगे एक बार। हाँ, क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर एट है, यदि एक निश्चित राशि तीन वर्ष में दस प्रतिशत की चक्रवृद्धि ब्याज दर से छह हजार छह सौ पचपन रुपए हो जाती है तो राशि ज्ञात करे, वो राशि कितनी है ये पूछ रहा है। देखिए क्वेश्चन को एक बार आप लोग पढ़ेंगे। यदि एक निश्चित राशि तीन वर्ष में दस प्रतिशत की चक्रवृद्धि ब्याज की दर से 6600, ध्यान दीजिएगा 6655 रुपए हो जाती है तो राशि ज्ञात करें। राशि क्या है, प्रिंसिपल क्या है, ध्यान दीजिए हम लोगों से पूछा क्या है, प्रिंसिपल पूछ रहा है, प्रिंसिपल क्या है। तो इसके लिए कई सारे तरीके बताए हैं, आप लोग बताइए। तो पीछे वाला क्वेश्चन आप सभी स्टूडेंट ने सॉल्व किया है, पीछे वाला क्वेश्चन इससे पहले आप लोग सॉल्व किए हैं तो आप लोग बता सकते हैं। हाँ, बेसिक तरीका भी लगा सकते हैं और फॉर्मूला भी लगा सकते हैं। हाँ, बेसिक तरीका और फॉर्म, हाँ बेसिक तरीका में फॉर्मूला को यूज कर सकते हैं और इसमें क्या कर सकते हैं आप, डायरेक्ट मान सकते हैं। देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, दस प्रतिशत की, हाँ दस प्रतिशत की दर से वृद्धि हो रही है ना, चक्रवृद्धि ब्याज है। दस परसेंट का मतलब क्या होता है, देखिएगा दस परसेंट का मतलब क्या होता है, ध्यान दीजिएगा, अभी हम आप लोगों को बता रहे हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम लोगों से पूछ रहा है क्या, प्रिंसिपल पूछ रहा है, ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा आप लोग समझेंगे तो आप लोगों को समझ में आने लगेगा, ठीक है। प्रिंसिपल पूछ रहा है, कुछ आपको ज्यादा नहीं करना है। देखिए दस परसेंट की दर से वृद्धि मतलब सौ से क्या होना, एक सौ दस होना, सौ से क्या होना, एक सौ दस होना। आंसर आप लोग देंगे, ठीक है। सौ से एक सौ दस होना मतलब दस से ग्यारह, हम बोल सकते हैं दस से क्या होना, ग्यारह होना, दस रुपए से क्या होना, ग्यारह होना, यही तो है। अब देखिएगा कितने वर्ष में, तीन वर्ष में कह रहा है, तो आप दस ग्यारह दस ग्यारह तीन बार लिख सकते हैं, या आप क्या कर सकते हैं, पावर थ्री कर सकते हैं। दस का पावर थ्री का मतलब दस गुने दस गुने दस, दस दहा में सौ दहा में एक हजार, एक हजार क्या हो जाएगा, ग्यारह गुने ग्यारह गुने ग्यारह, यानी कि तेरह सौ इकतीस हो जाएगा। क्या होगा, तेरह सौ इकतीस। अब समझिएगा आप सब स्टूडेंट, थोड़ा सा समझेंगे, ज्यादा नहीं। देखिएगा एक हजार रुपए तेरह सौ इकतीस रुपए हो जा रहा है, कितने वर्ष में, तीन वर्ष में। और यहां पे क्या बोला है, ध्यान दीजिएगा, ये आपका प्रिंसिपल है, ये आपका अमाउंट है। ये तेरह सौ इकतीस किसके बराबर है, छह हजार छह सौ हाँ पचपन रुपए के बराबर है। तो देखिएगा किसके बराबर है, यहां पे देखिएगा छह हजार छह सौ पचपन रुपए के बराबर है। तो ये एक हजार किसके बराबर होगा बताइएगा। देखिए कितना गुना है, तेरह पच्चे पैंसठ, इकतीस पच्चे एक सौ पैंसठ, ध्यान दिए एक सौ पचपन, ध्यान दीजिए आप पांच गुना करेंगे, पांच एकम पांच, पांच तीन पंद्रह, पांच तीन पंद्रह एक सोलह, पांच एकम पांच एक छह, समझ रहे हैं कितना गुना है, पांच गुना है। तो इधर भी आप क्या करेंगे, गुने पांच, तो एक हजार गुने पांच करेंगे तो पांच हजार रुपए, क्या होगा, पांच हजार रुपए।
हाँ आंसर क्या आएगा? पाँच हज़ार रुपए। आप लोगों का आंसर क्या आ रहा है? कमेंट आप लोगों का रुक रहा है, कोई नहीं। चलिए अभी हम देखते हैं। हाँ तो जो प्रिंसिपल होगा वो क्या होगा? पाँच हज़ार होगा। बहुत अच्छे, वेरी गुड, एकदम सही है, उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे। हाँ एकदम सही। देखिए आपसे क्या पूछा है? राशि पूछा है, तो आप क्या मान सकते हैं, जो राशि है वो एक्स है। ध्यान दीजिए, प्रिंसिपल पूछ रहा है ना, प्रिंसिपल पूछ रहा है। बेसिक तरीका आप ये भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर एक्स रुपए है, 10 परसेंट की दर से वृद्धि हो रहा है तो पहले वर्ष क्या होगा? 110 परसेंट हो जाएगा। दूसरे वर्ष इसका 10 परसेंट बढ़ेगा तो 110 परसेंट। ये तरीका बताया आप लोगों को। फिर तीसरे वर्ष इसका 110 परसेंट। देखिएगा बराबर क्या हो रहा है? 6655 हो रहा है। तो x बराबर क्या होगा बताइएगा। ये देखिए मेथड वन हम आप लोगों को बता रहे हैं, ये मेथड टू है। मेथड टू बहुत ही इजी है, ठीक है, मेथड वन भी इजी है। देखिएगा मेथड वन में आप लोग देखेंगे तो x बराबर क्या होगा? 6655 है ना, कितना है? 6655। ये 110 बटा का 100 बराबर के जब उधर जाता है तो क्या होता है? ये गुना वाला भाग में होता है और बटे में है तो भाग में करने के लिए कुछ नहीं करना है, पलट देना है। तो इसको पलटेंगे तो क्या होगा? 100 बटा का 110, फिर ये वाला होगा तो ये भी क्या हो जाएगा? 100 बटा का 110, और ये वाला होगा तो ये भी होगा 100 बटा का 110। अब आप इन सबको कटा सकते हैं, जीरो से जीरो आप चाहें तो सबका कटा लीजिए, ठीक है। 10 बटा ग्यारह, दस बटा ग्यारह, दस बटा ग्यारह, तो x बराबर क्या होगा? 6655 गुने 10 का क्यूब, 10 गुने 10 गुने 10, यानी 10 दा में 100 दा में 1000, ये हो गया 1000 और बटा का 11 गुने 11 गुने 11, 1331, और 1331 से डायरेक्ट ये पांच बार में कटेगा, और पांच गुने एक हजार क्या होगा? 5000। तो जो दोस्तों प्रिंसिपल होगा, जो राशि होगी वो क्या होगा? 5000 हो जाएगा। बताए समझ में आया कि नहीं? एक बार जल्दी से कमेंट करिए। दो तरीका बताए हैं, उम्मीद करते हैं आप लोग समझ रहे होंगे, ठीक है। ये मेथड टू आपका इधर से है, ठीक है। हाँ ये आपका मेथड वन रहा। हाँ एक बार बताइए तो समझ में आया कि नहीं, कमेंट करके बताए जल्दी से। एक्स मान के कर सकते हैं। देखिए फॉर्मूला कोई नहीं लगाना है, एक्स मान लीजिए, हाँ फॉर्मूला नहीं लगाना है। और यहाँ पे ऐसे भी मान सकते हैं सौ रुपए एक सौ दस हुआ, यानी कि दस रुपए ग्यारह रुपए हो जा रहा है। तो तीन बार दस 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 लिखने से बढ़िया है कि पावर आप थ्री कर लीजिए, ठीक है। पांच हजार रुपए यही आंसर होगा, ठीक है। हाँ आंसर क्या होगा? आंसर होगा पांच हजार, ठीक है। हाँ आंसर ये होगा आंसर, ठीक है, और इसमें आंसर होगा पांच हजार। चलिए समझ में आ गया है, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझे होंगे क्वेश्चन को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ चल रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, तरीका आप लोग ये वाला लगाएंगे तुरंत आपको समझ में आएगा, तुरंत आंसर आएगा, ठीक है। चलिए ये वाला भी आसान है, इसमें भी कुछ करने की जरूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, question number nine. Question number nine आप सभी स्टूडेंट देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन काफी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, एक महिला ने सौ रुपए दस प्रतिशत की वार्षिक ब्याज दर पर जमा किए। चक्रवृद्धि ब्याज की वार्षिक दर पर अवधि के अंत में महिला को 121 रुपए प्राप्त हुए। उसने बैंक में कितने समय तक धनराशि रखी थी? टाइम पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है? टाइम पूछ रहा है। यहाँ पे देखिएगा, प्रिंसिपल दोस्तों दिया हुआ है। क्या देखिएगा, प्रिंसिपल दिया हुआ है सौ रुपए, उसके बाद से रेट ऑफ इंटरेस्ट दोस्तों दिया हुआ है टेन परसेंट, समझिएगा आप सभी स्टूडेंट। और अवधि के अंत में एक सौ इक्कीस रुपए प्राप्त हुआ, मतलब जो अमाउंट है, जो अमाउंट है ध्यान दीजिएगा वो कितना हुआ, एक सौ इक्कीस हुआ। अमाउंट क्या हुआ, एक सौ इक्कीस हुआ। अब देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, और क्या पूछ रहे हैं हम लोगों से, टाइम पूछ रहा है। टाइम क्या है, तो आप लोगों को फॉर्मूला पता है, अमाउंट बराबर P into one plus R upon hundred का पावर टी, ये फॉर्मूला होता है, ये फॉर्मूला होता है। क्या होता है, ये फॉर्मूला होता है, समझ रहे हैं। अब देखिए कुछ इसमें ज्यादा नहीं करना है, ठीक है, समझ रहे हैं, अभी दिखा रहे हैं आप लोगों को, देखिएगा अमाउंट कितना हो गया है 121, प्रिंसिपल कितना है 100 है, और इधर क्या है वन प्लस are कितना है टेन परसेंट अपान हंड्रेड का पावर टी। देखिए अब सभी स्टूडेंट देखेंगे 100 एकम 100 और 10 जोड़ेंगे 110 बटा का 100, 110 बटा का 100, ये 100 देखिए बराबर के उधर गुने में इधर आएगा भाग में हो जाएगा, तो 121 बटा कैसे हम 100 लिख सकते हैं, यहां पे कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बराबर। अब देखिएगा आप सभी स्टूडेंट यहां पे देखेंगे, समझने का प्रयास करेंगे, ये क्या हो जाएगा 100 एकम 100 और 10 जोड़ेंगे 110 बटा का 100, ये देखिएगा 110 बटा का 100 का पावर क्या होगा टी, का पावर टी। अब देखिए 110 बटा का 100 को 0 से 0 कटा लेंगे, 11 बटा 10 हो सकता है, 11 बटा 10 का पावर टी, ये 121 बटा क्या है 10 है, तो 121 किसका स्क्वायर है 11 का स्क्वायर है, ये दस, 100 किसका स्क्वायर है 10 का स्क्वायर है, तो 11 बटा 10 का स्क्वायर लिख सकते हैं। और इधर क्या है दोस्तों 11 बटा 10 का पावर टी है। अब क्या करेंगे देखिएगा, हाँ इनके पावर की तुलना करेंगे तो टी बराबर क्या होगा, देखिएगा इधर 11 बटा दस, ग्यारह बटा दस, टी बराबर क्या होगा टू इयर्स, दो साल। तो आंसर आप लोगों का क्या होगा टी बराबर दो साल, यानी कि जो समय होगा वो दो साल होगा, टू ईयर। बहुत अच्छे, वेरी गुड। जितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। बताए समझ में आया कि नहीं? हाँ फॉर्मूला तो आप लोगों को पता ही है, इस पे रख के निकाल सकते हैं, अभी बेसिक तरीका भी बता रहे हैं। आप ऐसे भी सोच सकते हैं, आप ऐसे भी सोच सकते हैं, सौ रुपए है, पहले वर्ष बढ़ेगा तो दस परसेंट तो एक सौ दस होगा, फिर दस परसेंट बढ़ाएंगे तो एक सौ इक्कीस होगा। कितनी बार बढ़ाए, दो बार बढ़ाए, यानी दो साल में हुआ। देखिएगा आप ऐसे भी इसको कर सकते हैं, सौ रुपए है, पहले वर्ष इसका क्या होगा एक सौ दस परसेंट, ठीक है, एक सौ दस परसेंट होगा, सौ से सौ कटेगा एक सौ दस होगा। फिर दूसरे वर्ष क्या होगा, सिंपल है तो आप ऐसे कर सकते हैं, ध्यान दीजिए। फिर इसका होगा यानी सौ से सौ कटा और जीरो से जीरो, ग्यारह ग्यारह वन ट्वेंटी वन। कितनी बार किए हैं, पहले साल दूसरा साल, आप डायरेक्ट बोलेंगे दो साल में।
हाँ ऐसे भी आप सोच सकते हैं, सोच सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। चलिए अच्छा सेकेंड मेथड बताए तो ये तो सेकेंड मेथड रहा। एक और मेथड, एक और तरीका आप लोगों को बता रहे हैं। दूसरा तरीका, एक और तरीका आप लोग देखिएगा, फॉर्मूला तो समझ ही गए हैं। देखिए दूसरा तरीका देखेंगे आप सभी student, method two, method two अभी जो हम लोग सॉल्व कर रहे थे, क्या हो रहा है, 10 परसेंट, ध्यान दीजिएगा कितनी, 10 परसेंट वृद्धि का मतलब क्या होता है, 100 से 110 होना। मतलब आप डायरेक्ट कटा सकते हैं 10 दहा में 100 और 10 से 11, यानी 10 से क्या होना, 10 से क्या होना, 11 होना, 10 से क्या होना, 11 होना का मतलब क्या है, 10 परसेंट की वृद्धि। और ये जो 10 है दोस्तों ध्यान दीजिएगा, ये जो 10 है ये क्या है, 100 है, और ये जो 11 है ध्यान दीजिएगा, ये जो 11 है वो 121 है। क्या है समझिएगा, अभी समझ में आएगा। जो हम लोग पावर पिछले वाले क्वेश्चन में कर रहे थे, जो पावर पिछला क्वेश्चन आप लोग देखेंगे, अभी देखिएगा यहाँ पे पिछला क्वेश्चन में ये पावर जो था, ये थ्री, ये थ्री, ये क्या था, वर्ष था। पिछला क्वेश्चन में समझ में आया, जिसको हम पावर कर रहे थे वो क्या था, वो वर्ष था। समझ में आ रहा है? तो इस क्वेश्चन में देखिएगा पूछ रहा है कितने वर्ष में, ध्यान दीजिएगा, बोल रहा है बैंक में कितने समय के तक धनराशि रखी गई, तो ये 10 का पावर क्या करे कि 100 हो जाए, 11 का पावर क्या करे, बराबर रखना है दोनों तरफ। अगर पावर एक करेंगे तो 10 ही होगा, एक करेंगे तो 11 ही होगा। अगर इसका पावर दो कर रहे हैं, इसका पावर दो कर रहे हैं तो 10 का स्क्वायर 100, 11 का स्क्वायर 121, समझ रहे हैं? तो ये जो पावर है यानी टी बराबर क्या होगा, टू, ये जो पावर है वही क्या होता है, वर्ष होता है। तो टी बराबर टू ईयर, ठीक है, हाँ हाँ, टी बराबर, टी बराबर टू ईयर, दो साल। बताइए आप लोग एक बार आंसर बताएँ कि आप लोगों का आंसर आ रहा है। जो समय पूछ रहा है आप लोगों से तो होगा दो साल। ये भी आसान है, बस आप लोगों को समझना है। बताइए दूसरा मेथड समझ में आया कि नहीं? दूसरा भी आसान है, आप देख सकते हैं दस, हाँ दस एक अगर सौ हो रहा है, ग्यारह एक सौ इक्कीस हो रहा है, तो पावर क्या होगा, टू होगा। हाँ थोड़ा सा तो दिमाग लगाना पड़ेगा, थोड़ा सा बस दिमाग लगाएँगे तो आप लोग सबको दिखेगा। हाँ चलिए बहुत अच्छे, वेरी गुड। जितने स्टूडेंट टू इयर्स बता रहे हैं, दो साल बता रहे हैं, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट क्वेश्चन को बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ फटाफट देखते रहिए, नोट करिए सभी प्रश्नों को और डेली क्लास को ज्वाइन करिए। अगला क्वेश्चन आप लोग देखेंगे question number ten, question number आप लोग देखेंगे अगला दस नंबर का क्वेश्चन है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से देखिए, समझने का प्रयास करिए। पांच परसेंट प्रतिवर्ष चक्रवृद्धि ब्याज पर आठ सौ रुपए, हाँ आठ सौ रुपए कितने वर्ष में आठ सौ बयासी हो जाएँगे? कितने वर्ष में? हाँ आठ सौ रुपए आठ सौ बयासी हो जाएँगे।
देखिए यहाँ पे जो पिछला अभी क्वेश्चन आप लोगों ने किया, जो अभी आप लोगों ने पिछला क्वेश्चन किया, सौ रुपए दस परसेंट की दर से एक सौ इक्कीस कितने में हुआ? फॉर्मूला पे तो आप लोग कर सकते हैं, बताइएगा आप सब स्टूडेंट, तो इसको भी आप चाहें तो फॉर्मूला पे कर सकते हैं। देखिएगा यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट आर दिया हुआ है फाइव परसेंट और यहाँ पे हम लोगों से टाइम पूछा है। टाइम क्या पूछा है? टाइम पूछा है, प्रिंसिपल दिया हुआ है कितना? आठ सौ रुपए, और यहाँ पे अमाउंट दिया हुआ है आठ सौ कितना हुआ है? बयासी, आठ सौ बयासी। तो अमाउंट बराबर क्या होता है? P into one plus R upon hundred का पावर टी। तो आप क्या कर सकते हैं, ये P है ना, तो अमाउंट अपान प्रिंसिपल बराबर one plus R upon hundred का पावर टी, आप ऐसे कर सकते हैं। कर सकते हैं कि नहीं? इतना तो कर सकते हैं। अमाउंट क्या है 800, ध्यान दीजिएगा, अमाउंट क्या है आठ सौ बयासी, आठ सौ बयासी, प्रिंसिपल क्या है 800 है, बराबर one plus R, R rate of interest five है, तो 100 एकम 100 और 5, 105 बटा का क्या होगा? 100 होगा। तो इसको हम डायरेक्ट कह सकते हैं 105 बटा का 100 का पावर टी। अगर हम इनको छोटा करें, ऊपर नीचे छोटा करना है, तो पांच दूना के दस और पांच एकम पांच, पांच दूना के दस, यानी कि इक्कीस बटा का बीस। इसे भी आप अगर छोटा करेंगे तो देखिएगा दो चौको आठ, दो चौको आठ, दो एकम दो, दो चौको आठ, यानी कि चार सौ इकतालीस बटा चार सौ। क्या हो रहा है? चार सौ इकतालीस बटा चार सौ। अब आप लोग थोड़ा सा समझेंगे, ये चार सौ इकतालीस किसका स्क्वायर है? 21 का। ये 400 किसका स्क्वायर है? 20 का। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, 21 बटा 20 का पावर टू बराबर 21 बटा 20 का पावर ये टी दिया हुआ है। तो टी यानी ध्यान दीजिएगा टाइम टी, हाँ अब घातों की तुलना करेंगे, पावर की तुलना करेंगे, तो टी बराबर क्या होगा? टू ईयर। टी बराबर क्या होगा? दो ईयर्स, मतलब टी बराबर जो समय होगा वो होगा दो साल। हाँ समय होगा वो क्या होगा? दो साल होगा। हाँ, अब चाहे तो आप इसको ओरल भी कर सकते हैं। आठ सौ रुपए आठ सौ बयासी हुआ है पांच परसेंट, तो आप देखिएगा क्या देख सोच सकते हैं, आठ सौ का पांच परसेंट निकालेंगे तो आठ सौ का पांच परसेंट क्या होगा? चालीस रुपए, ठीक है, चालीस रुपए होगा। यानी पहले वर्ष तो चालीस मिला, दूसरे वर्ष इस चालीस पे भी पांच परसेंट मिलेगा, यानी 40 तो दूसरे वर्ष मिलेगा, 40 40 80 होगा, लेकिन फिर क्या होगा, इस 40 पे भी 5% मिलेगा। तो ध्यान दीजिएगा, तो 40 का क्या करेंगे, 5% आप निकालेंगे तो आपको दिखने लगेगा यहां पे, ध्यान दीजिएगा, पांच दूना के 10 और दो दूना के 4, यानी क्या हो जाएगा दूसरे वर्ष 42, 40 और बयासी, 40 और 42 जोड़ेंगे तो 82 होगा। कितने साल में? दो साल में। बताइए क्या दिया है, ध्यान दीजिए। तो यहां पे आप ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक है, आप ऐसे भी कर सकते हैं, या आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, 800 गुने 105 बटा 100 गुने 105 बटा 100। तो आप देखेंगे ये दो बार करने पे क्या हो जाएगा, आठ सौ बयासी हो जाएगा।
हाँ दो बार करने में क्या होगा, आठ सौ बयासी हो जाएगा, ठीक है, बेसिक तरीका। अच्छा अब चलिए, अब ये वाला तरीका आप लोग सीखिए, पावर वाला जो अभी हम लोग कर रहे थे, ठीक है, ये आपका रहा मेथड वन, ठीक है। हाँ मेथड टू देखिएगा, मेथड टू में आप सब स्टूडेंट देखेंगे पांच परसेंट प्रतिवर्ष चक्रवृद्धि ब्याज है, तो पांच परसेंट का मतलब क्या, सौ से क्या होना, एक सौ पांच होना, यानी इसको हम कटा दे तो बीस से इक्कीस होना, क्या होना, बीस से इक्कीस होना, समझ रहे हैं, बीस से इक्कीस होना आप लोग समझिएगा। यहां पे आप लोग देखिए पांच से कटाए बीस पच्चीस सौ और इक्कीस पच्चीस एक सौ पांच, यानी कि बीस से अगर कोई इक्कीस हो रहा है राशि तो कितना बढ़ रहा है, पांच परसेंट बढ़ रहा है, ठीक है। अब देखिएगा ये बीस किसके बराबर है, ये बीस ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा भी आप लोगों को समझना है, यहां पे बहुत से स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, तो यहां पे गलती नहीं, आठ सौ और ये है क्या आठ सौ बयासी। तो आप देखेंगे कि बीस का कितना ही पावर करेंगे, ये आठ सौ ना स्क्वायर है ना आठ सौ बयासी स्क्वायर है ना क्यूब है, समझ रहे हैं आप सब स्टूडेंट, देखिएगा हाँ ये स्क्वायर और क्यूब नहीं है, तो आप क्या करेंगे, इसको देखिएगा, इसको आप थोड़ा सा छोटा करेंगे। छोटा करने का मतलब है आठ सौ को अगर हम दो से भाग कर रहे हैं तो ये चार सौ हो जाएगा, आठ सौ बयासी को कर रहे हैं तो ये चार सौ इकतालीस होगा। आपको ऐसे करना पड़ेगा अगर ये वाला मेथड लगाते हैं तो। अगर स्क्वायर नहीं है, क्यूब नहीं है, पावर में नहीं है, तो आप क्या करेंगे, ऐसे करेंगे, छोटा करेंगे तो ये चार सौ किसका स्क्वायर है, बीस का स्क्वायर है। ये चार सौ क्या है, बीस से कैसा है, स्क्वायर है, इक्कीस का स्क्वायर होता है। और पावर जो होता है वो क्या होता है, टाइम होता है, समय होता है। यानी इसका पावर अगर हम दो कर दे तो ये होगा, और ये जो दो है यानी कि जो ये दो है ये क्या है, पावर, ये टाइम है। तो आंसर हो जाएगा टी बराबर टू इयर्स, यानी जो समय होगा वो होगा दो साल। तो बताइए हाँ कितने वर्ष में आठ सौ रुपए आठ सौ बयासी होगा, तो दो वर्ष में। बताइए ये समझ में आया कि नहीं? यहां पे थोड़ा सा आप लोगों को समझना है, ये तो आप समझ ही रहे हैं, ये तो फॉर्मूला है, देखिएगा ये क्या है, ये फॉर्मूला है, ये क्या है, ये फॉर्मूला है, इस पे आप रख के निकाल सकते हैं, ठीक है। ये वाला तरीका क्या है, आसान है, ये वाला तरीका आप लोग लगाएंगे, ठीक है, ये वाला तरीका, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, question number eleven. Question number eleven यानी क्वेश्चन नंबर ग्यारह आप लोग देखिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिएगा, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और बहुत ही अच्छे तरीके से आप लोगों को देखना है और समझना है। कह रहा है यदि कोई धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज पर पांच वर्षों में दो गुना हो जाती है तो कितने वर्षों में वह आठ गुना हो जाएगी। हाँ देखिएगा, हाँ, इस क्वेश्चन को देखेंगे। अब देखिए सिंपल इंटरेस्ट में क्या होता है, प्रतिवर्ष पांच वर्ष में दो गुना हो रहा है, मतलब हम पहले क्या बताते थे, सौ रुपए दो सौ रुपए हो रहा है, पांच वर्ष में हो रहा है, यानी ब्याज उसमें क्या होता था देखिएगा, सिंपल इंटरेस्ट से रिलेट नहीं करना है आप लोगों को, बहुत से स्टूडेंट सिंपल इंटरेस्ट से रिलेट करेंगे। तो पांच वर्ष में ब्याज बढ़ा सौ रुपए, तो कितने वर्ष में आठ सौ होगा, सात सौ बढ़ेगा, ये सब नहीं करना है यहाँ पे, वो सिंपल इंटरेस्ट में होता था। इसमें क्या है, ब्याज पे भी ब्याज मिलता है, और साधारण ब्याज में क्या होता है, प्रतिवर्ष ब्याज समान होता है। तो इसमें आपको और आसान है करना, ठीक है। कुछ स्टूडेंट देख रहे हैं सिंपल इंटरेस्ट वाला फॉर्मूला लगा रहे हैं, ये सिंपल इंटरेस्ट नहीं है, ये चक्रवृद्धि ब्याज पर क्या हुआ है, पांच साल में, कितने साल में, ध्यान दीजिएगा, समझिएगा आप सब स्टूडेंट, पांच साल में बोल रहा है, पांच साल यानी पांच वर्ष लिख देते हैं, ठीक है। पांच वर्ष में, पांच वर्ष में क्या हुआ है, दो गुना हुआ है, पांच वर्ष में दो गुना हुआ है, कितने वर्ष में ये चार गुना होगा, ध्यान दीजिएगा, हाँ कितने वर्ष में यह आठ गुना होगा, आठ गुना की बात कह रहा है, ध्यान दीजिए, समझिएगा आप सब स्टूडेंट। अगर पांच वर्ष में, सिंपल भाषा में देखिएगा, पांच वर्ष में क्या हुआ, दो गुना हुआ, तो फिर अगले पांच वर्ष में क्या होगा, अब ये जो दो गुना है, अब ये क्या हो गया, प्रिंसिपल हो गया, फिर दो गुना हो जाएगा, मतलब चार गुना हो जाएगा, हाँ चार गुना हो जाएगा। फिर अगले पांच वर्ष में ये चार गुना क्या होगा, दो गुना होगा, तो मतलब आठ गुना हो जाएगा। तो टोटल वर्ष कितना लगा, पांच, पांच, दस और पांच पंद्रह, पंद्रह वर्ष में क्या हो रहा है, आठ गुना हो रहा है। आंसर होगा पंद्रह वर्ष, लेकिन आपको इतना नहीं करना है, आप देखिए कैसे करेंगे। पांच वर्ष में ध्यान दीजिएगा, पांच वर्ष में क्या हुआ है, दो गुना हुआ, यानी दो का पावर एक, ठीक है। कितने वर्ष में ये आठ गुना होगा, यानी इसको क्या करेंगे, दो के पावर में लिखना है। आठ को दो के पावर में लिखने का मतलब क्या होगा, दो का क्यूब। हाँ देखिए बेसिक तरीका सीखिए, पांच वर्ष में दो का पावर एक मानी दो गुना हुआ, कितने वर्ष में आठ गुना होगा, मतलब दो का पावर थ्री, यानी टू का पावर थ्री को बस अब पांच गुने तीन करेंगे तो आंसर हो जाएगा पांच गुने तीन मतलब पंद्रह वर्ष। आंसर होगा क्या, पंद्रह वर्ष। बस क्या करना है, वर्ष को ये जो पावर है इससे गुना कर देना है, आंसर हो जाएगा पंद्रह वर्ष। आंसर होगा क्या, पंद्रह वर्ष। आप लोगों का क्या आंसर आ रहा है बताएं आप सभी स्टूडेंट, आप लोगों का क्या आंसर आ रहा है, पंद्रह साल। वेरी गुड, बहुत अच्छे, जितने स्टूडेंट का पंद्रह साल आ रहा है, ठीक है। तो ये वाला मेथड लगाना है आप लोगों को, पांच वर्ष में दो गुना, तो कितने वर्ष में आठ गुना होगा, पंद्रह वर्ष, पांच तिहाई पंद्रह।
ठीक है, समझने के लिए हम ये अब बताए हैं ताकि आप लोग समझ सके। पाँच वर्ष में दो गुना, आप लोगों को बैंक में पता है कि सौ रुपए आप जमा करते हैं, पाँच वर्ष में दो सौ हो गया, ठीक है। अगर पाँच वर्ष में दो, अगले पाँच वर्ष में क्या होगा, ये दो सौ रुपए प्रिंसिपल हो गया, ये चार सौ हो जाएगा। इसी प्रकार से ये दो गुना हुआ है तो अगले पाँच वर्ष में ये चार गुना हो जाएगा। समझ रहे हैं, मतलब गुने दो करेंगे, फिर ये अगले पाँच वर्ष में क्या होगा, गुने दो होगा, मतलब आठ गुना हो जाएगा। समझ रहे हैं, तो टोटल वर्ष क्या लगा, पंद्रह वर्ष लगा। समझ में आया कि नहीं, समझ में आ गया, बताए। हाँ समझ में आप लोगों को आ गया है, ठीक है, एकदम सही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोगों के नाम, ठीक है, आप लोग करेंगे। क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह देखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं हमेशा एग्जाम में। एक धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज पर तीन वर्षों में तीन गुनी हो जाती है, तदनुसार वह अपनी मूल राशि की नौ गुनी कितने वर्षों में होगी? देखिए क्या हो रहा है, हाँ कंफ्यूजन कोई भी नहीं होना चाहिए। देखिए सिंपल इंटरेस्ट में क्या होता है, ब्याज प्रतिवर्ष समान मिलता है, तो हम क्या करते थे कि वर्ष से देख लेते थे कि एक वर्ष में कितना बढ़ रहा है उस टाइप से। लेकिन इसमें क्या होता है, ब्याज पे ब्याज होता है, ये और आसान है, ठीक है। हाँ तो यहाँ पे देखिए तीन वर्ष में तीन गुना हुआ है, ध्यान दीजिएगा, तीन वर्ष में क्या हुआ, तीन गुना, मतलब तीन का पावर एक, तो कितने वर्ष में ये क्या होगा बताइएगा, नौ गुना। नौ गुना का मतलब तीन का पावर दो, कुछ नहीं करना है, तीन का गुना, हाँ तीन का गुना पावर से करना है, यानी कि छह वर्ष। आंसर क्या होगा, छह वर्ष, तीन गुना के छह, आंसर हो जाएगा। यही क्या होगा, आंसर होगा। देखिए तीन वर्ष में क्या हुआ है, तीन गुना हुआ है, तीन वर्ष में क्या हुआ है, तीन गुना हुआ है, तो अगले तीन वर्ष में क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, पहले तीन वर्ष में तीन गुना, फिर इसका क्या होगा, तीन गुना तीन तिरीके नौ, यानी ये वर्ष क्या हुआ, तीन तीन छह वर्ष, तीन तीन छह वर्ष, यानी छह वर्ष में क्या हुआ, नौ गुना हुआ। समझ में आया? हाँ समझ में आया कि नहीं? बहुत अच्छे, वेरी गुड। जितने स्टूडेंट छह वर्ष आंसर दे रहे हैं, चलिए आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, एकदम सही है। बताइए समझ में आ रहा है कि नहीं? कहीं पे कोई दिक्कत है तो बताएँ आप लोग, कहीं पे किसी भी क्वेश्चन में दिक्कत है तो बताइए। इजी है कि नहीं? आसान है, कोई फॉर्मूला नहीं लगाना है, बस आप ऐसे ही करेंगे, तुरंत देखेंगे। यहाँ से डायरेक्ट क्या करना है, गुना कर लेना है, डायरेक्ट क्या करना है, गुना कर लेना है, तीन गुना के छह वर्ष, ठीक है। ये चीज समझिए आप लोग, ठीक है। देखिए तीन वर्ष में तीन गुना हो गया, फिर अगले तीन वर्ष में इसका तीन गुना होगा, यानी कि जो रुपए होगा अब वो प्रिंसिपल का काम करने लगता है। चक्रवृद्धि ब्याज में क्या होता है, ब्याज जुड़ता है ना, तो जो रुपए जुड़ जाता है ब्याज में, वो अगले वर्ष के रूप में वो जाने के बाद क्या होना है, प्रिंसिपल यानी मूलधन होता है, फिर उस पर ब्याज लगता है, ठीक है। और सिंपल इंटरेस्ट में क्या होता है, जो हाँ जो वास्तव में जो मूलधन होता है उसी पे प्रत्येक वर्ष उतना ब्याज लगेगा। ये चीज तो आप लोगों को समझाए हैं और आप लोग समझ रहे हैं। हाँ अभी हम आप लोगों को इसके पहले जो क्वेश्चन बता रहे थे, पावर, पावर जो होता है उसमें क्या होता है, वर्ष होता है।
तीन गुना का मतलब ध्यान दीजिए, तीन गुना का मतलब तीन गुने एक आप कर सकते हैं, एक का तीन हो गया। नौ गुना का मतलब तीन का पावर दो करेंगे तो तीन गुने तीन यानी नौ हो जाएगा। समझ रहे हैं कि नहीं आप लोग? उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे। ठीक है? हाँ समझिएगा। अगर एक कोई राशि है तो तीन गुना का मतलब तीन हो गई। चलिए कॉन्सेप्ट क्लियर है तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन आप लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये भी जो क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखेंगे, ध्यान से देखेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। देखिए क्वेश्चन है, यदि कोई राशि चार वर्षों में चक्रवृद्धि ब्याज पर तीन गुना हो जाती है तो उसी ब्याज दर पर वह राशि कितने वर्षों में सत्ताईस गुना होगी? कितने वर्ष में हो रहा है? चार वर्ष में। क्या हो रहा है? तीन गुना हो रहा है। तीन का पावर एक, ठीक है? तो कितने वर्ष में ये सत्ताईस गुना होगी? सत्ताईस गुना का मतलब तीन का पावर तीन। तीन का पावर तीन का मतलब क्या होता है? तीन गुने तीन गुने तीन, जितनी बार पावर है, तीन त्रिक नौ त्रि सत्ताईस, समझ रहे हैं ना? हाँ तो ये क्या होगा? सत्ताईस होगा। तीन का पावर तीन का मतलब सत्ताईस। तो आप अब डायरेक्ट आंसर दे सकते हैं। बताइए तो आप सभी स्टूडेंट, आप डायरेक्ट आंसर दीजिए फटाफट। इसके लिए पेन उठाने की कोई जरूरत नहीं है, बस इतना लिख दिए, उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। तो इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, चार गुने तीन करेंगे, आंसर आएगा बारह वर्ष। यही क्या होगा? आंसर होगा। यही क्या होगा? आंसर होगा। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ रहे होंगे, ठीक है? तीन का पावर तीन मतलब सत्ताईस, ये चीज समझ रहे होंगे, ठीक है? देखिए आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, देखिएगा आप सब स्टूडेंट देखिएगा, चार वर्ष में क्या हुआ है? तीन गुना हुआ है, तो अगले चार वर्ष में क्या होगा? इसका फिर तीन गुना होगा, यानी नौ गुना हो जाएगा। फिर अगले चार वर्ष में क्या होगा? इसका फिर तीन गुना होगा, तो ये सत्ताईस गुना हो जाएगा। तो ये चार चार आठ और चार बारह वर्ष, ठीक है, बारह वर्ष। हाँ आप ऐसे भी समझ सकते हैं, ऐसे भी समझ सकते हैं, तो ये इजी है, ठीक है। ये हम आप लोगों को समझाने के लिए लिख रहे हैं ताकि आप लोग समझ सके। समझ में आ रहा है कि नहीं? क्वेश्चन बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियर है कि नहीं? क्या चक्रवृद्धि ब्याज आसान है कि नहीं? आसान है, ठीक है। चक्रवृद्धि ब्याज आसान है, तुरंत आंसर आता है जब आप समझेंगे तब। इस इन सब प्रश्नों की प्रैक्टिस भी आपको करना पड़ेगा। चलिए ठीक है, आगे चले, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन देखेंगे क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह क्या है? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा अच्छे से आप लोग समझेंगे। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है प्रति वर्ष चक्रवृद्धि ब्याज की एक निश्चित दर पर उधार दी गई राशि दो वर्षों में चौदह सौ साठ रुपए और तीन वर्षों में सोलह सौ छह रुपए हो जाती है। ब्याज दर ज्ञात कीजिए, ब्याज दर ज्ञात कीजिए। चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है दोस्तों? जब ब्याज लग जाता है तो अगले वर्ष के लिए फिर अगले वर्ष ब्याज लगेगा, तो मूलधन का काम करने लगता है, ब्याज पे ब्याज लगता है। कहने का मतलब है जो ब्याज जुड़ गया तो फिर वो मूलधन हो जाता है, समझ रहे हैं ना? हाँ, अगर इतना समझ रहे हैं तो आपके लिए बहुत आसान है। चलिए आगे चले, देखिएगा इस क्वेश्चन में देखिए, अब कुछ नहीं करना है। दो वर्ष में, दो वर्ष में क्या हुआ है ध्यान दीजिएगा, चौदह सौ साठ, एक हजार चार सौ साठ।
अगले तीन वर्ष में, तीन वर्ष में क्या हो गया है, ध्यान दीजिएगा आप सब स्टूडेंट। हाँ अगले तीन वर्ष, ध्यान दीजिएगा आप सब स्टूडेंट, थोड़ा सा समझेंगे। हाँ यहाँ पे देखिएगा, हाँ और ध्यान, अगले तीन वर्ष नहीं है, दो वर्षों में 1460 और तीन वर्षों में, अगले तीन वर्ष बोलता तो दूसरा चीज होता, तीन वर्ष में क्या हो रहा है 1600, दो वर्ष में 1460, तीन वर्ष में 1606 रुपए, 1606 हो रहा है, ठीक है, 1606 हो रहा है। तो अब आप लोग देखेंगे, थोड़ा सा समझेंगे, यहाँ पे आप लोग समझेंगे तो समझ में आने लगेगा। दो से तीन हो रहा है, 1460 से 1606, यानी कि इधर बढ़ा कितना, 40 जुड़ेगा 1500 हो जाएगा, 140, 146। देखिए, और इधर हो रहा है एक, एक वर्ष में बढ़ा कितना है, ध्यान दीजिएगा, 146 रुपए। एक वर्ष में बढ़ा कितना है, एक वर्ष में बढ़ा कितना है, 146। अब देखिएगा 146 रुपए जो बढ़ा है वो किस पे बढ़ा है, ये जो दो वर्ष में हुआ है 1460, ध्यान दीजिएगा, तो ये 1460 क्या होगा, 1460 से 1606 हुआ है, मतलब 146 रुपए बढ़ा है। ध्यान दीजिएगा, हम लोगों को ब्याज दर, रेट ऑफ इंटरेस्ट बताना है, ज्यादा कुछ नहीं करना, थोड़ा सा समझना है। 1460 से 1600, यानी जो 1460 रहा वो क्या रहा, मूलधन रहा, और 146 रुपए क्या रहा, ब्याज रहा। यानी कहने का मतलब है 146 रुपए बढ़ा है, किस पे बढ़ा है, 1460 पे, गुने सौ प्रतिशत में बताना है तो आप देख लेंगे 146 1460 का कितना परसेंट है। बहुत अच्छे, वेरी गुड। 146 दाम में 1460, 10 दाम में 100, आंसर होगा 10%। जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा, जो आर होगा वो होगा 10%, और यही क्या होगा, आंसर होगा। चक्रवृद्धि ब्याज में क्या होता है, ये मूलधन हो गया ना कि दो वर्ष में इतना हो गया, तीन वर्ष में इतना हो गया, तो दो वर्ष में इतना हुआ तो तीसरे वर्ष में बढ़ा एक सौ छियालीस रुपए, तो इसी पे तो बढ़ा है, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट जो होगा वो क्या होगा, टेन परसेंट होगा। हाँ एकदम सही है, उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे आप लोग। देखिएगा इधर क्या हो रहा है, दो से तीन हो रहा है, और वर्ष में कितना, एक वर्ष, एक वर्ष में 146 बढ़ा है, किस पे बढ़ा है, 1460 पे, तो कितना परसेंट होगा 146 1460 का, 10%। बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ चलिए ठीक है, देखिए 146 कैसे आया आप लोग देखिए, 1460 से 1606 हुआ, तो 1606 हुआ मतलब बढ़ा कितना, 1606 में से 1460 घटाएंगे तो 6 में से 0 जा 6, 10 में से नहीं जाएगा हासिल लेंगे, 0 में से 6 नहीं जाएगा हासिल लेंगे, 10 में से 6 जा 4, और यहाँ 15 में से 14 जा 1, 146। समझ में आया, ये घटाए हैं, ठीक है। देखिएगा तीन वर्ष में से क्या किए हैं, तीन वर्ष में से दो वर्ष घटाए तो एक वर्ष है, 1606 में से 1460 घटाए एक सौ छियालीस आया, समझ तो गए होंगे। हाँ दोनों में डिफरेंस देखिए, ठीक है। हाँ एक वर्ष का इधर आ रहा है, इधर एक सौ छियालीस रुपए का आ रहा है, ठीक है। हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, question number, question number 15, question number 15 देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 15 हम आप लोगों को बता दें, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 15 है, यदि एक राशि चक्रवृद्धि ब्याज द्वारा चार वर्षों में दो रुपए और पांच वर्षों में चौबीस सौ नौ रुपए हो जाती है, जबकि ब्याज वार्षिक संयोजित होता है तो वार्षिक ब्याज दर, रेट ऑफ इंटरेस्ट इसमें भी बताना है। देखिएगा आप सभी स्टूडेंट इसका आंसर देंगे, ठीक है। चलिए चार वर्ष में क्या हुआ है इक्कीस सौ नब्बे, पांच वर्ष में क्या हुआ है, पांच वर्ष में क्या हुआ है चौबीस सौ नौ, चौबीस सौ नौ, ध्यान दीजिएगा आप सब स्टूडेंट, चौबीस सौ नौ। तो अब बता सकते हैं, देखिए चार से पांच हुआ या पांच में से चार घटाएंगे अंतर आएगा एक का। अब इधर आप लोग घटाएंगे, देखिएगा नब्बे दस सौ क्या हो जाएगा समझिएगा, तो ये हो जाएगा बाईस सौ, बाईस दो चौबीस यानी कि दो सौ उन्नीस, ठीक है। हाँ दो सौ उन्नीस रुपए बढ़ रहा है, ठीक है। हाँ बहुत अच्छे। तो 219 बढ़ा है किस पे, चार वर्ष में इक्कीस सौ नब्बे हुआ है तो ये प्रिंसिपल हो जाएगा। अब ये अमाउंट है पांचवें वर्ष का, समझिएगा, तो 219 रुपए बढ़ा है। कितना, 219 बढ़ा है, किस पे बढ़ा है, हम रेट ऑफ इंटरेस्ट बता रहे हैं, किस पे बढ़ा है बताइएगा, इक्कीस सौ नब्बे पे, इक्कीस सौ नब्बे और गुने सौ कर लेंगे परसेंट में आएगा, तो 219 से कम 219 यानी 219 दहा में इक्कीस सौ नब्बे हो जाएगा और ये 10 से डायरेक्ट कटेगा, दस दहा में सौ, तो आर बराबर क्या होगा टेन परसेंट। ये भी क्या होगा, हाँ ये भी क्या होगा टेन परसेंट, दस प्रतिशत होगा। बताए समझ में आया कि नहीं? और यही टेन परसेंट क्या होगा, आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे कि कैसे प्रश्नों को सॉल्व किया जाता है। एक बार इस सभी प्रश्नों को आप लोग नोट कर लीजिए, नोट जरूर किया करिए आप सभी स्टूडेंट, ठीक है। हाँ नोट जरूर करिए सभी प्रश्नों को, जितने भी क्वेश्चन कराए जा रहे हैं इन सभी प्रश्नों को आप लोग नोट जरूर किया करिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। उम्मीद करते हैं समझ गए हैं आप सभी स्टूडेंट, ठीक है। चलिए समझ में आ गया है, बहुत अच्छे, कोई फॉर्मूला नहीं लगाना है, डायरेक्ट आंसर देना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 16, क्वेश्चन नंबर 16 देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 16 हम आप लोगों को बता दें ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसको बहुत अच्छे तरीके से देखेंगे क्योंकि ऐसे क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन है किसी मूलधन पर यदि दो वर्षों का साधारण ब्याज चौदह सौ रुपए और चक्रवृद्धि ब्याज चौदह सौ उनचास रुपए है तो ब्याज की दर, तो ब्याज दर कितनी है? देखिएगा दो वर्षों का साधारण ब्याज दिया है और चक्रवृद्धि ब्याज दिया हुआ है, ठीक है, और बोल रहा है, पूछ क्या रहा है हम लोगों से, ब्याज दर पूछ रहा है, रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछ रहा है। देखिए थोड़ा सा समझना है, साधारण ब्याज में क्या होता है बताइए आप लोग, प्रतिवर्ष समान ब्याज मिलता है। चक्रवृद्धि ब्याज में क्या होता है, पहले वर्ष तो समान रहता है, दूसरे वर्ष क्या होता है उस ब्याज पे भी ब्याज मिलता है जितने परसेंट का हो, ठीक है, समझ रहे हैं। देखिए यहां पे साधारण ब्याज में क्या हुआ है चौदह सौ रुपए और चक्रवृद्धि ब्याज में चौदह सौ उनचास, और कितना वर्ष है, दो वर्ष की बात कह रहा है। ध्यान दीजिएगा यहां पे आप सभी स्टूडेंट समझेंगे, कुछ नहीं करना है। कितना रुपए है, चौदह सौ है, चौदह सौ है, समझिएगा आप सब स्टूडेंट थोड़ा सा समझेंगे, ज्यादा कुछ नहीं करना है।
चौदह सौ है, चौदह सौ अगर है तो यहाँ पे आप लोग देखिएगा साधारण वर्ष में, साधारण वर्ष की अगर हम बात करें, साधारण वर्ष की बात कर रहे हैं तो चौदह सौ है तो क्या हो जाएगा बताइएगा आप सभी स्टूडेंट। चौदह सौ है समझिएगा, तो पहले वर्ष क्या होगा सात सौ, दूसरे वर्ष भी क्या होगा सात सौ, सात सौ सात सौ होगा। और सिंपल इंटरेस्ट में क्या है चौदह सौ, हाँ देखिए ये एस आई है सिंपल इंटरेस्ट, ये सी आई है Compound Interest. तो इसमें क्या होगा, पहले वर्ष जैसे इसमें पहले वर्ष सात सौ मिला है तो इसमें भी सात सौ ही मिलेगा। दूसरे वर्ष क्या होगा, दूसरे वर्ष इसमें क्या होगा बताइएगा, चौदह सौ उनचास में से सात सौ घटाएँगे तो दूसरे वर्ष होगा सात सौ उनचास। पहले वर्ष तो समान रहेगा, देखिएगा ये पहला साल है और ये सेकेंड ईयर है, दूसरा है, ये पहला साल है, ये सेकेंड है। थोड़ा सा समझेंगे, अभी समझेंगे तो आप लोगों को समझ में आने लगेगा, ठीक है। तो इसमें बढ़ा कितना है दूसरे साल, उनचास रुपए बढ़ रहा है ना, सात सौ पे, ये तो इसका ध्यान दीजिएगा, ब्याज पे ही तो ब्याज मिला है, तो ब्याज पे कितना ब्याज, उनचास रुपए बढ़ा है। यहाँ पे देखिए कितना बढ़ा है, फोर्टी नाइन, कितना बढ़ा है फोर्टी नाइन, उनचास रुपए। देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालना है, उनचास रुपए बढ़ा है, किस पे बढ़ा है, सात सौ पे बढ़ा है, और गुने क्या करेंगे सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, सात सत्ते उनचास, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा सेवन परसेंट। बताइए समझ में आया कि नहीं? देखिए सिंपल इंटरेस्ट में क्या होता है, ब्याज प्रतिवर्ष समान होगा, यानी चौदह सौ है तो दो भाग में करिए सात सात सौ। चक्रवृद्धि ब्याज में क्या होगा, पहले वर्ष जैसे इसमें सिंपल इंटरेस्ट मिला है सात सौ तो इसमें भी सात सौ मिलेगा। दूसरे वर्ष क्या होगा, ब्याज पे ब्याज मिला है, यानी कि सात सौ और सात सौ उनचास जोड़े हैं, सात सौ सात सौ उनचास तो चौदह सौ उनचास हुआ है ना, यानी उनचास रुपए ज्यादा मिला है। किस पे मिला है, सात सौ पे मिला है, तो कितना परसेंट है, सेवन परसेंट है। डायरेक्ट बता सकते हैं जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा होगा सेवन परसेंट, और यही क्या होगा, आंसर होगा, यही क्या होगा, आंसर होगा। एक बार कमेंट करके बताइए तो समझ में आ रहा है कि नहीं, या कहीं पे कोई दिक्कत है, वहीं पे कोई दिक्कत हो तो बताएँ। हाँ कहीं पे कोई दिक्कत है तो बताइए, फिर से समझाएँगे, लेकिन आप लोगों को समझना है, ठीक है। बस आप लोग ये समझिएगा कि चौदह सौ रुपए है, सात सौ रुपए होगा, इतना आपको करने की जरूरत नहीं है। दूसरे वर्ष भी सात सौ होगा। चक्रवृद्धि ब्याज में क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, बस आप लोगों को यही करना है। ये जो प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल नहीं, ध्यान दीजिएगा, साधारण ब्याज चौदह सौ है, चौदह सौ है तो पहले वर्ष सात सौ, क्योंकि दो वर्ष की बात कर रहे हैं, दूसरे वर्ष भी सात सौ। इसमें क्या हुआ, Compound Interest में क्या होगा, पहले वर्ष सात सौ, दूसरे वर्ष क्या होगा, सात सौ उनचास होगा, तभी ये जुड़ के क्या होगा, चौदह सौ उनचास, यानी बढ़ा कितना है, ध्यान दीजिएगा, बढ़ा कितना है, उनचास रुपए बढ़ रहा है, किस पे बढ़ रहा है, सात सौ पे बढ़ रहा है। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट are निकालने के लिए आप क्या करेंगे, सात, देखिएगा कितना बढ़ा है, उनचास रुपए बढ़ा है, किस पे बढ़ा है, सात सौ पे बढ़ा है, और गुने सौ कर देंगे, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, सात सत्तर उनचास, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा, सेवन परसेंट, डायरेक्ट आंसर आएगा, ठीक है।
हाँ इतना आप लोगों को समझाने के लिए लिख रहे हैं, बस आपको इतना ही करना है। यही चीज हम समझाने के लिए थोड़ा सा एक्सप्लेन किए हैं ताकि आप लोग अच्छे से समझ सके कि सिंपल इंटरेस्ट में क्या होता है, compound interest में क्या होता है। Compound interest में जो ब्याज है उस पर भी ब्याज मिला है, तो ये उनचास रुपए बढ़ गया है, तो उनचास किस पे बढ़ा है, सात सौ पे बढ़ा है, तो कितना परसेंट है उनचास दोस्तों, हाँ सात सौ का सेवन परसेंट है। बहुत अच्छे, वेरी गुड। अब देखिए यहाँ पे अगर आप लोगों से, अगर देखिएगा ये तो समझ चुके हैं आप लोग, ये देखिए अगर इस क्वेश्चन में एक बात और पूछ ले, ठीक है, अगर आप लोगों से पूछ ले प्रिंसिपल क्या होगा, प्रिंसिपल क्या होगा, प्रिंसिपल, प्रिंसिपल मतलब बताइएगा आप सब स्टूडेंट, प्रिंसिपल ध्यान दीजिएगा, हाँ प्रिंसिपल क्या होगा ये पूछे तो देखिएगा सात परसेंट किसके बराबर है बताइएगा आप सब स्टूडेंट, हाँ सात परसेंट किसके बराबर है, सात सौ के, ठीक है, हाँ सात परसेंट, क्योंकि सात परसेंट ही बढ़ रहा है, ध्यान दीजिए, तो सात परसेंट बराबर क्या है, सात परसेंट बराबर क्या है समझिएगा सात सौ, ठीक है, हाँ तो हंड्रेड परसेंट, तो हंड्रेड परसेंट क्या होगा प्रिंसिपल, यानी कि सात सौ बटा का सात और गुने क्या होगा सौ, ठीक है, तो सात से आप कटाएंगे एक बार में सौ गुने सौ दस हजार। प्रिंसिपल पूछे तो ये हंड्रेड परसेंट क्या होता है, प्रिंसिपल होता है। एक बार देखिए तो आप लोग समझ में आ रहा है कि नहीं, जल्दी से कमेंट करके आप लोग बताएं। हाँ देखिए ब्याज ही तो है, ब्याज ही तो है, यानी सेवन परसेंट की ही तो दर से बढ़ रहा है। देखिएगा सेवन परसेंट की दर से ही तो बढ़ रहा है। हम लोग रेट ऑफ इंटरेस्ट are निकाल लिए, सात परसेंट की दर से बढ़ रहा है। सात परसेंट की अगर दर से बढ़ रहा है तो ये दो वर्ष का ब्याज है, तो एक वर्ष में अगर सात सौ बढ़ा है तो सेवन परसेंट बराबर सात सौ, तो हंड्रेड परसेंट प्रिंसिपल दस हजार हो जाएगा। प्रिंसिपल पूछे, मूलधन पूछे तो भी आप बता सकते हैं, लेकिन आपसे ये चीज नहीं पूछा है, ये चीज हम बता दिए हैं कि आगे कहीं क्वेश्चन में पूछे तो आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिएगा। ये क्या है दोस्तों, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप सभी स्टूडेंट सॉल्व करेंगे, ठीक है। दो वर्षों के लिए एक निश्चित राशि पर साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज क्रमशः चौरासी सौ और छियासी सौ बावन है रुपए है, ब्याज दर ज्ञात करिए, ठीक है। बताए, देखिए इसमें आप लोगों को कुछ नहीं करना है, ज्यादा नहीं करना है। देखिएगा चौरासी सौ रुपए है, ध्यान दीजिए चौरासी सौ रुपए है, देखिएगा सिंपल इंटरेस्ट पे है, साधारण ब्याज पे है, तो दो वर्ष का है, दो वर्ष का है, ध्यान दीजिएगा ये क्या है, दो वर्ष का है, तो चौरासी सौ को आधा आधा करेंगे तो क्या होगा बयालीस सौ और ये होगा बयालीस सौ, ठीक है, समझ में आ रहा है। देखिएगा ये क्या है, पहला साल है, ध्यान दीजिए, और ये दूसरा साल। सिंपल इंटरेस्ट है तो बराबर बराबर बढ़ेगा। अगर ये compound interest है, चक्रवृद्धि ब्याज पे है, कितना है छियासी सौ बावन, छियासी सौ बावन है, तो पहले वर्ष क्या होगा बताइएगा आप सब स्टूडेंट, पहले वर्ष जैसे सिंपल इंटरेस्ट बढ़ा है उतना ही बढ़ेगा, बयालीस सौ बढ़ेगा, ठीक है। उसके बाद से क्या होगा, बयालीस सौ इसमें से घटा लेंगे, देख लेंगे, तो कुछ नहीं करना है, छियासी सौ बावन में आप बयालीस सौ घटाएंगे, कितना बयालीस सौ, तो दो ये पांच और ये चार और ये चार, चौवालीस सौ बावन। ये क्या होगा? चौवालीस सौ बावन, चौवालीस सौ बावन हो जाएगा। यानी अब देखिएगा बयालीस सौ से ये दूसरे वर्ष जो बढ़ा है वही रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा। कितना बढ़ा है? चौवालीस सौ बावन हुआ है बयालीस सौ से, यानी बढ़ा कितना है ये? ये पहला साल है और ये सेकेंड ईयर है, दूसरा साल है, तो ये यहां से कितना बढ़ा है देखिएगा, दो सौ बावन बढ़ा है। कितना बढ़ा है? 252, दो सौ बावन बढ़ा है। कितना बढ़ा है? दो सौ बावन। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको बताना है, तो 252, दो सौ बावन बढ़ा है, किस पे बढ़ा है? बयालीस सौ पे बढ़ा है, और गुने क्या करेंगे? 100। छोटा आप कटा सकते हैं, डायरेक्ट भी कटा सकते हैं, नहीं कटाना है तो देखिए दो जीरो से दो जीरो कैंसिल करेंगे, सात छह के बयालीस, उसके बाद से सात त्रि के इक्कीस और चार बयालीस, सात छह के बयालीस और छह से कटेगा छह छह के छत्तीस, ठीक है। आर बराबर क्या होगा? Six percent. Rate of interest क्या होगा? छह परसेंट, और यही क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा।
सरकारी नौकरी चाहे कोई भी हो, उसमें 100% सफलता के लिए आज ही Download करें SSC maker app. SSC maker app download करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करें।
नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट? चक्रवृद्धि ब्याज यानी compound interest में दोस्तों हम आप लोगों को पहले तीन क्लास करा चुके हैं और ये क्लास नंबर फोर है, यानी कि class number one, class number two और क्लास नंबर थ्री आपका पहले चल चुका है और उसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आप लोगों को करा रहे थे। तो आज की क्लास में हम आगे कंटिन्यू करेंगे क्लास नंबर थ्री के आगे क्लास नंबर फोर में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एटीन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर अठारह, क्वेश्चन नंबर अठारह, क्वेश्चन नंबर हम आप लोगों को बताना चाहेंगे एक से लेके क्वेश्चन नंबर एक से लेके सत्रह तक, एक से लेके क्वेश्चन नंबर सत्रह तक पिछले पार्ट में हम करा चुके हैं और आज हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर अठारह। क्वेश्चन नंबर अठारह से आगे चलेंगे, देखिएगा क्वेश्चन नंबर अठारह जो है काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखेंगे और आप सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करेंगे और नोट भी आप लोग करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 18 हम आप लोगों को बता दें, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है और ऐसे प्रश्न हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन पहले ध्यान से पढ़ेंगे। क्वेश्चन है 6250 रुपए पर 8% वार्षिक दर से दो वर्षों के चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर क्या होगा। देखिए क्वेश्चन आप कभी भी सॉल्व करिए तो क्वेश्चन को पढ़िए और समझने का आप लोग प्रयास करिए, ठीक है। क्वेश्चन को क्या करेंगे, पढ़ेंगे, समझेंगे और देखेंगे कि किस टाइप का क्वेश्चन है, इसके लिए कौन सा तरीका आप लगा सकते हैं। जैसे ये क्वेश्चन है 6250 रुपए है, 8% वार्षिक दर है, जो ब्याज की दर है, जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो 8% है और यहाँ टाइम दिया है टू इयर्स, यानी दो वर्ष का समय दिया है। और चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का क्या बोल रहा है, अंतर पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है? चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर। तो देखिए जब कभी भी आप लोगों से चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के अंतर संबंधित क्वेश्चन पूछे और उसमें दिया हो दो वर्ष तीन वर्ष, तो इनके लिए एक फॉर्मूला होता है। दो वर्ष के लिए अलग फॉर्मूला होता है, तीन वर्ष के लिए अलग फॉर्मूला होता है। जब कभी भी आप लोगों से दो वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के अंतर संबंधित क्वेश्चन आए तो आप फॉर्मूला यूज़ करेंगे डी बराबर, डी मतलब डिफरेंस यानी कि अंतर बराबर, पी मतलब प्रिंसिपल, आर मतलब rate of rate of interest, P R square upon hundred का स्क्वायर। अभी हम आप लोगों को समझाते हैं, ध्यान दीजिए। जो डी है वो है डिफरेंस मतलब अंतर, पी प्रिंसिपल यानी कि मूलधन, आर रेट ऑफ़ इंटरेस्ट यानी ब्याज की दर, हंड्रेड का स्क्वायर मतलब सौ का स्क्वायर मतलब सौ गुने सौ, दस हज़ार कर लेंगे, ठीक है। अब देखिए अंतर इसमें दिया हुआ है, ध्यान दीजिए क्या अंतर इसमें पूछ रहा है, यहाँ पे प्रिंसिपल दिया हुआ है। देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, हम लोगों से क्या पूछा है, डी पूछा है, अंतर पूछा है। यहाँ पे देखिए प्रिंसिपल कितना दिया हुआ है, 6250, रेट ऑफ़ इंटरेस्ट देखिएगा कितना है, 8%, और टाइम टू इयर्स के लिए ही ये फॉर्मूला यूज़ किया जाता है, दो वर्ष के लिए ये फॉर्मूला यूज़ किया जाता है, आप लोग देखिएगा। और उसके बाद से हम लोगों से पूछा है डी डिफरेंस यानी कि अंतर पूछा है, और टाइम दोस्तों दिया हुआ है टू इयर्स, टू इयर्स के लिए ये फॉर्मूला यूज़ किया जाता है। कुछ नहीं करना है, डी बराबर प्रिंसिपल कितना है 6250, हाँ इंटू are आठ परसेंट है तो आठ का स्क्वायर होगा, क्योंकि फॉर्मूले में आर स्क्वायर है, समझना है। तो आठ का स्क्वायर आठ गुने आठ, आठ ही टाइम चौसठ कर लेंगे, बटा का सौ का स्क्वायर, सौ का स्क्वायर मतलब सौ गुने सौ कर लेंगे, या आप कर सकते हैं दस हजार, ठीक है, दस हजार कर लीजिए या सौ गुने सौ भी लिख सकते हैं। हाँ बस इसी को कटा लेंगे, आंसर आएगा। अच्छा कुछ स्टूडेंट का आंसर आ भी रहा है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। देखिए कुछ ज्यादा इसमें करने की जरूरत नहीं है, 25 25 हम 625, ध्यान दीजिएगा 25 से 25 बार में कटेगा 625 और ये जीरो। अब देखिए 25 चौको 100, ये हो गया आपका 400, ठीक। उसके बाद से जीरो से जीरो कैंसिल, आठ ही ढाई चौसठ, आठ पच्चे चालीस और पांच पच्चे पच्चीस और पांच बट्टे चालीस, ये डी बराबर, तो डी बराबर क्या हो गया चालीस रुपए। जो इनका अंतर होगा, जो डिफरेंस होगा वो चालीस होगा। चालीस कितने स्टूडेंट का आंसर आ रहा है? आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। चलिए बताइए समझ में आया कि नहीं? बहुत अच्छे, वेरी गुड, एकदम सही। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ रहे होंगे कि कैसे ये सॉल्व हुआ है। बस आप लोगों को ये फॉर्मूला याद रखना है। फॉर्मूला क्या है? डी बराबर P R square upon hundred का स्क्वायर। ये डी मतलब डिफरेंस, अंतर पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है? अंतर पूछ रहा है दो वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का, जब कभी भी। और ये फॉर्मूला ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट लिख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ये। दो वर्ष के कभी भी चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के अंतर संबंधित क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए तो आप ये वाला फॉर्मूला लगाएँगे और तुरंत आंसर देंगे। चले नेक्स्ट क्वेश्चन देखें।
चले, अगला क्वेश्चन आप लोग देखेंगे, क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर 19 देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 19 भी इंपॉर्टेंट है, इसका आंसर आप लोग देंगे, हम देखना चाहते हैं कितने स्टूडेंट आंसर देते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है, किसी धनराशि पर 20 परसेंट वार्षिक दर पर दो वर्षों के साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर 48 रुपए है, तदनुसार वह धनराशि कितनी है? धनराशि पूछ रहा है यानी प्रिंसिपल पूछ रहा है। यहाँ पे दिया है रेट ऑफ़ इंटरेस्ट 20 परसेंट है और दो वर्ष का क्या है, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर भी दिया हुआ है अड़तालीस रुपए। तो यहाँ पे हम आप लोगों के सामने लिख देते हैं, ध्यान दीजिएगा, रेट ऑफ़ इंटरेस्ट आर दिया हुआ है 20 परसेंट, उसके बाद से टाइम दिया हुआ है टू वर्ष, यानी टू इयर्स कहने का मतलब है दो वर्ष के साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर संबंधित प्रश्न है, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोगों के पास दोस्तों डी डिफरेंस यानी अंतर भी दिया हुआ है अड़तालीस रुपए का और धनराशि यानी कि प्रिंसिपल पूछ रहा है क्या होगा, तो फॉर्मूला यूज़ करेंगे क्या, डी बराबर P R square upon hundred का स्क्वायर, यही फॉर्मूला यूज़ करेंगे और आंसर देंगे। चलिए आंसर दीजिए तो, तो देखिए डिफरेंस कितना है, डी 48 है, 48 यहाँ पे दिया हुआ है। प्रिंसिपल हम लोगों को बताना है पी, रेट ऑफ़ इंटरेस्ट क्या है 20 परसेंट, बीस का स्क्वायर करेंगे तो 20 गुने 20 क्या होगा 400 हो जाएगा, और बटा का 100 का स्क्वायर करेंगे तो 100 गुने 100 लिख लीजिए या 10,000 लिख लीजिए, ठीक है। समझ रहे होंगे आप सब स्टूडेंट। अब इसमें कुछ नहीं करना है, देखिए दो जीरो है, दो जीरो है, कटा लीजिए, चार से आप इसको कटाएँगे, चार से, ध्यान दीजिएगा, चार एकम चार, चार दूना के आठ, बारह चौक अड़तालीस, पी बराबर ये सौ गुने बारह करेंगे तो बारह सौ होगा, यानी जो प्रिंसिपल होगा वो क्या होगा बारह सौ रुपए, और यही क्या होगा आंसर होगा। हाँ आंसर क्या होगा बारह सौ। बहुत अच्छे, वेरी गुड, एकदम सही है आप सभी स्टूडेंट, जितने स्टूडेंट 1200 आंसर दे रहे हैं, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, एकदम सही है। उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे। हाँ पहले क्वेश्चन में डिफरेंस डी पूछा था, इस वाले क्वेश्चन में क्या प्रिंसिपल पूछा है, ठीक है। हाँ कुछ भी पूछे आप निकाल सकते हैं, और ये जो फॉर्मूला है हम आप लोगों को बताना चाहेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इसे आप लोग याद रखिएगा। हाँ डी बराबर P R square upon hundred का स्क्वायर, फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है। कभी भी दो वर्ष के साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के अंतर संबंधित क्वेश्चन आए तो फॉर्मूला आप ये लगाएँगे। उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत अच्छे से समझ रहे होंगे और नोट भी आप लोग जरूर कर रहे होंगे, नोट जरूर करिए, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 20 आप लोग सॉल्व करेंगे। 20 क्वेश्चन नंबर 20 देखिएगा, ये भी क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से आप लोग देखेंगे, सॉल्व करेंगे। देखिएगा क्वेश्चन है, पंद्रह हजार रुपए की राशि पर दो वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बीच छियानवे रुपए का अंतर है, वार्षिक ब्याज की दर कितनी होगी? रेट ऑफ इंटरेस्ट फॉर्मूला वही लगाना है, पहले वाले में डिफरेंस निकाले, दूसरे वाले में प्रिंसिपल, इसमें आपको बताना है rate of interest. R, R square नहीं, आर की वैल्यू बताना है, ठीक है। हाँ तो देखिए क्या क्या दिया हुआ है, हम लिख देते हैं। रुपए यानी कि प्रिंसिपल दिया हुआ है पंद्रह हजार रुपए, टाइम दो वर्ष है, टी बराबर टू इयर्स है, टाइम का इसमें कोई लेना देना नहीं है, दो वर्ष के लिए फॉर्मूला यूज करना है, ठीक है। हाँ दो वर्ष के लिए जो फॉर्मूला है वही लगाना है, ठीक है। तो टाइम टू इयर्स है और ध्यान दीजिएगा छियानवे रुपए का अंतर है, डिफरेंस कितना है ध्यान दीजिएगा छियानवे रुपए, नाइन्टी सिक्स है। रेट ऑफ इंटरेस्ट आप लोगों को बताना है। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड, शानदार, बहुत अच्छे। हाँ सभी स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं, यानी अब आप लोग समझ चुके हैं दो वर्ष के अंतर संबंधित प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के अंतर संबंधित प्रश्न कभी भी आए दो वर्ष के लिए तो फॉर्मूला लगाएँगे डी बराबर P R square upon hundred का स्क्वायर, ये फॉर्मूला आप लगाएँगे। देखिए डिफरेंस 96 है, ध्यान दीजिएगा, प्रिंसिपल कितना दिया हुआ है पंद्रह हजार दिया हुआ है, rate of interest R square, rate of, हाँ ब्याज की दर बताना है आर, आर स्क्वायर नहीं बताना है आपको, आर बताना है, ठीक है। हाँ और बटा क्या होगा, सौ का स्क्वायर करेंगे तो सौ गुने सौ यानी कि दस हजार कर लीजिए। आंसर आप लोग आप दे सकते हैं। देखिए कुछ नहीं करना है, यहाँ पे देखिए आप सब स्टूडेंट समझेंगे, यहाँ पे one two three, one two three, तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा। अब इसे कटा सकते हैं आप, पांच तिहाई पंद्रह, पांच दूना के दस, ठीक है। अब ये तीन से आप इसको कटा सकते हैं, तीन तिरी के नौ, तीन दूना के छह और दो गुने बत्तीस करेंगे तो चौसठ हो जाएगा। आर स्क्वायर बराबर क्या होगा, सिक्सटी फोर, तो आर स्क्वायर बराबर क्या होगा, चौसठ होगा। तो आर बराबर क्या होगा, अंडर रूट सिक्सटी फोर, यानी आप बोल सकते हैं ये जो चौसठ है किसका स्क्वायर है, आठ का स्क्वायर है, तो आप डायरेक्ट बोल सकते हैं आर बराबर आठ। हाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा, आठ परसेंट, ये हो जाएगा परसेंट में, ठीक है। और यही क्या होगा, आंसर होगा। आप लोगों का क्या रहा है, एट परसेंट, वेरी गुड, बहुत अच्छे। उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे प्रश्न को कैसे सॉल्व किया जा रहा है, एकदम सही है। जितने स्टूडेंट आठ परसेंट आंसर दे रहे हैं, बहुत अच्छे, वेरी गुड। तो ये जो फॉर्मूला है फिर से बताते हैं, ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, याद रखिएगा। कभी भी दो वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बीच अंतर संबंधित क्वेश्चन आए तो फॉर्मूला क्या लगाएँगे, डी बराबर P R square upon hundred का स्क्वायर, ठीक है। हाँ अब बस फॉर्मूला लगाएँगे तुरंत आंसर आएगा। ये सब तो बस आपको समझने के लिए लिख रहे हैं, हाँ, ताकि आप लोगों के लिए आसान हो जाए वैल्यू रखना। टाइम, टाइम क्या है, टू इयर्स है, तो वो ये फॉर्मूला लगेगा। चले एकदम सही है, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, समझ में आ रहे हैं आप सभी स्टूडेंट को। हाँ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग देखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर हाँ क्वेश्चन नंबर देखिएगा 21, क्वेश्चन नंबर 21, 21 हम आप लोगों को बता दें, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, उससे भी इंपॉर्टेंट है। देखिएगा, चार हजार रुपए के मूलधन पर तीस प्रतिशत की वार्षिक दर से तीन वर्षों के, ध्यान दीजिएगा, तीन वर्षों के चक्रवृद्धि ब्याज वार्षिक संयोजन तथा साधारण ब्याज के मध्य अंतर रुपए में क्या होगा। हाँ, वार्षिक संयोजन मतलब प्रतिवर्ष, ठीक है। क्या पूछा है थोड़ा सा ध्यान देंगे, फॉर्मूला वो नहीं लगेगा, फॉर्मूला इसमें अलग लगेगा। यहां पे तीन वर्षों के चक्रवृद्धि ब्याज तथा साधारण ब्याज के मध्य अंतर संबंधित क्वेश्चन है। तो तीन वर्ष के, ध्यान दीजिए आप सभी स्टूडेंट, कभी भी आप लोगों से तीन वर्षों के चक्रवृद्धि और साधारण ब्याज के अंतर संबंधित क्वेश्चन आए तो आप फॉर्मूला क्या लगाएंगे, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, डी बराबर पी आर स्क्वायर, ध्यान दीजिए डी बराबर P R square upon hundred का स्क्वायर। ये क्या है, दो वर्ष के लिए है, ये तो आप सबको याद है। गुने क्या जोड़ेंगे, तीन सौ प्लस are upon hundred, ये फॉर्मूला होता है तीन वर्ष के लिए। और ये फॉर्मूला क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हाँ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए तीन वर्ष के, समझिएगा आप सब स्टूडेंट, हाँ देखिए तीन वर्ष के साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के अंतर संबंधित कभी भी प्रश्न आएगा आपके एग्जाम में तो आप फॉर्मूला याद रखेंगे, डी बराबर P R square upon hundred का स्क्वायर इंटू तीन सौ प्लस are upon hundred, ये फॉर्मूला है। अब इस फॉर्मूले पे आप लोग लगाएंगे तुरंत आंसर आएगा। देखिए अब कुछ नहीं करना है, यहां पे देखिए कि दिया क्या हुआ है, प्रिंसिपल दिया हुआ है चार हजार रुपए, रेट ऑफ इंटरेस्ट आर दिया हुआ है थर्टी परसेंट, समय यानी टाइम दिया हुआ है तीन वर्ष, तीन वर्ष के अंतर संबंधित प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए फॉर्मूला है, ठीक है। अब देखिए साधारण ब्याज तथा चक्रवृद्धि ब्याज, ध्यान दीजिए चक्रवृद्धि और साधारण ब्याज के अंतर संबंधित प्रश्न है और ये डी डिफरेंस पूछ रहा है क्या होगा, तो ध्यान दीजिए डिफरेंस यानी डी बराबर प्रिंसिपल क्या है चार हजार रुपए है, कितना है चार हजार रुपए है, इनटू रेट ऑफ इंटरेस्ट तीस है तो आर स्क्वायर है तो तीस का स्क्वायर क्या होगा नौ सौ बटा में सौ गुने सौ दस हजार हो जाएगा, या सौ गुने सौ कर सकते हैं, सौ का स्क्वायर है ना, तो इसे दस हजार लिख लीजिए। फिर गुने तीन सौ प्लस आर, तीन सौ प्लस आर का मतलब तीन सौ में आर जोड़ेंगे, आर मतलब है थर्टी परसेंट, यानी आर की जगह तीस करेंगे, तीन सौ में तीस जोड़ेंगे तो डायरेक्ट हम इसको लिख सकते हैं क्या तीन सौ तीस और बटा का क्या होगा सौ, बटा का क्या होगा सौ। इसी को सॉल्व करेंगे आंसर आएगा।
चलिए आंसर आ रहा है आप लोगों का, बहुत अच्छे। देखिए कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, बहुत अच्छे, वेरी गुड, एकदम सही। देखिए कुछ नहीं करना है, ये देखिए एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, ये वाला जीरो से ये वाला जीरो, एक जीरो से ये जीरो, ये जीरो से ये वाला, इससे ये और इससे ये, तो डी बराबर आया क्या हम लोगों के पास, चार गुने नौ करेंगे तो क्या होगा, चार नवा छत्तीस गुने तैतीस, ठीक है। हाँ ध्यान दीजिए, तो आप गुना कर सकते हैं डायरेक्ट, डी बराबर छत्तीस तिहाई एक सौ आठ का, एक सौ आठ का आठ, ठीक है, हासिल क्या होगा दस, छत्तीस तिहाई एक सौ आठ, एक सौ आठ, हाँ ध्यान दीजिएगा यहां पे देखना है आप लोग सभी स्टूडेंट, 108 और 10 जोड़ेंगे तो 118, हाँ 118, छत्तीस तिहाई एक सौ आठ का आठ हासिल दस, छत्तीस तिहाई फिर से एक सौ आठ और दस एक सौ अठारह, यानी ग्यारह सौ अट्ठासी होगा, एक हजार एक सौ अट्ठासी ये आंसर होगा। आप लोगों का क्या आंसर आ रहा है बताएं तो आप सभी स्टूडेंट। हाँ डबल वन डबल एट, हाँ बहुत अच्छे, वेरी गुड, एकदम सही है जितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं। हाँ आंसर होगा डिफरेंस जो अंतर होगा एक हजार एक सौ, एक हजार एक सौ अट्ठासी, ग्यारह सौ अट्ठासी, बहुत अच्छे, एकदम सही है जितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं। बताइए समझ में आया कि नहीं? और ये फॉर्मूला आप लोग याद रखेंगे, याद रख कर लेना है। दो फॉर्मूले हैं, एक तो d बराबर P R square upon hundred का स्क्वायर दो वर्ष के लिए, तीसरा वर्ष जो जुड़े गुने 300 प्लस are upon hundred कर देंगे। ये 330 कैसे हुआ समझ में आया? 300 आर की जगह 30 जोड़े तो 330 बटा सौ, सारे जीरो कट गया है, चार गुने नौ गुने तैतीस, तो चार नौ छत्तीस गुने तैतीस, छत्तीस तिहाई एक सौ आठ के आठ हासिल दस, और छत्तीस तिहाई एक सौ आठ और दस जोड़ेंगे तो एक सौ अठारह, ठीक है, यानी कि ग्यारह सौ अट्ठासी। वेरी गुड। हाँ साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर बहुत अच्छे। हाँ फॉर्मूला याद रखिए, बिना फॉर्मूले के अभी इसको नहीं सॉल्व करना है, ठीक है। फॉर्मूला आसान है, इसे आप सॉल्व करिए, ठीक है। और भी इसको सॉल्व करने के लिए तरीके हैं, लेकिन वो उसमें कंफ्यूजन आपको होगा, ठीक है। तो आप लोग फॉर्मूला याद रखेंगे। हाँ ज्यादा फॉर्मूला नहीं याद करना है, दो ही फॉर्मूला है, और ये इसमें इसको याद भी नहीं करना। जब इसमें प्रैक्टिस कर लेंगे इन सब प्रश्नों को तो अपने आप याद हो जाएगा। डी बराबर P R square upon hundred का स्क्वायर दो वर्ष के लिए, तीन वर्ष के लिए बोले तो गुने तीन सौ प्लस are upon hundred, बस यही करना है, ठीक है, एकदम सही है। उम्मीद करते हैं आप लोग सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं। चलिए बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, एकदम सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, question number 22। Question number 22 देखिए, 22 हम आप लोगों को बता दें, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोग देंगे। क्वेश्चन नंबर 22 है, 10% प्रति वर्ष की दर से तीन वर्ष के लिए किसी राशि पर साधारण और चक्रवृद्धि ब्याज जिसे प्रति वर्ष संयोजित किया जाता है के बीच अंतर तिरानवे रुपए है, राशि कितनी है रुपए में? तीन वर्ष के, ध्यान दीजिएगा, तीन वर्ष के साधारण और चक्रवृद्धि ब्याज के बीच अंतर संबंधित क्वेश्चन है, ठीक है? तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे बोलिए तो लिख सकते हैं क्या क्या दिया हुआ है, या डायरेक्ट फॉर्मूला लिखेंगे। डी बराबर P R square upon hundred का स्क्वायर इंटू तीन सौ प्लस are upon hundred. ये क्या है? फॉर्मूला है। और ये जो फॉर्मूला है, बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, याद रखेंगे, ठीक है? हाँ अब देखिए, यहाँ पे अंतर डी दिया हुआ है, डी ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे डी, यहाँ पे पहले देखिए, रेट ऑफ़ इंटरेस्ट टेन परसेंट है, तीन वर्ष के लिए है, टाइम थ्री इयर्स है, तीन वर्ष के साधारण और चक्रवृद्धि ब्याज के अंतर संबंधित प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए ये फॉर्मूला है, ठीक है। और यहाँ पे ध्यान दीजिए, अंतर दिया हुआ है, सभी स्टूडेंट देखेंगे, अंतर दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, डी डिफरेंस दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, अंतर तिरानवे रुपए का दिया हुआ है, प्रिंसिपल यानी राशि पूछ रहा है, पी पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, पी पूछ रहा है, तो बता सकते हैं अंतर डी की जगह तिरानवे बराबर पी ज्ञात करना है। रेट ऑफ़ इंटरेस्ट टेन परसेंट है, ध्यान दीजिएगा, रेट ऑफ़ इंटरेस्ट दस प्रतिशत है तो दस का स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, पी गुने सौ बटा का सौ का स्क्वायर करेंगे तो सौ गुने सौ यानी कि दस हजार, इसे सौ गुने सौ लिख सकते हैं या दस हजार लिख सकते हैं, ठीक है। हाँ, गुने तीन सौ प्लस are, तीन सौ में दस जोड़ेंगे तो तीन सौ दस और बटा का क्या होगा, सौ। बस इसी को सॉल्व करेंगे, आंसर आ जाएगा आप सब स्टूडेंट का। हाँ, सॉल्व कर सकते हैं, वेरी गुड, बहुत अच्छे आंसर आ रहे हैं आप लोगों का, एकदम सही है। देखिए कुछ करने की इसमें जरूरत ही नहीं है। आप सभी स्टूडेंट देखिए, ये जीरो से ये वाला जीरो कैंसिल, इस वाले से ये जीरो, ये वाले से ये जीरो, ठीक है, नीचे का तीन जीरो कैंसिल हुआ, ऊपर का देखिए इकतीस ऊपर है, ऊपर ऊपर कट जाएगा, तो इकतीस से ये तिरानवे कटेगा, इकतीस या तिरानवे, एक हजार नीचे भाग में इधर जाएगा गुने में होगा, तो तीन गुने एक हजार क्या होगा, तीन हजार, और इधर बचा पी, तो पी बराबर क्या हो जाएगा, पी बराबर क्या हो जाएगा, जो प्रिंसिपल होगा वो तीन हजार हो जाएगा, और यही क्या होगा, आंसर होगा। एकदम सही, वेरी गुड, बहुत अच्छे, उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे। पी बराबर क्या होगा, तीन हजार, पी बराबर प्रिंसिपल क्या होगा बताइए आप सभी स्टूडेंट, तीन हजार, तीन हजार जितने स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं सही है, बताइए समझ में आ रहा है कि नहीं, कोई प्रॉब्लम बताए, नो प्रॉब्लम, ठीक है, चलिए एकदम सही है, बहुत अच्छे, एकदम सही, एकदम सही, जितने स्टूडेंट तीन हजार आंसर दे रहे हैं। तो ये फॉर्मूला आप लोग क्या रखेंगे, याद रखेंगे। फॉर्मूला क्या है, डी बराबर P R square upon hundred का स्क्वायर इंटू तीन सौ प्लस are upon hundred, ठीक है। दो वर्ष के लिए बस इतना है, तीन वर्ष के लिए ये वाला स्टेप जोड़ लेंगे, ठीक है। इसीलिए इसको हम अलग अलग लिखे हैं ताकि आप लोगों को याद करना आसान रहे, ठीक है। हाँ, चाहते तो ऐसे लिख सकते थे, इसको मिला के भी लिख सकते थे, इसीलिए मिलाए नहीं है ताकि आप दो वर्ष का याद करेंगे तो तीन वर्ष के लिए तीन सौ प्लस are upon hundred बस याद कर लेंगे, ठीक है। देखिए मन लगा के पढ़िए, खूब अच्छे से पढ़िए, डेली क्लास को ज्वाइन करिए, एब्सेंट रहने की जरूरत नहीं है।
हाँ कहीं पे भी कोई दिक्कत होगी तो आप लोग हमें मैसेज कर सकते हैं इन्स्टाग्राम पे। अगला क्वेश्चन देखिएगा 23 नंबर का क्वेश्चन। 23, 23 भी क्या बता दें हम आप लोगों को, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हाँ, तीन वर्षों में चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर, ध्यान दीजिएगा, तीन वर्षों में चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर नौ सौ बानवे रुपए है। यदि ब्याज की दर 10 परसेंट हो तो मूलधन ज्ञात करें। हाँ, यहाँ पे क्या ज्ञात करना है? प्रिंसिपल ज्ञात करना है। हाँ, टाइम दिया हुआ है तीन वर्ष, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर कितना है? डी डिफरेंस जो है नौ सौ बानवे है। और ध्यान दीजिएगा यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया हुआ है टेन परसेंट और इसमें हम लोगों से पूछा क्या है, प्रिंसिपल क्या होगा। तो डी डिफरेंस बराबर डी बराबर P R square upon hundred का स्क्वायर इंटू तीन सौ प्लस are upon hundred. ठीक है, आंसर आप लोगों का आ रहा है, क्या बात है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। यानी अब आप सभी स्टूडेंट समझ चुके हैं कि प्रश्नों को कैसे सॉल्व करना है। हाँ, क्योंकि आंसर आ रहा है। हाँ, यही चाह रहे थे, इसीलिए हम अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन करा रहे हैं और एक से ज्यादा क्वेश्चन इसलिए करा रहे हैं ताकि आप सब समझ सके और आंसर दे सके। हाँ, बहुत अच्छे। देखिए यहाँ पे आप सभी स्टूडेंट देखेंगे जो डिफरेंस है, अंतर है, कितना है, नौ सौ बानवे है। रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया हुआ है क्या, टेन परसेंट, प्रिंसिपल बताना है। तो P बराबर, हाँ ध्यान दीजिए, P की जगह P और R क्या है, दस परसेंट है, तो दस का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा। बटा में सौ का स्क्वायर, सौ गुने सौ करेंगे तो दस हजार हो जाएगा, गुने तीन सौ प्लस are, are की जगह दस है तो इसे तीन सौ दस कर सकते हैं और बटा का सौ। बस अब आप इसको कटा सकते हैं, बहुत आसान होता है, ये सब कटता है, पॉइंट में नहीं आता है। जब भी क्वेश्चन पूछा जाता है कटने वाला संख्या दी जाती है, ठीक है, तो आसान होता है, कुछ नहीं करना है। देखिएगा ये जी वाले जीरो से ये वाला कैंसिल, इससे ये और इससे ये, इतना कट गया। अब देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, कुछ नहीं करना है, इसे कटाएँगे। देखिएगा इकतीस तिया क्या होगा, इकतीस तिया क्या होगा, तिरानवे, तिरानवे छह निन्यानवे और दो बासठ, यानी कि छह दो आ रहे बासठ आ रहे, तो इकतीस दुना के बासठ, बत्तीस और ये एक हजार है, एक हजार भाग में इधर आएगा गुना में, बत्तीस गुने एक हजार करेंगे तो बत्तीस हजार। तो P बराबर क्या हो जाएगा बताइएगा आप सभी स्टूडेंट, P बराबर बत्तीस हजार। इतना तो आप लोग समझ ही रहे होंगे, P बराबर बत्तीस हजार और यही क्या होगा, आंसर होगा। बताइए। हाँ ये पक्षांतर तो आप लोगों को आता है ना, नहीं आता होगा तो बताइएगा, एक एक स्टेप और बढ़ा देंगे। चलिए एकदम सही है आप सभी स्टूडेंट।
चलिए सिंपल इंटरेस्ट compound interest अब कंप्लीट होने की कगार पे है। सिंपल इंटरेस्ट तो समाप्त हो गया है और ये दोनों से मिक्स टाइप का क्वेश्चन है। हाँ उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे। चलिए इसके बाद नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे मैथ्स में। जो भी आपकी क्लासेस चल रही है, बेसिक से चल रही है और बहुत ही अच्छे तरीके से चल रही है। आप सभी स्टूडेंट मन लगा के पढ़िए, खूब अच्छे से पढ़िए और ज्यादा से ज्यादा समय आप लोग पढ़ाई में लगाए। बत्तीस हजार आंसर आ रहे हैं आप सभी स्टूडेंट का, एकदम सही है। उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे। हाँ चले नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, आगे चले क्वेश्चन नंबर, हाँ question number twenty four, question number twenty four देखिए, 24 भी काफी इंपॉर्टेंट है। हम आप लोगों को बता दें ये 24 नंबर क्वेश्चन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छे से देखेंगे। क्वेश्चन है 2500 यानी 2500, 2500 रुपए पर प्रति वर्ष 40% चक्रवृद्धि ब्याज दिया जा रहा है। एक वर्ष बाद मिलने वाली धनराशि की गणना कीजिए यदि ब्याज छमाही प्रभारित होता है। यहां पे थोड़ा सा ध्यान देना है, ब्याज क्या है? छमाही। छमाही का मतलब छह महीने पे ब्याज। देखिए थोड़ा सा समझना है, अभी आंसर नहीं देंगे क्योंकि अभी क्लास आप लोगों की नहीं है। देखिए समझना है, पहले आप लोगों को समझना है, ठीक है। देखिए समझेंगे तब उसके बाद आंसर देंगे। देखिए एक वर्ष पे मिलने वाली धनराशि की गणना करें, आप लोगों को धनराशि बताना है और यहाँ कह रहा है यदि ब्याज छमाही प्रभारित हो, छमाही मतलब ब्याज छह महीने पे मिले, ठीक है। अब ये देखिएगा ये प्रतिवर्ष 40% है, प्रतिवर्ष 40% है, समझिएगा आप सभी स्टूडेंट थोड़ा अच्छे से। तो अगर छह महीने पे हो तो साल में क्या हो जाएगा, दो पार्ट हो जाएगा छह महीने का, तो ब्याज में भी क्या होगा, दो पार्ट हो जाएगा। अगर 40% है तो छह महीने का क्या होगा, 20% हो जाएगा। तो ये 40 से क्या हो जाएगा, 20% हो जाएगा। समझ रहे हैं? ये रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या हो जाएगा, 20% हो जाएगा। टाइम क्या हो जाएगा, एक वर्ष है और बोल रहे हैं छमाही, तो एक वर्ष में कितनी छमाही होंगी, छह प्लस छह बारह महीने, यानी टाइम क्या हो जाएगा, जो टाइम हो जाएगा वो टू टाइम हो जाएगा। एक देखिए छह महीने पे एक बार ब्याज मिलेगा, फिर छह महीने पे एक बार ब्याज मिलेगा, समझ रहे हैं कि नहीं? हाँ छह छह महीने पे बट रहा है ना, तो यानी कि टाइम यानी दो बार मिलेगा, ठीक है। अब कुछ करने की जरूरत नहीं है, ध्यान दीजिएगा। प्रिंसिपल दिया हुआ है कितना, 2500, कुछ नहीं करना है, ध्यान दीजिएगा। आप लोग सिंपल तरीका लगा सकते हैं। 2500 रुपए, थोड़ा सा बस यही समझना है। प्रति वर्ष 40% है तो छह महीना में कितना होगा, छह महीना में, छह महीना में क्या होगा, 20%, समझ रहे हैं। और यहां कह रहे छमाही और एक वर्ष में मिलने वाली धनराशि, तो एक वर्ष में छमाही कितने होंगे, दो होंगे, तो दो बार 20-20%, तो 2500 रुपए का क्या करेंगे, पहले वर्ष 20% बढ़ेगा तो 120% हो जाएगा, समझ रहे हैं। हाँ, फिर दूसरी बार क्या होगा, इसका 120% होगा क्योंकि चक्रवृद्धि ब्याज है। ध्यान दीजिएगा ये क्या है, चक्रवृद्धि ब्याज पे दिया जा रहा है, बस इसी को सॉल्व करेंगे, वैल्यू आ जाएगा, आ रहा है आप लोगों का। देखिए अब आप सब स्टूडेंट देखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे ज्यादा कुछ करने की इसमें जरूरत ही नहीं है, आप डायरेक्ट गुना भी कर सकते हैं, इसे आप चाहें तो कटा भी सकते हैं। देखिएगा हाँ बीस छक्के एक सौ बीस बीस पच्चीस सौ, बीस छक्के एक सौ बीस बीस पच्चीस सौ, पाँच से आप इसको कटाएँगे, ध्यान दीजिएगा, पाँच से कटाएँगे, पाँच पच्चे पच्चीस, फिर पाँच से कटाएँगे, पाँच एकम पाँच छह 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 छत्तीस गुने सौ, छत्तीस सौ। पच्चीस सौ रुपए है, पहले वर्ष बीस परसेंट, एक सौ बीस परसेंट, फिर इसका एक सौ बीस परसेंट, समझ रहे हैं? अभी देखिए 20 परसेंट, यहाँ 40 परसेंट दिया है, ये प्रति वर्ष है, तो छमाही को के लिए क्या करेंगे, आधा कर लेंगे। एक वर्ष है, एक वर्ष में कितनी छमाही होंगी, दो छमाही होंगी, तो टाइम क्या हो जाएगा, टू, यानी कि दो छमाही, ये दो साल नहीं, दो, ठीक है, हाँ समझ रहे हैं, बहुत अच्छे। अब देखिए यहाँ पे 20 परसेंट अगर है तो 100 से क्या होगा, ये वाला तरीका हम आप लोगों को बताए हैं, ये तो मेथड वन रहा, ठीक है, मेथड वन। चलिए मेथड टू आप सभी स्टूडेंट देखिए, 100 से क्या हुआ, 100 से 20 परसेंट बढ़ेगा तो 120, यानी कि 20 पच्चीस सौ, बीस छक्के एक सौ बीस, पांच से क्या होगा, छह होगा, पांच से क्या होगा, छह होगा। समझ रहे हैं आप सभी स्टूडेंट, थोड़ा सा समझिएगा। पांच से क्या होगा, छह। अब यहाँ पे टाइम क्या है, दो बार, यानी कि छमाही है तो छह छह महीना पे साल में क्या होगा, दो बार, तो इसका पावर दो कर देंगे, इसका पावर दो कर देंगे, तो पांच का स्क्वायर पच्चीस, छह का स्क्वायर छत्तीस, यानी कि पच्चीस रुपए की धनराशि छत्तीस रुपए हो जाएगी दो साल में, होगी कि नहीं? और पच्चीस रुपए किसके बराबर है, पच्चीस सौ के। यहां पे आप सभी स्टूडेंट देखिए, पच्चीस किसके बराबर है, पच्चीस सौ के, ठीक है, तो गुने कितना है, ये सौ गुना है, तो छत्तीस किसके बराबर होगा, गुने सौ कर देंगे तो क्या हो जाएगा बताइएगा, छत्तीस सौ। तो आप लोगों से यही पूछा है ना, तो आंसर दे देंगे। हाँ मेथड टू है ये, मेथड टू, आप इससे भी सॉल्व कर सकते हैं। चलिए बताए समझ में आ रहा है कि नहीं, एक बार आप लोग कमेंट करके बताएं समझ में आ रहा है कि नहीं। देखिए पच्चीस सौ रुपए यहां पे बस आप लोगों को थोड़ा सा समझना है। समझना क्या है, समझना क्या है, प्रति वर्ष चालीस परसेंट, एक वर्ष में चालीस परसेंट है तो छह महीने में क्या होगा, बीस परसेंट, हाँ तीन महीने में क्या होगा, दस परसेंट। समझ रहे हैं ना? यहां पे एक साल बाद मिलने वाली, यदि ब्याज छमाही है, छमाही मतलब छह महीने पे, तो एक साल में कितनी छमाही होगी, दो, यानी कि दो बार ब्याज मिलेगा, तो इसको दो बार लिखें, टाइम क्या होगा, टू। चलिए समझ में आ गया, बहुत अच्छे, समझना पड़ेगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको अभी आप लोग ध्यान से देखिए, अभी आप लोगों के जो भी क्वेश्चन पूछ रहे हैं जवाब देंगे, ठीक है। चलिए पहले यहां पे देखिए, चलिए समझने का प्रयास करिए क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चल रहा है, थोड़ा सा समझ लीजिए। हाँ छमाही पूछा है इसलिए 20 परसेंट हो जाएगा आधा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 देखिए, क्वेश्चन नंबर 25 देखिएगा, ये भी क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखेंगे समझेंगे। यदि छमाही चक्रवृद्धि ब्याज पर 20 परसेंट वार्षिक दर से दस हजार रुपए पर निवेश किए जाते हैं तब 18 माह बाद राशि क्या होगी? क्या ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, यहां पे कह रहे हैं यदि छमाही, छमाही मतलब छह छह महीने पे, ठीक है, और वार्षिक दर को क्या है, यहां पे देखिएगा जो ब्याज की वार्षिक दर है 20 परसेंट वार्षिक दर है, तो छह महीने में क्या होगा, 10 परसेंट होगा। वार्षिक है तो छह महीने में क्या होगा, 10 परसेंट होगा। यहां ध्यान दीजिए 20 परसेंट वार्षिक है तो ये 10 परसेंट होगा किसमें, छह महीना में, हाँ छह माह में, छह माह में 10 परसेंट होगा क्योंकि एक वर्ष में 20 परसेंट है, तो इतना आप लोग समझ रहे होंगे। और यहां पे कह रहा है 18 माह बाद, 18 माह तो 6 से भाग करेंगे तो कितनी बार होगा, तीन बार होगा। टाइम क्या हो जाएगा, 18 माह मतलब तीन छमाही, 18 माह मतलब तीन छमाही। ये चीज समझ रहे होंगे कि नहीं, ये चीज समझ रहे होंगे। देखिए यहां पे आप सभी स्टूडेंट देखिए, प्रिंसिपल कितना दिया हुआ है, दस हजार रुपए। अब देखिएगा रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, अगर छमाही ज्ञात करें, ये तो वार्षिक है, छमाही क्या होगा, टेन परसेंट हो जाएगा। समझिए आप सभी स्टूडेंट। उसके बाद से यहां पे समय क्या होगा, अगर 18 माह है तो छह छह माह करके कितनी बार होगा, तीन, यानी जो टाइम होगा वो होगा थ्री थ्री छमाही, तीन छमाही। समझ गए। अब देखिए रुपए कितना है, दस हजार है, ये दस हजार है तो दस परसेंट की दर से तीन बार बढ़ाएंगे तो पहले वर्ष क्या होगा, इसका एक सौ दस परसेंट होगा। हाँ देखिए रुपए दस हजार है, ठीक है, पहले वर्ष इसका एक सौ दस परसेंट, एक सौ दस बटा सौ, दूसरे वर्ष इसका दस परसेंट होगा, एक सौ दस परसेंट, हाँ डायरेक्ट निकाल रहे हैं, डायरेक्ट इससे क्या आएगा, अमाउंट आएगा। फिर तीसरे वर्ष इसका एक सौ दस परसेंट, यही तो होगा, कर सकते हैं, इजी है, आसान है। देखिए जीरो से जीरो कैंसिल कर लीजिए, आप लोगों के लिए और आसान हो जाएगा, हाँ और आसान हो जाएगा। फिर देखिए यहां पे एक जीरो दो जीरो तीन जीरो, एक दो तीन, दस गुने ग्यारह गुने ग्यारह गुने ग्यारह, तो ग्यारह का क्यू तेरह सौ इकतीस गुने दस, यानी कि दस गुने ये होगा तेरह सौ इकतीस, ठीक है आप सब स्टूडेंट देखिएगा, तो ये क्या हो जाएगा तेरह सौ इकतीस और एक जीरो, यानी कि तेरह हजार तीन सौ दस रुपए, यही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। हाँ तेरह हजार तीन सौ दस। बताइए समझ में आ रहा है कि नहीं?
बताइए, समझ में आ रहा है? बहुत अच्छे, वेरी गुड। जितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं तेरह हजार तीन सौ दस, उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे, ठीक है। अब देखिए, इस तो रहा आपका क्या मेथड वन, ये तो रहा आपका क्या मेथड वन। बस यही चीज आप लोगों को थोड़ा सा समझना है। वार्षिक मतलब बारह महीने में बीस परसेंट, छमाही मतलब छह महीने में, तो छह महीना क्या हो जाएगा, वर्ष बारह का आधा छह महीना होता है, तो बीस का आधा दस परसेंट, ठीक है। ये चीज छमाही है अठारह माह का मतलब तीन बार छह छह छह, बस ये चीज समझना है। अब देखिए मेथड टू देखिए, मेथड टू भी हम आप लोगों को समझाने के प्रयास करेंगे, समझिएगा आप सभी student. Rate of interest ten percent है, मतलब सौ से एक सौ दस होना, या इसको हम कह सकते हैं कि दस से, ध्यान दीजिएगा, दस से ग्यारह होना, दस से ग्यारह होना, यही तो होता है। और यहाँ पे टाइम जो ड्यूरेशन है अठारह माह है, यानी तीन छमाही, तो इसका आप पावर थ्री कर लीजिए, यानी दस दहा में सौ दहा में एक हजार, एक हजार रुपए क्या हो जाएगा, ग्यारह गुने ग्यारह गुने ग्यारह, यानी ग्यारह का क्यू तेरह सौ इकतीस, तेरह सौ इकतीस होगा। और जो एक हजार रुपए है वो दस हजार के बराबर है, ध्यान दीजिएगा, ये जो एक हजार रुपए है तो गुने दस करेंगे, ये किसके बराबर है, यहां दिया हुआ है, यहां पे पहले इसको देखिए, ये दस हजार के बराबर है, किसके बराबर, दस हजार, यानी ये गुने दस है, तो ये जो होगा ये भी गुने दस होगा, यानी कि तेरह सौ इकतीस में एक जीरो लगा लेंगे, और यही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा तेरह हजार तीन सौ दस। हाँ, तेरह सौ इकतीस के पीछे एक जीरो लगाना है, कुछ नहीं करना है। मेथड टू भी आसान है, हाँ उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे। हाँ, कोई गुणा गणित नहीं करना है, मेथड टू भी आसान है, आप ऐसे कर सकते हैं। हाँ देखिए कुछ नहीं है, दस परसेंट यही चीज समझना है, क्योंकि यहां कह रहा है यदि छमाही चक्रवृद्धि ब्याज पर छह छह महीने पे ब्याज, समझ रहे हैं, उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे। समझ में आया कि नहीं एक बार कमेंट करें आप सब स्टूडेंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले, अगला क्वेश्चन आप सभी स्टूडेंट देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सेकंड। हाँ आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 26 देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी स्टूडेंट अच्छे से पहले देखिए। अभी हम आप लोगों के सारे कमेंट के जवाब देंगे, थोड़ा सा पहले इसको समझ लीजिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैथ्स, ठीक है। हाँ चलिए जीएस की क्लास चलेगी आप लोगों की, ठीक है, अभी परेशान नहीं होना है। पहले इस क्वेश्चन को आप लोग देखिए और अच्छे से समझिए। क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 26 हम आप लोगों को बता दें, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही अच्छे तरीके से देखना है, समझना है। पहले इन सभी प्रश्नों को समझिए, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं। अभी आप लोग इधर उधर के कमेंट करेंगे, बातें करेंगे, तो ये सब सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन छूट जाएंगे और एग्जाम में आएंगे तो उस टाइम पे आपको याद आएगा कि ये सब क्वेश्चन हम पढ़े नहीं, लेकिन यहाँ पे पढ़ाया जा रहा है। पहले इन सब प्रश्नों को आप लोग एक बार देख लीजिए। क्वेश्चन है, यदि तिमाही चक्रवृद्धि ब्याज पर अभिषेक एक योजना में सोलह हजार रुपए निवेश किया, वह वयस्क होने पर कितना धन प्राप्त करेगा यदि वह इसे नौ महीने के लिए प्रतिवर्ष बीस परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज की दर से निवेश किया है।
क्या कह रहे हैं? यदि तिमाही चक्रवृद्धि ब्याज पर, तिमाही चक्रवृद्धि ब्याज, तिमाही का मतलब क्या होता है? ये तिमाही का मतलब तीन माह, हाँ तीन माह पे मिलने वाली, यानी तीन तीन माह पे चक्रवृद्धि ब्याज लग रहा है, समझ रहे हैं? चलिए अभी हम बता रहे हैं, पहले इस क्वेश्चन को आप लोग एक बार बताइए। चलिए एक बार इस क्वेश्चन का आप लोग आंसर देने का प्रयास करेंगे सभी स्टूडेंट। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा समझना है, तीन माह ध्यान दीजिए, और यहाँ कह रहे हैं सोलह हजार निवेश किया, वह वयस्क होने पर कितना धन प्राप्त करेगा नौ महीने के लिए? प्रति वर्ष है, ध्यान दीजिएगा, प्रति वर्ष है, हाँ बीस परसेंट, बीस परसेंट, तो तीन तीन महीना में क्या होगा? चार बार, तीन तीन महीने में कितनी बार मिलेगा बताइएगा? तीन तीन महीने में चार बार, तो चार से इसको भाग करेंगे तो तिमाही क्या हो जाएगा? पांच परसेंट हो जाएगा। हाँ नौ महीने में तीन से भाग करेंगे तो टाइम क्या हो जाएगा? नौ महीने में क्या होगा? तीन तिमाही होगा। कितना है? ये तिमाही है तो तीन तिमाही होगा। ये चीज समझ रहे हैं? तो ध्यान दीजिएगा, प्रिंसिपल कितना है? सोलह हजार है, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा? फाइव परसेंट, और टाइम क्या होगा? तीन तिमाही। बताए ये चीज समझ में आ रहा है कि नहीं? देखिए सोलह हजार रुपए आप इसको डायरेक्ट ऐसे भी कर सकते हैं, पांच परसेंट है, ध्यान दीजिए जो प्रिंसिपल है, जो प्रिंसिपल है वो क्या है? सोलह हजार है, सोलह हजार है। अब देखिएगा समझना आप लोगों को थोड़ा सा, देखिए सोलह हजार है, पांच परसेंट है। क्यों पांच परसेंट है? क्योंकि एक वर्ष में चार तिमाही होंगे, तो एक वर्ष में क्या होगा? बीस परसेंट को चार से भाग करेंगे, पांच पांच परसेंट हो जाएगा। ठीक है, जब पांच पांच परसेंट होगा तो एक सौ पांच बटा का सौ पहले वर्ष, दूसरे वर्ष ध्यान दीजिएगा तीन तिमाही तीन बार करना है आपको। ठीक है, फिर इसका एक सौ पांच परसेंट, फिर दोस्तों क्या होगा? इसका एक सौ पांच परसेंट। बस इसको आप सॉल्व करिए और आंसर दीजिए। हाँ इसको सॉल्व करेंगे आंसर दे देंगे, कुछ नहीं करना है। देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, ये होगा पांच दुना के दस, इक्कीस बटा का बीस, बीस पच्चीस सौ, तो ये भी आपका होगा इक्कीस बटा का बीस, ये भी होगा इक्कीस बटा का बीस। ठीक है, इतना आप लोग समझ रहे हैं, एकदम सही, बहुत अच्छे, वेरी गुड। अब देखिए, देखिए पांच परसेंट क्या हुआ, ये प्रति वर्ष है, बारह महीने में, ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिए आप सभी स्टूडेंट, बारह महीने में क्या है, बीस परसेंट है, बारह महीने में बीस परसेंट, तो आप इसको छोटा कर सकते हैं, ध्यान दीजिएगा। तो छह महीने में क्या होगा, दस परसेंट, तो तीन महीने में क्या होगा, पांच परसेंट। समझ रहे हैं कि नहीं? क्योंकि यहां कह रहा है यदि तिमाही चक्रवृद्धि ब्याज पर प्रति वर्ष है, बारह महीने में बीस परसेंट है, छह महीने में दस परसेंट, तो तीन महीने में क्या होगा, पांच परसेंट, तीन महीने में क्या होगा, पांच परसेंट। अब समझ गए होंगे आप लोग। ठीक है, नौ महीने के लिए बोल रहा है तो नौ महीने में तिमाही क्या होगा, तीन बार होगा, तो जो टाइम ड्यूरेशन होगा वो थ्री होगा, कितना होगा, तीन। ठीक है, अब देखिए आप लोगों को ज्यादा कुछ नहीं करना है, ये अब सिंपल हो गया है। देखिए यहां पे देखिए बीस गुने बीस गुने बीस, दो दुना के चार दुना के आठ, आठ हजार होगा, डायरेक्ट कटा लीजिए, आठ हजार दुना के सोलह हजार।
दो बार में 21 गुने इक्कीस इक्कीस का क्यूब 21 का क्यूब क्यूब याद करने के लिए आपको बताए हैं, एक से लेके 30 तक का क्यूब याद होना चाहिए, एक से लेके 30 तक का स्क्वायर याद होना चाहिए, एक से लेके 30 तक का पहाड़ा याद होना चाहिए। यह हम आप सभी स्टूडेंट को बताए हैं। तो 21 का क्यूब क्या होगा? दो गुने नौ हज़ार दो सौ इकसठ। इक्कीस का क्यूब होता है नौ हज़ार दो सौ इकसठ, ठीक है? हाँ अब यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा समझना है। अब दो गुना करना है, नौ दुना के अठारह हज़ार अठारह हज़ार क्या होगा? पांच सौ बाईस। आप लोगों का आ रहा है, बहुत अच्छे, आप इसको देख सकते हैं। दो एक कम दो दो छह के बारह का दो, हासिल एक, दो दुना के चार, एक पांच, दो नौ अठारह, अठारह हजार पांच सौ बाईस। एकदम सही है, उम्मीद करते हैं आप लोग समझ रहे होंगे कैसे सॉल्व हुआ, यहाँ पे ये चीज भी समझ में आ गया होगा, ठीक है, बहुत अच्छे। चलिए अब देखिए दूसरा तरीका बताएं, ये कैसे आया, ये चीज आप समझ गए हैं ना? हाँ, क्योंकि प्रति वर्ष का मतलब 12 महीने में 20 परसेंट, तो 6 महीने में 10, तीन महीने में 5 परसेंट, ये चीज आप समझ गए होंगे। अब देखिए रेट ऑफ इंटरेस्ट 5 परसेंट है, मतलब 100 का चीज 105 हो जाएगा। एक, हाँ, 100 का क्या होगा? 100 का 105 होगा, यानी कि 20 का 21 होगा। 5 परसेंट की दर से 20 रुपए 21 हो जाएगा। हाँ, 20 21 हो जाएगा। अब आप लोग थोड़ा सा समझेंगे, ये हम मेथड टू बता रहे हैं। हाँ, मेथड टू बता रहे हैं। मेथड टू देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, मेथड टू, सौ का 105 होना, 105 परसेंट यही होता है ना, यानी कि ये 20 का 21 हो जाएगा, पांच से कटाएंगे तो। और टाइम ड्यूरेशन क्या है? थ्री टाइम है, तिमाही है, तीन तीन महीने पे तीन बार, तो क्यूब कर देंगे। 20 का क्यूब क्या होगा? 8000 होगा। बताइए आप सभी स्टूडेंट, 8000 होगा। हाँ, ध्यान दीजिए, 21 का क्यूब 9261 होगा, ध्यान दीजिए 9261 होगा। हाँ, अब यहां पे आप सभी स्टूडेंट थोड़ा सा समझेंगे, यहां पे आप सभी स्टूडेंट समझेंगे। हाँ, 8000, यहां पे देखिए, यहां पे थोड़ा सा लिख देते हैं, 20 का क्यूब क्या होगा? 8000, यानी 8000 क्या होगा? 9261 होगा, यही होगा। 8000 की धनराशि 9261 होगी। यहां पे जो धनराशि है वो 16000 है, ये 16000 है, कितना है? 16000 है, यानी गुने दो है, तो इधर भी क्या करेंगे? गुने दो करेंगे, तो क्या हो जाएगा? 18522, यही आंसर हो जाएगा। क्या आंसर होगा? 18522। बताएं, समझ में आ गया? हाँ, उम्मीद करते हैं मेथड टू भी आप लोग समझ गए होंगे। और ये आपका मेथड वन रहा, ये आपका क्या रहा? मेथड वन रहा। मेथड वन भी समझ गए होंगे, मेथड टू भी समझ गए, एकदम सही। समझिए, मन लगा कि पढ़िए, सीखिए सारी चीजों को। चलिए एक और क्वेश्चन करा देते हैं फटाफट, तो उसके बाद से आपकी compound interest क्या होगी? समाप्त हो जाएगी, ठीक है। हाँ, उसके बाद कुछ क्वेश्चन बचेगा तो मिसलेनियस टाइप की एक क्लास लेके उसमें समाप्त करेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर 27 हम आप लोगों को बता दें, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से आप सब स्टूडेंट देखेंगे। कह रहे हैं सोनू ने छमाही ब्याज पर सूरज को 800 रुपए 10 परसेंट वार्षिक दर से एक से ही एक बटा दो वर्ष के लिए उधार दिया। अवधि के अंत में सूरज को कितना धन लौटाना पड़ेगा, अमाउंट पूछ रहा है। यहां पे आप लोग थोड़ा सा समझेंगे क्वेश्चन को, पहले तो आप समझिए, समझेंगे तभी सॉल्व करेंगे। यहां कह रहा है छमाही, छमाही ब्याज मतलब छह छह महीने पे ब्याज जुड़ेगा, समझ रहे हैं। अब देखिएगा आठ सौ रुपए है, दस परसेंट क्या है, वार्षिक है। अगर वार्षिक दस परसेंट है तो छमाही क्या होगा, छह माह पे क्या होगा बताइएगा, पांच परसेंट होगा। हाँ, ये डेढ़ वर्ष है, यानी कि डेढ़ वर्ष का मतलब अठारह माह, तो अगर छह छह माह पे बोले तो क्या हो जाएगा, तीन छमाही हो जाएगा, होगा। यानी कहने का मतलब है, आप सभी स्टूडेंट देखिए, प्रिंसिपल क्या है, आठ सौ रुपए है, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, ध्यान दीजिएगा फाइव परसेंट, और तीन छमाही है, क्या है समझिएगा, तीन छमाही, क्योंकि डेढ़ वर्ष है, ये वर्ष है डेढ़ वर्ष, तो छमाही क्या होगा, तीन बार होगा, तो टाइम क्या हो जाएगा, तीन छमाही। अब देखिए आठ सौ रुपए है, क्या है, आठ सौ रुपए है, समझेंगे, आठ सौ रुपए है, अब गुने रेट ऑफ इंटरेस्ट पांच परसेंट है तो पांच परसेंट बढ़ेगा तो क्या होगा, एक सौ पांच बटा का सौ, फिर गुने एक सौ पांच बटा का सौ, फिर एक बार बढ़ेगा इसका एक सौ पांच परसेंट, ठीक है, हाँ एक सौ पांच परसेंट, एक सौ पांच परसेंट ऐसे बढ़ेगा। अब यहां पे समझना है आप लोगों को, ये क्या हो जाएगा इक्कीस और ये बीस, पांच से कटेगा, पांच से इक्कीस बार में, पांच से बीस बार, तो ये भी होगा इक्कीस बटा का बीस, ये भी होगा इक्कीस बटा का बीस, समझ रहे हैं। अब देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, अच्छे से समझना है, आप सभी स्टूडेंट समझेंगे। आप इसको डायरेक्ट ऐसे भी कटा सकते हैं या करेंगे आठ हजार तो आठ से कटेगा ये दस बार में, लेकिन आप ऐसे नहीं कटा सकते तो ऐसे बीस चौको अस्सी चालीस, फिर ये बीस से बीस दूना के चालीस, ये दो से दस, तो ये बराबर क्या होगा बताइएगा, इक्कीस का क्यूब, इक्कीस गुने इक्कीस नौ हजार दो सौ इकसठ, क्या होगा नौ हजार दो सौ इकसठ और बटा का दस, तो क्या हो जाएगा नौ हजार दो सौ इकसठ में दस से भाग करेंगे तो नौ सौ छब्बीस दशमलव एक आएगा, ये दशमलव एक, ठीक है, हाँ पॉइंट एक, ये आंसर हो जाएगा। बताइए आप लोगों का क्या आंसर आ रहा है? हाँ अलग अलग आंसर आ रहा है, थोड़ा सा इसको आप लोग को समझना पड़ेगा, अच्छे से जब समझेंगे तभी सॉल्व कर सकते हैं। देखिए अलग अलग आंसर आ रहा है आप सभी स्टूडेंट का, समझ में नहीं आ रहा है तो बताएं एक बार और समझाएं। देखिए वार्षिक है टेन परसेंट छमाही, और यहां पे क्या कहा है, छमाही कह रहा है, छमाही कह रहा है तो डेढ़ वर्ष में कितनी छमाही, तीन छमाही। रेट ऑफ इंटरेस्ट पांच परसेंट है। मेथड टू देखिए, मेथड टू देखेंगे अभी आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। हाँ मेथड टू आप सब स्टूडेंट देखेंगे। मेथड टू देखिए, सौ रुपए क्या हो जाएगा, एक सौ पांच होगा, यानी कि पांच बीस से कटेगा, बीस पच्चीस सौ, और ये हो जाएगा इक्कीस बार में, यानी बीस रुपए क्या होगा, इक्कीस होगा, ठीक है। हाँ टाइम ड्यूरेशन थ्री है, तीन बार है, हाँ देखिएगा, टाइम ड्यूरेशन तीन बार है, तो यहाँ पे 20 का क्यूब पावर ही तो होता है टाइम, यानी कि 20 का क्यूब करेंगे तो ये क्या होगा, आठ हजार रुपए नौ हजार दो सौ इकसठ होगा। आठ हजार रुपए क्या होगा, नौ हजार दो सौ इकसठ होगा। थोड़ा सा समझ लीजिए, आठ हजार रुपए नौ हजार दो सौ इकसठ होगा, इतना तो समझ रहे हैं। अब देखिए ये जो आठ हजार रुपए है ये क्या दिया हुआ है, आठ सौ दिया है, तो ये भागे क्या करेंगे दस, अगर दस से भाग करेंगे तो ये क्या होगा, आठ सौ होगा, तभी तो आठ सौ होगा। तो इधर भी क्या करेंगे, इधर भी भाग कर दीजिए दस से, दस से भाग करेंगे तो नौ हजार दो सौ इकसठ में दस से भाग करेंगे तो नौ सौ छब्बीस दशमलव एक होगा, और यही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। हाँ अब तो समझ गए होंगे, मेथड टू भी उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे, ठीक है। देखिए और ये आपका क्या रहा, मेथड वन रहा, ये आपका क्या रहा, मेथड वन रहा। चलिए एकदम सही, उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। देखिए आप सभी स्टूडेंट जितने क्वेश्चन कराए हैं सभी प्रश्नों को आप लोग क्या करिएगा, रिवीजन जरूर कर लीजिएगा, प्रैक्टिस कर जरूर कर लीजिएगा, मन लगा के पढ़िए, डेली पढ़िए, घर में छोटे भाई बहन दोस्त हैं उन्हें भी बोलिए वो भी क्लास को ज्वाइन करें। यहाँ पे आप लोगों की जो compound interest है यानी जो चक्रवृद्धि ब्याज है समाप्त होता है। अगली क्लास में हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, ठीक है। मन लगा के पढ़िए, खूब अच्छे से पढ़िए, डेली पढ़िए, ठीक है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।
सरकारी नौकरी चाहे कोई भी हो, उसमें 100% सफलता के लिए आज ही Download करें SSC maker app. SSC maker app download करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करें।